हाँ जी दोस्तों, आज फॉरेक्स का रिवीजन, जैसा कि मैंने बोला था आज 20 तारीख है, आज फॉरेक्स का कंप्लीट रिवीजन आपके सामने है। इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट में एक क्वेश्चन था जिसमें शायद गलती हुई थी और मुझे बहुत सारे बच्चों का कमेंट्स आया था, और वो क्वेश्चन ये है, और बच्चों का ये कहना था कि सर यहाँ जो इंटरेस्ट ले रहे हो ये 3.75 प्लस 0.25 मतलब 4% के आस 4% होना चाहिए था, पर 3.75% ही क्यों लिया गया? नहीं, 4.25% होना चाहिए था। एग्जैक्टली बिल्कुल सही। एक्चुअली मैंने देखा ही नहीं, जब मैं अपलोड कर रहा था तो मैं सोचा पीएम तो सही ही होता है, एक आध बार गलती हो जाती है प्रैक्टिस मैनुअल में, पर यहाँ प्रैक्टिस मैनुअल में गलती हुई है और मैंने बिना देखे पीएम को ही यहाँ अपलोड कर दिया था जब मैं रिवीजन करवा रहा था। तो प्लीज़ आप इसे सुधार लीजिएगा और यहाँ इंटरेस्ट जो है वो 4.25% के हिसाब से कैलकुलेट होना चाहिए था। ठीक है, फॉरेक्स का रिवीजन अपलोड कर रहा हूँ मैं आपको, और कुछ प्रॉब्लम्स है इसलिए मैं पोर्टफोलियो का रिवीजन अपलोड नहीं कर सकता, कुछ प्रॉब्लम्स चल रही है। आरटीपी जो है वो मैं अपलोड करूँगा जब भी मुझे टाइम लगेगा। पोर्टफोलियो भी अपलोड हो सकता पर वो नेक्स्ट मंथ देखेंगे। ठीक है, तो फॉरेक्स थोड़ा सा स्पीड से पढ़ाया है, पर प्लीज़ आप आराम से धीरे धीरे कर लीजिएगा। Thank you, thank you so much. Good morning. नया चैप्टर और नया चैप्टर बेहतरीन चैप्टर, और चैप्टर का नाम क्या है सर? चैप्टर का नाम है forex. Forex, foreign exchange risk management, foreign exchange risk management. पहला क्वेश्चन कि सर ये चैप्टर हम पढ़ क्यों रहे हैं, हमें इस चैप्टर की ज़रूरत क्यों है? तो सर जी हमें ज़रूरत क्यों है, इतना समझ लो कि मान लो मान लो मान लो मान लो मान लो आज एक डॉलर का रेट साठ रुपये है, एक डॉलर का रेट आज साठ रुपये। क्या इंडिया में बहुत सारी ऐसी फर्म होगी जो इंपोर्ट का काम करती होगी? हाँ। और मान लो इंपोर्ट कर रहा है आज एक लाख डॉलर, एक लाख डॉलर का इंपोर्ट किया, पर वो डॉलर जो एक लाख डॉलर है वो आज नहीं देना है, हमारी पार्टी से बात हो चुकी है यूएस की पार्टी से, और हमें देना है तीन महीने बाद।
तो क्या तीन महीने बाद जो कि आज डॉलर साठ रुपए का मिल रहा है, क्या तीन महीने बाद भी साठ रुपए का मिलेगा? नहीं। हमें डर है, रिस्क है। किस बात का डर है? कहीं ये जो रेट है ये बढ़ ना जाए। हाँ, this is foreign exchange risk. और क्या उस डर से बचा जा सकता है, उस रिस्क से बचा जा सकता है? हाँ, इसलिए तो ये चैप्टर है foreign exchange risk management. Risk को किस तरह से आप मैनेज कर सकते हो। सेम चीज़ें अगर हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो हमें फिर डर है कहीं डॉलर का रेट कम ना हो जाए। तो सर डॉलर अभी खरीद के रख लो ना बेटे, डॉलर अभी खरीद के रख ही नहीं सकते, ये आप अच्छे से जानते हो। फेमा बीच में आता है, जिस दिन आप पेमेंट करोगे आपको डेट बताना पड़ेगा, तभी डॉलर की डिलीवरी मिलेगी। यहाँ तक ठीक है। तो बस क्योंकि मैं बहुत सारी बातें कर नहीं सकता, क्रैश कोर्स से स्पीड से काम करेंगे, तो ये हमें टॉपिक पढ़ना फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट। क्या क्या पढ़ना, तो इतने सारे टॉपिक्स हैं। BASICS, BASICS काम आएगा। BASICS में हम थोड़ा सा कन्वर्ट वगैरह करना सीखेंगे कि किस तरह से डॉलर से रुपया में कन्वर्ट करते हैं, रुपया से पाउंड में कन्वर्ट करते हैं। स्पॉट मार्केट ARBITRAGE है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है, कवर डील है, एक्सचेंज रेट डिटर्मिनेशन है। कौन सी चीज़ क्या है, अगर मैं कहता कि इसको मैं पक्का ओवरव्यू दे दूं, पर ओवरव्यू देने का मतलब नहीं है क्योंकि हमें ये चीज़ें पढ़नी ही है। तो यहाँ तो टोटल मिलाकर हमने FOREX को 14 टॉपिक्स में कवर कर रखा है। हर टॉपिक्स में कुछ बात है, हर टॉपिक में कुछ बात है, पर यहाँ समझाने का कोई मतलब नहीं है कि क्या होता है करेंसी एक्सपोजर, क्या होता है CANCELLATION ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, ये सब जब मैं वहाँ पहुँचूँगा ना तब मैं बात करूँगा, ठीक है। तो इसे, ये तो नोट है ही आपके पास, ये 14 टॉपिक्स करेंगे हम लोग। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए BASICS। बिना BASICS के, पहली बात अच्छे से समझो, बेसिक का कोई क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आने वाला है। और सुनो, बिना बेसिक किए कोई क्वेश्चन बनने वाला भी नहीं है FOREX का। तो BASICS हमारे लिए सबसे ज़रूरी है। और पहला जो है BASICS में भी मैं छः पॉइंट में डिवाइड कर रहा हूँ। फर्स्ट पॉइंट, और फर्स्ट पॉइंट है एक्सचेंज रेट। एक्सचेंज रेट क्या होता है सर? एक डॉलर बराबर साठ रुपया एक्सचेंज रेट, एक डॉलर बराबर अस्सी रुपया, ये एक्सचेंज रेट। हाँ, मतलब sir price of one country currency, हमारे यहाँ की करेंसी जो है वह है रुपया, how many units of another country currency, बस दो अलग-अलग कंट्री की करेंसी में इक्वल टू करने पे कितना होता है ये हमको निकालना, और कुछ नहीं है। अच्छा, एक्सचेंज रेट के साथ बात यह है कि दो तरह से बता सकते हैं एक्सचेंज रेट को एक्सप्रेस दो तरह, एक होता है डायरेक्ट कोट, एक होता है इनडायरेक्ट कोट। अगर मैं आपसे ये बोलूं Dollar one is equal to rupees sixty. ये बिल्कुल साफ साफ दिख रहा है, dollar one is equal to rupees sixty. इसको बोला जाता है direct quote, dollar one is equal to sixty. क्योंकि यार हमें सीधा सीधा यार एक डॉलर कितने का, साठ रुपए का। लेकिन कभी कभी ऐसे भी होता है rupees one is equal to कितने डॉलर, और मालूम है डॉलर निकालने के लिए वन से डिवाइड करना पड़ेगा, इनवर्स रिलेशनशिप होता है, वन डिवाइडेड बाय सिक्सटी, तो ये आ गया zero point zero one six seven. ये कैसे आया पता है ना, ये वन डिवाइडेड बाय सिक्सटी करने से। तो एक्सचेंज रेट इस तरह से भी दिखा सकते, इस तरह से भी दिखा सकते। अगर आप इस तरह से दिखा रहे हो इंडिया में तो इससे बोला जाता है डायरेक्ट कोट, लेकिन अगर आप इस तरह से एक्सप्रेस कर रहे हो तो इसे बोला जाता है इनडायरेक्ट कोट। हालाँकि डायरेक्ट कोट और इनडायरेक्ट कोट का कोई यूज नहीं होने वाला मेरे फॉरेक्स में, पर फिर भी जबकि हमको हम स्टार्ट कर रहे हैं क्रैश कोर्स का मतलब ये कभी नहीं होगा कि मैं छुड़वा के काम करूँ, मैं करवाऊंगा तो पूरा ही पूरा, भले इसका यूज नहीं है, हो सकता थ्योरी आ जाए। तो डायरेक्ट कोट का डेफिनेशन क्या हो जाएगा, ये कौन सी करेंसी सर, ये है फॉरेन करेंसी, और ये कौन सी करेंसी सर, ये है होम करेंसी। तो direct quote means one unit of, one unit of foreign currency, how many units of home currency. Indirect quote क्या होगा, one unit of home currency, how many units of foreign currency. Simple है, कुछ है नहीं इसमें। ठीक है सर, एक बार रीड कर ले क्या बेटे, ये लिखवाया है मैंने, पढ़ लेते इसको एक बार अच्छे से। लिखा exchange rate means price of one country's currency is express in another country's currency. Example हो गया dollar one is equal to rupees sixty, pound one, euro one, इस तरह से। और इसमें मैंने और किस किस चीज़ की बात किया, मैंने किया है direct quote, indirect quote. Direct quote means one unit of foreign currency, how many units of home currency, और indirect quote one unit of home currency is worth how many units of foreign currency. अच्छा, इस तरह से लिखा जाता है rupees per dollar, rupees per dollar समझ रहे हो ना, मतलब सर एक डॉलर इज इक्वल टू कितने रुपए, ये होता बेस करेंसी, बेस करेंसी एक डॉलर इज इक्वल टू कितना रुपया। रुपीस पर यूरो मतलब ये हो गया one euro is equal to कितना रुपए, one pound is equal to कितना रुपए। ठीक इसी तरह से ये डायरेक्ट कोट है, कहाँ के लिए डायरेक्ट कोट है, इंडिया के लिए। ये कौन से कोट है, इनडायरेक्ट कोट। इनडायरेक्ट कोट कैसे हो गया, one unit of home currency. बस इस पे आप थोड़ा सा फोकस करना बेटे, सुनना। अगर ऐसे लिखा है रुपीस पर डॉलर सिक्सटी, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है dollar one is equal to rupees sixty. और कई कई बार ऐसे भी लिखा रह सकता है, USD INR 60, इससे बोला जाता है आईएसओ कोड। इसे क्या बोला जाता है? इसे बोला जाता है सिंबल। अगर ऐसे दे रखा है तो बेस करेंसी ये होती है, लेकिन जब आईएसओ के कोड में, आईएसओ कोड में दे रखा तो बेस करेंसी आपको पहली वाली लेनी पड़ेगी। इट मीन्स हो जाएगा dollar one is equal to rupees sixty. मेरी बात समझना है, अच्छे से समझ लो, काम आएगा। आपको देखना पड़ेगा कि करेंसी पेयर कैसे दे रखा है, इस तरह से भी दे रखा रुपीस पर डॉलर, इस तरह से भी दे रखा। अगर सिंबल में दे रखा तो बेस करेंसी ये होती है, इसको वन बोला जाता है। अगर ऐसे दे रखा तो बेस करेंसी आपको ये लेना पड़ेगा, ठीक है। आईएसओ कोड में देखना है कि इसमें दिया ही आपको देखना पड़ेगा और उसके हिसाब से ध्यान देना पड़ेगा। तो सिंपल फर्स्ट पॉइंट में कुछ था ही नहीं, इसमें आपने एक्सचेंज रेट की डेफिनेशन पढ़ा। आगे चलते हैं, कन्वर्जन, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए, इसके बिना क्वेश्चन हो नहीं सकता। फर्स्ट वाला पॉइंट जो एक्सचेंज रेट है वो आपके काम नहीं आएगा, डायरेक्ट कोट इनडायरेक्ट कोट ये कुछ नहीं, लेकिन ये काम आएगा। सुनना ध्यान से, क्या लिखा, रुपीस पर डॉलर, रुपीस पर डॉलर सत्तर रुपया पचास पैसे, एक डॉलर आता है सत्तर रुपये पचास पैसे, तो बताओ एक लाख डॉलर कितने का आएगा? सर एक लाख डॉलर सत्तर लाख पचास हजार, कॉमन सेंस सर, ये क्या टाइम पास। बेटे सुनो, कॉमन सेंस अपने पास रखो। अभी सीधी सी बात है, मैं जैसे समझा रहा हूं वैसे समझते जाना, जैसे समझा रहा हूं वैसे समझते जाना। जब भी इस तरह का क्वेश्चन होगा, जैसे समझा रहा हूं आपको बाद में पता लग जाएगा कि मैंने ऐसा क्यों समझाया करके। इसलिए अगर रुपीस पर डॉलर है तो सबसे पहले देखो रेट किसका दिया, रेट सर रेट तो डॉलर का दिया है, बिल्कुल। सबसे पहला क्वेश्चन खुद से करना कि रेट किसका दिया है, रेट दिया है डॉलर का, और नीचे जो करेंसी कन्वर्ट करना है वो कौन सी करेंसी दिया है, सर वो भी डॉलर ही दिया है, रेट भी डॉलर का दिया है और करेंसी भी डॉलर दिया है, तो सीधा सीधा क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, एक लाख इंटू सत्तर रुपये पचास पैसे सत्तर लाख पचास। लेकिन रेट डॉलर का देता और करेंसी रुपीस देता तो फिर मल्टीप्लाई नहीं होगा, फिर डिवाइड हो जाएगा। अल्टीमेटली आप सर ये तो आप वही कर रहे हो, यूनिटरी मेथड से ही करवा, मैं वही करवा रहा हूँ यूनिटरी मेथड, लेकिन ना अभी वो सब कुछ समझाने का टाइम नहीं है, मैं जैसे कह रहा हूँ बस वैसे करते जाइए। ओके सर, ये वाला एग्जाम्पल तैयार हो, आपका नंबर डॉलर पर रुपीस, रेट किसका दिया है, रुपीस का, करेंसी कौन सी दिया है, डॉलर, मल्टीप्लाई की डिवाइड, डिवाइड पचास हज़ार डिवाइडेड बाय दिस, पचास हज़ार डिवाइडेड बाय दिस, आंसर आ जाएगा ये। इट मीन्स खुद से पूछना रेट किसका दिया है, रुपीस का, करेंसी कौन सी है, डॉलर, तो दोनों अपोजिट हो गए, तो सीधा सीधा क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। ठीक, अब आपका नंबर रेट किसका दिया है? पाउंड का। करेंसी कौन सी है? डॉलर। तो क्या हो जाएगा? डिवाइड। रेट किसका दिया है? रुपीस का। करेंसी कौन सी है? रुपीस ही है, तो क्या हो जाएगा? मल्टीप्लाई। सिंपल। आगे यहाँ आईएसओ कोड है, चेक करो क्या आईएसओ कोड है। हाँ आईएसओ कोड है, तो क्या इसको वन लेते हैं? हाँ। तो रेट किसका दिया है? डॉलर का दिया है, और करेंसी कौन सी दिया है? रुपीस का। तो फिर क्या हो जाएगा? डिवाइड। ठीक है, आपको बस यही फोकस करना है। अब ये वाला क्वेश्चन, क्या आईएसओ कोड है? हाँ सर आईएसओ कोड है। और आईएसओ कोड में सर आपने बोला था इसको वन ले लेना, तो इसका मतलब हुआ rupees one is equal to pound ninety four point कुछ कुछ। सर कुछ अजीब सा नहीं लगता? अजीब सा लगता ही तो है बेटे। कभी कभी इंस्टीट्यूट आपके साथ धोखा कर सकता है। आप भी जानते हो एक रुपया इज इक्वल टू इतना पाउंड नहीं होता, ये धोखा है। आपको अब यहाँ कॉमन सेंस यूज करना पड़ेगा, आपको अच्छे से पता रहना चाहिए कि पाउंड इतना आ ही नहीं सकता। एक्चुअल में ये रेट किसका दिया है? रेट पाउंड का ही दिया है, और पाउंड ही दिया तो क्या हो जाएगा? मल्टीप्लाई। सर हमें कैसे याद रहेगा? अभी तो कभी आप बोल रहे हो कि आईएसओ कोड दिया है, बेटे आपको ना कुछ चीज़ें याद रखनी पड़ेगी। और क्या चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेगी? आपको याद रखना पड़ेगा कुछ करेंसी याद आपको याद रखनी कि सबसे सस्ता होता है येन, जापानीज येन, उससे महंगा होता है रुपीस, उससे महंगा हो गया डॉलर, डॉलर से महंगा हो गया यूरो, और यूरो से महंगा हो गया पाउंड। तो आपको इतनी करेंसी के विषय में तो थोड़ा सा आइडिया रखना पड़ेगा, तभी काम होगा, नहीं तो काम नहीं होने वाला। ठीक है, तो इसलिए क्योंकि मुझे यहाँ आइडिया था इस क्वेश्चन में, तो इसलिए मैंने यहाँ कॉमन सेंस यूज किया। और आपको इतनी इस करेंसी के अलावा और ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं पूछने वाला है, तो बस आपको ये आइडिया रहना चाहिए। सौ क्वेश्चन में से एक आध क्वेश्चन है जिसमें इस तरह से धोखा हो सकता है, इसलिए मैं पहले से तैयारी करते हुए चल रहा हूँ। कन्वर्जन में कुछ था ही नहीं, क्या था, क्या समझा कन्वर्जन में? कुछ नहीं सर। रेट डॉलर का दिया, करेंसी भी डॉलर ही दिया है तो मल्टीप्लाई, अगर करेंसी कुछ दूसरी दिया है तो डिवाइड। ओके सर, तो पॉइंट नंबर टू खत्म हो गया। अब चलते point number three, bid ask rate. क्या होता है बिड आस्क रेट? सुना, एक बात बताऊं, ये जो बैंक है, बैंक बैंक ये करेंसी बेचती है पब्लिक को। आपको डॉलर चाहिए तो आप किसके पास जाओगे? स्टॉक एक्सचेंज तो जाओगे नहीं, तो ओवर द काउंटर मार्केट होता है। मतलब आप बैंक के पास जाओगे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एथोराइज कर रखा बैंक को, एथोराइज डीलर होगा कोई बैंक, और बैंक के पास गए और बैंक से आप डॉलर मांगने गए क्योंकि आपको डॉलर चाहिए, तो बैंक डॉलर कहाँ से ला कर देगा? सर साइड वाली बैंक से मांग के देगा, बिल्कुल सही, इंटर बैंक भी हो सकता, पर साइड वाले बैंक में भी डॉलर कहाँ से आएगा? सवाल यह है कि डॉलर हमारे पास आते कहाँ से, करेंसी।
तो बैंक ना यार एक काम करती है, बैंक क्या करती है, करेंसी खरीदती भी है, करेंसी बेचती भी है। अगर किसी ने एक्सपोर्ट किया तो उसके बाद डॉलर आया, मान लो यूएस ही मान के चल रहा हूं मैं अभी, एक्सपोर्ट किया तो डॉलर आया, तो बैंक क्या करती है, डॉलर खरीदती है, उसी से खरीद लेती है और बदले में रुपया दे देती है। पर आपको डॉलर चाहिए तो बैंक आपको डॉलर भी बेचती है। और प्रॉफिट कैसे कमाती है आप समझ जाओ, कस्टमर से सस्ते में खरीदती है डॉलर और उसको महंगे में दे देती है। किसी कस्टमर से सस्ते में खरीदा, दूसरा कस्टमर आया उसको महंगे में टिका दिया। इसका मतलब सर बैंक का बिजनेस खरीदने बेचने का हुआ। हाँ भाई हाँ, यही तो बात है। ओके सर, और जिस रेट पे बैंक, और सिंपल सी बात है, मुझे बस इतना बताइए, बैंक जो खरीदती होगी और बैंक जो बेचती होगी डॉलर, क्या एक ही रेट पे बेचती होगी कि अलग अलग रेट? बैंक खरीदती होगी तो सस्ते में, मान लो डॉलर खरीदेगी तो बोलेगी सत्तर रुपए में खरीदेंगे सर, और बेचेंगे तो बोलेंगे सेवेंटी टू रुपीज़ में बेचेंगे। मतलब सत्तर रुपए में खरीद रहा है और सेवेंटी टू में बेच रहा है, तो बैंक प्रॉफिट कितना कमा रही है, दो रुपए। और इस दो रुपए को बोला जाता है बिड आस्क स्प्रेड। जिस रेट पे खरीदा जा रहा है उसे बोला जाता है बिड रेट। सत्तर रुपए को क्या बोलेंगे, बाइंग रेट। बैंक खरीद रहा है ना तो बाइंग रेट, बिड रेट। और सेवेंटी टू में बेच रहा है इसे बोला जाता है सेलिंग रेट, इसको बोला जाता है आस्क रेट। और इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है इसे बोला जाता है बिड आस्क स्प्रेड। यही बात मैंने यहाँ लिखवा रखा है, फटाफट से पढ़ लेते हैं, टेंशन खत्म हो जाएगा। देखा, foreign exchange is over the counter market and regulated by RBI. ठीक है, RBI is appointed foreign exchange dealer to buy और सेल करेंसी। और डीलर कैसे कोट करेंगे, बिड आस्क। सपोज ये रेट कोट किया गया है, ये रेट कौन सा है, बिड रेट, ये कौन सा है, आस्क रेट। और कोई शक ही नहीं, बिड रेट कम होता है, आस्क रेट ज़्यादा होता है। बिड रेट पहले लिखा जाता है, आस्क रेट बाद में लिखा जाता है जनरली। एक आध क्वेश्चन में हो सकता है कि जो पेपर सेटर है वो आपको घुमा दे, पर आप मतलब बिड आस्क को पहले लिख दे, बिड को बाद में लिख दे, आप डरना मत, आपको सच्चाई मालूम है कि बिड कम होता है, आस्क ज़्यादा होता है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या, एसबीआई, मान लो एसबीआई ने ये कोट किया है तो एसबीआई खरीद सकता है डॉलर कितने में, सत्तर रुपये पच्चीस पैसे में, और एसबीआई बेचने को तैयार है कितने में, सत्तर रुपये पचहत्तर। और इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या कहलाता है, बिड आस्क स्प्रेड। ठीक है, अब समस्या क्या होता है, समस्या प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि बच्चों को बिड रेट और आस्क रेट पहचानने में दिक्कत होती है, और इसी पे मुझे काम करवाना है। और इस पे मैंने एक एग्जाम्पल लिया, बस उस एग्जाम्पल को आप ठीक से समझ लोगे ना तो प्रॉब्लम ही खत्म हो जाएगी। सुनोगे, रुपीस पर डॉलर, रुपीस पर डॉलर सेवन, मतलब डॉलर का रेट दिया है पचहत्तर रुपया पचास पैसे, पचहत्तर रुपया पचहत्तर पैसे।
राम ने, मिस्टर राम ने इंपोर्ट किया गुड्स कहां से? यूएस से। यह है यूएस की पार्टी और यह है राम, अपना राम भाई साहब इंडिया का। इन्होंने क्या किया? इंपोर्ट, तो देना पड़ेगा एक्स, क्या पेमेंट? डॉलर का पेमेंट करना पड़ेगा, सीधी सी बात। राम को डॉलर का पेमेंट करना है यूएस में, तो डॉलर खरीदने आएगा राम। अब राम पहुंचेगा किसके पास? बैंक के पास। ये बैंक, बैंक से डॉलर खरीदेगा और बदले में क्या देगा? रुपया। तो सवाल यह है कि राम को जो डॉलर मिलेगा वो सत्तर रुपये, पचहत्तर रुपये पचास पैसे के हिसाब से मिलेगा कि पचहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे के हिसाब से? और आपको अच्छे तरह से आंसर आता पचहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे के हिसाब से मिलेगा, बिल्कुल सही। पर सिर्फ इस क्वेश्चन के लिए सही है। अगले एग्जाम्पल में आपकी हालत खराब हो जाएगी। अगला एग्जाम्पल मैं देने जा रहा हूं, आपकी हालत खराब। पहली बात मैं जैसे बोल रहा हूं उसको ध्यान से समझना। जब जब भी आपको डिसाइड करना है कि बिड रेट लेना है कि आस्क रेट, आपको दो पॉइंट सोचने पड़ेंगे। याद रखना, मैं फिर से बोल रहा हूं, आगे दिक्कत होने वाली है, अभी से तैयार हो जाओ, अभी से तैयार हो जाओ। कौन कौन से दो पॉइंट सोचने पड़ेंगे? फर्स्ट पॉइंट, खुद से सोचो, रेट किसका दिया है? रेट, रेट सर डॉलर का दिया है, गुड। रेट किसका दिया? डॉलर का। तो आप डॉलर के विषय में सोचोगे, बस भूल जाओ रुपया वगैरह को। अब सोचो बैंक डॉलर क्या कर रहा है? सर बैंक डॉलर बाई कर रहा है कि सेल कर रहा है? सर सेल कर रहा है। बैंक डॉलर, ये दिख रहा है ना बैंक, और बैंक डॉलर बेच रहा है। बेच रहा है मतलब कौन सा रेट? आस्क रेट। तो कौन सा रेट लिया जाएगा? आस्क रेट लिया जाएगा। दो चीजें सोचो, हो जाएगा काम। पहला क्या सोचना है? रेट किसका दिया है, और दूसरा बैंक जिसका रेट दिया उस करेंसी को बेच रहा है तो आस्क रेट, खरीद रहा है तो बिड रेट। अभी आपको बड़ा इजी लग रहा होगा इस एग्जाम्पल पे, ये एग्जाम्पल ले लो, आपको खुद को समझ में आ जाएगा अच्छे से। डॉलर पर पाउंड, तो रेट किसका दिया है? पाउंड का 1.50, 1.55, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मतलब यूएस में क्या चलता है डॉलर, और यूके में pound. UK customer import goods from, UK customer है ये भाई साहब ने किया इंपोर्ट यूएस से, तो यूएस वाली पार्टी को क्या देना पड़ेगा? डॉलर। तो बैंक क्या करेगा? बैंक डॉलर बेचेगा, बैंक डॉलर बेचेगा और क्या खरीदेगा? पाउंड खरीदेगा। सवाल क्या है? रे, रे, बिड रेट की आस्क रेट। अब आपके मन में आता होगा सर आस्क रेट ना, बैंक तो डॉलर बेचेगा। बेटे कसम खा लो, मेरे, मेरे रूल्स अप्लाई करो। पहला रूल्स, मन में सोचो रेट किसका दिया है? सर रेट पाउंड का दिया, ये इंपॉर्टेंट। रेट किसका दिया है? पाउंड का। अब ये सोचो, सिर्फ पाउंड के विषय में सोचना, बाकी भूल जाओ सब कुछ। बैंक पाउंड को क्या कर रहा है? सर बैंक, ये बैंक हुआ सर, यस। और सर बैंक पाउंड को आ रहा है ना पाउंड, तो खरीद रहा है, खरीद रहा है, खरीद रहा है, तो बिड रेट, तो ये वाला रेट लेना पड़ेगा। और ये बाप रे, सर दिमाग घूम गया, बैंक पाउंड खरीद रहा है, बैंक डॉलर भी तो बेच रहा है। बेटा डॉलर के विषय में हमको सोचना ही नहीं है, हमें सिर्फ पाउंड जिसका रेट दिया उसके विषय में सोचो और एक कॉमन सेंस लगाओ अगर आप लगा सकती हो तो। पर इसी एग्जाम्पल में लगाना, आगे कॉमन सेंस से हमको मतलब ही नहीं है, हमें रूल्स फॉलो करने हैं। देखते हैं, मान लो मान लो मान लो आप आए, मैं हूँ बैंक, मैंने कहा सुनो सुनो, बोले आप डॉलर बेचते हो क्या? आप मुझसे, मैं बैंक हूँ ना, मुझसे पूछ रहा हूँ। मैंने कहा हाँ मैं डॉलर बेचता हूँ। तो बोले ठीक है कितने में? मैंने कहा आप एक पाउंड दोगे? बोले हाँ। तो मैं बैंक को, मैंने कहा मैं आपको डॉलर दूंगा। बोले हाँ कितना दोगे? मैंने कहा मैं दूंगा आपको 1.55। तो क्या मैं पागल हो गया हूँ बैंक? मैं कभी ज़्यादा नहीं दूंगा सर, मैं डॉलर दूंगा तो कम ही दूंगा। बात समझने की कोशिश करना, पर हम इतना नहीं चलाना है हमें कॉमन सेंस। कसम खाओ भाई। पहला रेट किसका दिया है? पाउंड का, और बैंक पाउंड को क्या कर रहा है? खरीद रहा है, खरीद रहा है, तो ये वाला रेट। और अब डिवाइड की मल्टीप्लाई, क्योंकि रेट दिया है पाउंड का और करेंसी है डॉलर, तो डिवाइड, पता लगा ये भूल गए, ये तो हम कब से कर रहे हैं। ठीक है सर, और एग्जाम्पल, चलो ठीक है और एग्जाम्पल करते और मजा आएगा। तो ये रहा example number three. Example number three देख लेते हैं। मैंने कहा दो एग्जाम्पल हो चुके हैं, तीसरे एग्जाम्पल पे मैं डायग्राम वगैरह नहीं बनाऊंगा, सीधा सीधा कर रहा हूं। एग्जाम्पल नंबर थ्री आपके पास है, लिखा है रुपीस पर पाउंड, इसका मतलब क्या पाउंड का रेट दिया हुआ है? यस, चेक कर लीजिए, पाउंड का रेट दिया हुआ पाउंड का, और 90.25 बिड रेट, और उसका मतलब क्या होता है आपको पता ना, 90.45 होता है भाई, 45 थोड़ी ना होगा, 90.45, ये दो डिजिट रिप्लेस कर दिया। ठीक है sir. Mister Ram exported goods to UK, export कर रहा है, कहाँ एक्सपोर्ट कर रहा है? UK. And pound 40,000 receivable, how many rupees received if sales pound 40,000 to bank. सुनना ध्यान से, राम ने एक्सपोर्ट किया, एक्सपोर्ट किया तो उसको मिलने वाला क्या मिलने वाला? पाउंड। बैंक को क्या मिलेगा? बैंक को मिलेगा पाउंड, और बैंक क्या देगा? रुपया। सिंपल सी बात है, रेट किसका दिया सर? रेट दिया है पाउंड का, और बैंक क्या करेगा? बैंक जिस करेंसी का रेट दिया, बैंक उस करेंसी को क्या करेगा? परचेस करेगा। परचेस करेगा तो 90.25, तो आंसर आ जाएगा ये वाला। सिंपल। ओके सर, चले आगे। यस सर, अब आपका नंबर है एग्जाम्पल नंबर फोर, येन पर डॉलर 125, 145।
अब सीधी सीधी लैंग्वेज, इंपोर्ट एक्सपोर्ट छोड़ दो, बाई करना सेल करना, आप खरीद रहे हो कि आप बेच रहे हो। वी, वी का मतलब कस्टमर की बात हो रही है, वी वांट टू बाय, हमें येन खरीदना है, मतलब किसी कस्टमर को येन खरीदना है। बैंक क्या करेगा, बैंक येन देगा और बदले में डॉलर लेगा। रेट किसका दिया, रेट डॉलर का। तो बैंक डॉलर को क्या कर रहा है सर, बैंक डॉलर लेगा मतलब खरीदेगा ना, हाँ, तो कौन सा वाला रेट, 125, 125। अब सम-, समस्या है, रेट दिया है डॉलर का, येन दिया हुआ है, तो क्या होगा, डिवाइड के मल्टीप्लाई डिवाइड, और आंसर आ जाएगा डॉलर 1600। सिंपल है, ज़्यादा मुश्किल है नहीं, बस आपको ये सोचना है कि जिस करेंसी का रेट दिया है बैंक उस करेंसी को क्या कर रहा है। और एक एग्जांपल लुक, सुनना ध्यान से, ये आईएसओ कोड में है तो बस यहां सावधानी करना। जीबीपी यूएसडी, क्योंकि आईएसओ कोड है तो जीबीपी का रेट दिया, पाउंड का रेट दिया है, तो हमें क्या सोचना पड़ेगा, हमें ये सोचना पड़ेगा कि बैंक पाउंड के साथ क्या कर रहा है। We want to sell dollar eighty thousand, आप कस्टमर हो, आप डॉलर बेचना चाहते हो, मतलब बैंक डॉलर खरीदेगा और बदले में पाउंड देगा, मतलब पाउंड बेचेगा, तो ये वाला रेट लेना पड़ेगा। तो आंसर आएगा 1.5575। अब रेट किसका दिया है, पाउंड का। बैंक क्या कर रहा है, पाउंड बेच रहा है, करेंसी है डॉलर, तो डिवाइड हो जाएगा, बस आंसर आ गया आपका। ठीक है सर, अब और बस सफिशिएंट है। इसके अलावा अब आप खुद से करोगे, प्रैक्टिस कर लोगे कैलकुलेटर चलाकर, और प्रैक्टिस के लिए मैंने बड़े सारे एग्जाम्पल दे रखे हैं। तो अब जो है हमारे कितने पॉइंट्स हो चुके हैं, तो एक आपका अब हम पॉइंट नंबर 4 पे पहुंच रहे हैं। ठीक है, थोड़ा सा स्पीड से काम करेंगे। Appreciation and depreciation in currency. Sir ये appreciation in depreciation in currency क्या होता है? बेटे एक बात मैं आपसे बोल रहा हूं, बिल्कुल ध्यान से समझना, सोच समझ के जवाब देना, सोच समझ के। एप्रिसिएशन का मतलब महंगा होना, डेप्रिसिएशन का मतलब सस्ता होना। अगर मैं कहता हूं कि डॉलर 10% से महंगा हो जाएगा, 10% से, तो क्या इसका ये मतलब है कि रुपया जो है, डॉलर रुपया, अगर मैं कहता हूं डॉलर महंगा हो जाएगा तो कोई शक ही नहीं है कि रुपया सस्ता हो जाएगा, अगर मैं दोनों के बीच में कंपैरिजन कर रहा हूं तो। पर अगर मैं ये बोलता हूं डॉलर 10% से महंगा बढ़ जाएगा, 10% से महंगा हो जाएगा, तो रुपया क्या सस्ता हो जाएगा? हाँ, पर क्या 10% से सस्ता होगा? नहीं। अलग-अलग रेट हो गए, बात आपको अलग-अलग एंगल से समझनी पड़ेगी और वो मैं आपको यहां समझा रहा हूं। सुना, बेटे मान लो एक पर्सन है राम, राम की एज है 20 साल, और एक पर्सन है श्याम, दिस इज राम, और एक पर्सन कौन है श्याम, श्याम की एज है 30 साल। अब एक बिल्कुल सिंपल सिंपल सा क्वेश्चन मैं आपसे ये पूछ सकता हूँ कि बताइए सर छोटा कौन है? सर राम छोटा है, बड़ा कौन है? श्याम बड़ा है। कितने साल से बड़ा? 10 साल से। और राम कितने साल से छोटा है? बीस, अ, 10 साल से। कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। अब मैं कहता हूँ परसेंटेज में बताइए कि राम कितना छोटा है, तो मैं कहूँगा ठीक है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस 10 डिवाइडेड बाई क्या करेंगे 20 इंटू हंड्रेड, परसेंटेज आ जाएगा 50%। और मैं कहता हूँ चलो भाई श्याम आप कितने बड़े हो, तो सिर्फ 10 डिवाइडेड बाय 30 इंटू हंड्रेड, तो आंसर आ जाएगा 33.33%। अगर राम से पूछा जाएगा क्या आपसे श्याम बड़ा है, हाँ, कितने परसेंटेज से बड़ा है, तो ये क्या बताएगा 50%। लेकिन श्याम के एंगल से बात करो, श्याम से पूछा क्या आपसे राम छोटा है, यस, कितने परसेंटेज से छोटा है, तो आंसर आएगा 33। मतलब क्या बेस अलग-अलग हो जाता है? यस। मैं आपसे यही बोलना चाह, बोलना चाह रहा हूँ कि आप लोगों को जो है वो देखना पड़ेगा कि मैं ये बोलता हूँ कि डॉलर बढ़ेगा 10% से तो क्या रुपया गिरेगा? गिरेगा, पर 10 से नहीं, रेट कुछ और होगा। बस वही मैं आपको यहाँ समझाने की कोशिश करूँगा। सुना, सबसे पहले ना आप रेट देखना, यहाँ ध्यान से देखो, रुपीस पर रेट किसका दिया है? डॉलर का। और डॉलर के विषय में ही बोला कि डॉलर बढ़ जाएगा कितने परसेंट से? 10% से, तो समस्या ही खत्म। 70 प्लस 10% या 70 इंटू वन पॉइंट वन जीरो कर देंगे, 70 इंटू वन पॉइंट वन जीरो, जिसका रेट दिया है उसी के विषय में बोला जाएगा, तो सीधी वाली बात है, उसमें कुछ कर ही नहीं सकते। एप्रिशिएट हो रहा है तो इंटू वन पॉइंट वन जीरो करेंगे। अगर बोलेगा कि डॉलर जो है, डॉलर वो डेप्रिशिएट हो रहा है 10% से, डेप्रिशिएट हो रहा है तो इंटू पॉइंट नाइन कर देंगे, कोई समस्या नहीं है। डॉलर एप्रिशिएट हो रहा है तो 10% मान के चलना, मैं जो भी एग्जांपल 10% एप्रिशिएट हो रहा है, डॉलर का ही रेट दिया, डॉलर के विषय में बोला, अगर एप्रिशिएट हो रहा है तो इंटू वन पॉइंट वन जीरो, अगर डेप्रिशिएट हो रहा है तो इंटू पॉइंट नाइन या माइनस टेन परसेंट। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है इस एग्जाम्पल में रुपीस पर डॉलर दिया है, डॉलर का रेट दिया, बोले रुपया डेप्रिशिएट हो रहा है, रुपया डेप्रिशिएट हो रहा है तो पॉइंट नाइन तो होगा, पर सुनना ध्यान से, जब डॉलर का रेट दिया था तो हम इस तरफ 1.10 कर रहे थे, अभी भी ये डॉलर है, ये रुपया है, बोले रुपया डेप्रिशिएट हो रहा है, रुपया तो पॉइंट नाइन तो होगा, लेकिन इस तरफ होगा पॉइंट नाइन।
भाई इधर है तो इस तरफ होगा, अगर वो बोल रहा डॉलर तो आप इधर 1.10, बात बस इस बड़ी सिंपल सी है। मतलब आपको जब रुपया है तो इधर वाला रेट मान के चलना पड़ेगा और इधर हो जाएगा 0.9, अल्टीमेटली ये क्या हो जाएगा, डिवाइड। ठीक सर, इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब सुनना ध्यान से, अगर बोलेगा डॉलर एप्रिशिएट हो रहा, एप्रिशिएट 10% तो 1.10 तो आएगा, 1.10 तो आएगा, मल्टीप्लाई कर। लेकिन बोलेगा, अब सुनोगे बेटे, अब सुनना ध्यान से, अगर सर वो बोलेगा कि रुपया एप्रिशिएट हो रहा है तो इंटू 1.10 तो आएगा, लेकिन इस तरफ नहीं आएगा, अपोजिट साइड आएगा, और अपोजिट साइड आएगा तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। अगर वो आपसे, मैं आपसे बस ये बोल रहा हूं, अगर पूछा जाएगा कि जो डॉलर है वो डेप्रिशिएट हो रहा है तो इंटू पॉइंट नाइन इसी तरफ आ जाएगा क्योंकि डॉलर का रेट दिया, लेकिन जहां बोला जाएगा कि डॉलर का रेट दिया और रुपया डेप्रिशिएट हो रहा है तो पॉइंट नाइन आएगा, लेकिन अपोजिट साइड आएगा और अल्टीमेटली डिवाइड हो जाएगा। हम लोगों ने इसको ऐसे याद कर रखा है भाई, एप्रिशिएट हो रहा इंटू 1.10 होने वाला, 1.10, और डेप्रिशिएट होने वाला मतलब 0.9, अगर रेट 10%, डॉलर का ही रेट दिया तो और एप्रिशिएट है, डॉलर का ही रेट दिया और डॉलर में ही एप्रिशिएट है तो इंटू कर देंगे 1.10। डॉलर का रेट दिया रुपया में एप्रिशिएट है तो भी 1.10 होगा, लेकिन आप इंटू नहीं होगा, आप डिवाइड हो जाएगा। सर जिसका रेट दिया है उसी में एप्रिसिएशन या डेप्रिसिएशन एप्रिसिएशन होने वाला है या डेप्रिसिएशन होने वाला तो मल्टीप्लाई, और जिसका रेट दिया है उसके अलावा दूसरी करेंसी में एप्रिसिएशन या डेप्रिसिएशन होने वाला है तो डिवाइड। बस इतना याद रख लेना, क्रैश कोर्स है तो उसी तरह से मुझे पढ़ाना पड़ रहा है। ओके, तो मैंने ये बात यहाँ लिखी, रेट जिस करेंसी का दिया है उसी करेंसी में एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन होने वाला है तो मल्टीप्लाई, पर उसके अलावा दूसरी करेंसी में होने वाला है तो डिवाइड। सर इसका कहाँ यूज होने वाला है? यूज बेटे यहाँ नहीं होगा, यूज कहीं और होगा, वो मैं आपको समझा दूंगा। ठीक, आगे चले। ठीक, तो पांच पॉइंट हो गए, पॉइंट नंबर चार पॉइंट हो चुके हैं BASICS में। Point number five, calculation of customer rate और मर्चेंट रेट। सुनना ध्यान से, मैं बैंक, मेरे पास कस्टमर, आ, इन, इन आपको डॉलर बेचना है, डॉलर बेचना तो मेरे पास डॉलर आएगा कहाँ से सर? तो आप हम ही से तो खरीदोगे बेटे? नहीं, कभी-कभी हम डॉलर साइड वाली बैंक से भी खरीद रहे थे। साइड वाली बैंक, इसको बोला जाता है होलसेल मार्केट, और कस्टमर्स को के साथ जो लेन देन होता है उसको क्या बोला जाता है? Retail market, wholesale market, retail market. जब एक बैंक दूसरे बैंक से आपस में लेन देन करती है तो उसे बोला जाता है इंटर बैंक रेट्स।
और कस्टमर के साथ जो डील होती है उसे बोला जाता है customers rate, inter bank rate, customer rate. अब मान लो किसी बैंक से मैंने, मैंने, मैंने साठ रुपए में खरीदा हूँ डॉलर, तो अगर आपको बेचूँगा तो साठ में बेचूँगा कि साठ से ज़्यादा, साठ से ज़्यादा कमीशन तो ऐड करूँगा, कमीशन तो ऐड करना ही पड़ेगा। दूसरी बात, मैंने आपसे खरीदा है फिफ्टी एट में, या फिर मैं आपसे, अ, दूसरी लैंग्वेज में बोल रहा हूँ, मुझे सामने वाली बैंक को भी देना पड़ता ना, मैं उसको दे रहा हूँ फिफ्टी नाइन में, फिफ्टी नाइन में, तो आपसे जो खरीदूँगा वो फिफ्टी नाइन में खरीदूँगा कि उससे कम, कम सर मतलब खरीदते हैं तो कम में और बेचते हैं तो ज़्यादा में। तो मेरी बात समझने की कोशिश करना, कमीशन का क्या हाल, जो इंटर बैंक रेट दिया रहेगा अगर हम बेचेंगे तो और ज़्यादा में, और आपसे परचेस करेंगे तो जो रेट दिया उससे भी कम में परचेस करेंगे। ठीक, यहाँ बात मैंने समझाने की कोशिश किया। मान लो कोई बैंक है, हमने इससे खरीदा सत्तर रुपये का डॉलर, तो जब बेचेंगे तो और महँगे में बेचेंगे कमीशन ऐड करने के बाद, मार्जिन ऐड करने के बाद। दूसरा, मुझे इसको बेचना है सिक्सटी नाइन, तो मैं आपसे जो खरीदूँगा वो और भी कम में खरीदूँगा। इसका मतलब सर आस्क रेट में, आस्क रेट में मार्जिन ऐड होता है, कमीशन ऐड होता है और बिड रेट में माइनस होता है। एग्जैक्टली ये बात मैंने यहाँ लिखा रखा, कमीशन या margin is added to ask rate and subtract from bid rate to find out customers rate. और सिंपल सी बात है, मैं आपसे ये बोल रहा हूँ बेचेंगे तो और महँगे में, खरीदेंगे तो और सस्ते में। ठीक, तो ये इंटर बैंक रेट की ज़रूरत क्यों पड़ती है, आ, काम आएगा आगे जब हम कैंसिलेशन वगैरह करेंगे तब इंटर बैंक रेट्स दिए रहेंगे और उससे हमें क्या निकालना पड़ेगा, customers rate. And the last point, cross rates. यहाँ से क्वेश्चन पूछता है तो ये आपके लिए बड़ा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्रॉस RATES. अब सवाल है सर क्रॉस RATES की ज़रूरत क्यों पड़ती है? क्रॉस रेट की ज़रूरत इसलिए पड़ती है कि यार आपको मान लो यूके जाना है, यूके, यूके में कौन सी करेंसी चलती है, पाउंड। आप मेरे पास आए और मेरे पास बोले कि सर सर मुझे यूके जाना, मैं बैंक हूँ, कि मुझे पाउंड दे दो। मैंने कहा मेरे यहाँ तो पाउंड नहीं है, मेरे यहाँ तो सिर्फ और सिर्फ डॉलर है, अगर ख़रीदना तो ख़रीद लो, रुपया दीजिए डॉलर खरीद लीजिए। आपने मना कर दिया, आपने कहा नहीं नहीं मैं यूके जाऊँगा वहीं से ख़रीद लूँगा, फिर ऐसा है तो आप यूके पहुँचे, यूके में पाउंड बिक रहा, आपने बैंक से पूछा, यूके पहुँच के बैंक से पूछ रहे पाउंड बिकता है क्या, तो आप बैंक बोल रहा हाँ बिकता तो है लेकिन बदले में हमको रुपया नहीं, हम रुपया चलाते नहीं, हमें डॉलर चाहिए।
ओहो, इसका मतलब उस पर्सन को पहले इंडिया से डॉलर खरीदना था और डॉलर लेके यूके पहुंचना था और यूके में डॉलर देके पाउंड खरीदना था। यही सारे ट्रांजैक्शन करते हैं आप। तो अल्टीमेटली हमें पता करना पड़ता है कि एक पाउंड कितने रुपए का पड़ेगा और ये कैसे करना पड़ेगा, क्योंकि डायरेक्ट एक्सचेंज रेट नहीं दिया है तो क्रॉस रेट से आप कैलकुलेट करोगे। और इसके अलावा क्रॉस रेट आर्बिट्रेज के लिए काम आता है। तो आर्बिट्रेज जब मैं करवाऊंगा तो मैं क्रॉस रेट का यूज करवाऊंगा। तो मैंने यही बात यहां लिखवा रखा है, मैंने लिखवा रखा है exchange rate of all foreign currency against home currency may not be available. In this situation exchange rate is determined with the help of cross multiplication is called cross rate. इसके अलावा क्रॉस रेट और कहां काम आता है, आर्बिट्रेज में भी काम आएगा। क्रॉस रेट जब हम पढ़ेंगे, क्रॉस रेट का कैलकुलेशन समझेंगे, तो पहले हम नॉर्मल क्वेश्चन करेंगे विदाउट बिडास्क, और फिर हम बिडास्क रेट भी उठाएंगे और उसके साथ साथ क्वेश्चन करेंगे। तो सबसे पहले आ जाते हैं क्रॉस रेट विदाउट बिडास्क। अपने मन से मत करना, थोड़ा सा आप मेरे हिसाब से चलोगे तो फायदा। हाँ जी, अब यहां देखो ध्यान से, रुपीस पर डॉलर दिया साठ रुपए, मतलब एक डॉलर साठ रुपए का, और डॉलर पर पाउंड दिया है वन पॉइंट फाइव, मतलब एक पाउंड डेढ़ डॉलर का। एक डॉलर में साठ रुपए और एक पाउंड में डेढ़ डॉलर। तो बताओ एक पाउंड कितने रुपए का? कॉमन सेंस तो वैसे भी लगा दोगे सर, एक पाउंड में डेढ़ डॉलर, मतलब हमको डेढ़ डॉलर खरीदना पड़ेगा, और एक डॉलर साठ का तो डेढ़ डॉलर नब्बे का, खत्म करो। बिल्कुल, पर मैं आपको यहाँ कॉमन सेंस या क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ये सब नहीं सिखवाने वाला हूँ, जो काम की चीज़ है वहीं पे ले चलूँगा। सुनना ध्यान से मेरी बात, करना कैसे, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना मैं जो बोल रहा हूँ। कभी भी इसको देखना, इस पर फोकस करना। ऊपर किसका है? रुपीस, ऊपर लिखा है रुपया, नीचे क्या लिखा है? पाउंड। तो ढूंढो बेटे यहाँ कि रुपया ही ऊपर लिखा होना चाहिए, रुपया ही ऊपर लिखा है, thank God. तो सीधा साठ रुपए उठाइए और सीधा यहाँ लिख दीजिए। नीचे क्या हो जाना चाहिए? पाउंड, और पाउंड ही नीचे होना चाहिए, पाउंड ही नीचे दिखा तो सीधा 1.5 उठाइए और यहाँ लिख दीजिए और मल्टी आंसर हो जाएगा। लेकिन सर अगर कुछ और होता, वो रुपए होना चाहिए ऊपर, रुपये ऐसा होता, डॉलर पर रुपीस मान लो ऐसा होता, फिर क्या करते बेटे? फिर मैं साठ नहीं लिखता, फिर लिखता वन बाय सिक्सटी।
बात समझ में आ रही है? क्रॉस रेट खत्म हो गया अगर इतनी बात समझ में आ रही है तो। कोई A by B, B by C क्या क्या करते हो, कुछ करने की जरूरत नहीं, बिल्कुल मेरा, मेरी बात ध्यान से समझना। मुझे जो ऊपर चाहिए अगर वही ऊपर है तो सीधा उठाकर लिखना है, अगर नहीं है तो वन से डिवाइड करना है। ठीक सर, फिर भी एक एग्जांपल हो जाए। यस, रुपीस पर पाउंड दिए, डॉलर पर पाउंड, ऊपर क्या होना चाहिए? रुपीस, क्या रुपीस ही ऊपर है? यस, तो सीधा 90 उठाकर यहाँ लिखा। नीचे क्या होना चाहिए? डॉलर पर डॉलर नीचे नहीं है, डॉलर नहीं पाउंड नीचे, डॉलर तो ऊपर है, तो अब वन से डिवाइड करना पड़ेगा और वो मैंने लिखा यहाँ, आंसर आ गया, सिंपल। ठीक है सर। येन पर रुपीस, रुपीस पर डॉलर, डॉलर ऊपर होना चाहिए, डॉलर डॉलर है नीचे, तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा, तो यहाँ जाएगा वन बाय सेवेंटी। येन होना चाहिए नीचे और येन हो, यहाँ भी वन से डिवाइड करना पड़ेगा, ये आ गया वन से डिवाइड, तो वो आंसर आ गया ये। सर इसका मतलब अगर बस मैं कह रहा हूँ जो चीज़ जहाँ होनी चाहिए है तो एज it is लिख जो, नहीं है तो वन से डिवाइड कर दीजिए। जैसे ही डॉलर पाउंड पर डॉलर, अ, ऊपर होना चाहिए, रुपीज नहीं है तो वन से डिवाइड होगा, पाउंड नीचे होना चाहिए, पाउंड तो वन से डिवाइड होगा, आंसर आ जाएगा ये, सिंपल। ओके सर, येन पर रुपीस लिखा, येन पर रुपीस, येन ऊपर होना चाहिए, येन ही ऊपर है, thank God, सीधा 145। और रुपीस सर नीचे होना चाहिए, रुपीस नीचे ही है तो फिर सीधा मल्टीप्लाई, और आंसर आ गया 23.97। सिंपल है और कुछ नहीं है। ठीक है सर, बात समझ में आ गई, बाकी प्रैक्टिस पे। सर अगर ऐसे दिया है तो हाँ, इसे कहा जाता है आईएसओ कोड। अगर ऐसे दिया है तो भाई इसको पहले हम अच्छे से लिखेंगे। ये क्या लिखा है, ये पाउंड का रेट दिया है, तो इसको मैंने ठीक से लिखा है डॉलर पर पाउंड, ठीक, ये रुपीस पर डॉलर ठीक से लग दिया। और हमें क्या चाहिए, रुपीस पर पाउंड, बस अब इस पे फोकस करेंगे हम लोग। रुपीस ऊपर होना चाहिए, ऊपर रुपीस ही है तो सीधा उठाकर लिख दिया। पाउंड नीचे होना चाहिए, नीचे पाउंड ही है तो सीधा उठाकर लिख दिया, तो आंसर आ गया। सर मान लो ऐसा क्वेश्चन आया तो हाँ, ऐसा क्वेश्चन आया तो कुछ करना नहीं है, रुपीस पर पाउंड बोला, रुपीस पर, ठीक है ना सर, रुपीस ऊपर पाउंड नीचे, नहीं बेटे बीच में ये भी तो करेंसी है, करना क्या है बिल्कुल ध्यान से। आप एक काम किया कीजिए, रुपीस ऊपर है रुपीस और पाउंड नीचे, तो सुनना ध्यान से, अब तीन होना तो इसको कैसे करूंगा, रुपीस पर डॉलर रुपीज ऊपर ही लिखना पड़ेगा मुझे, रुपीज पर डॉलर। अब डॉलर से डॉलर कटना चाहिए तो डॉलर, और देखो डॉलर वाला डॉलर के नीचे क्या जाएगा, यूरो, यूरो से यूरो कटना चाहिए, यूरो ऊपर और पाउंड नीचे। इट मीन्स मैं इस तरह से लिखूंगा कि एक करेंसी दूसरी क-, मतलब आपस में कट जाना, डॉलर से डॉलर कटना चाहिए, इस तरह से लिखने की कोशिश करूंगा। स्टार्ट कहां से करूंगा, स्टार्ट रुपीज से ही करूंगा बस। अब चेक करो क्या रुपीस पर डॉलर दिया है, दिया है तो सीधा 60। क्या डॉलर पर यूरो भी दिया है, दिया है तो सीधा 1.25, और यूरो पर पाउंड दिया है कि दिया है तो सीधा 1 पॉइंट, आंसर कितना जाएगा 105। अब ये वाला क्वेश्चन फिर से लिया, ये सब है, मुझे चाहिए यूरो पर पाउंड, ऊपर होना चाहिए यूरो, तो यूरो वाला देखो कहाँ है, कहाँ कहाँ, ये है यूरो। सर ये तो रुपीस पर, बेटे ये जैसे भी लिखा, मुझे बस ये देखना कि यूरो के साथ करेंसी कौन सी है, रुपीस। लिखना तो ऊपर यूरो है तो यूरो पर रुपीस हो जाएगा, रुपीस से रुपीस कटना चाहिए तो रुपीस के साथ देखो क्या है, डॉलर, और डॉलर से डॉलर तो डॉलर के साथ क्या है, पाउंड। यहाँ तक ठीक है। चेक करो यूरो पर रुपीस दिया है कि नहीं सर रुपीस पर, तो वन से डिवाइड करके लिख दो। रुपीस पर डॉलर दिया है कि रुपीस पर डॉलर दिया है तो अब वन से डिवाइड नहीं करना, सीधा सीधा लिख दो। डॉलर पर पाउंड दिया कि नहीं सर पाउंड पर डॉलर दिया तो अब वन से डिवाइड करना पड़ेगा और आंसर आ जाएगा ये। इस तरह के आएंगे तो नहीं क्वेश्चन पर तैयारी करवा रहा हूं आपकी। अब क्रॉस रेट विथ बिडास्क, ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रेट ऐसा दिया रुपीस पर डॉलर 70.25, 70.75, डॉलर पर पाउंड 1.5045, 1.5085 रुपीस पर डॉलर। मुझे निकालना रुपीस पर पाउंड। अब मैं सुनो क्या करूंगा, रुपीस पर डॉलर, रुपीस ऊपर होना चाहिए, क्या रुपीस ऊपर है? यस, तो पहले बिड का अलग कर लेते आस्क, तो 70.25, पाउंड नीचे, क्या पाउंड नीचे है? यस, तो 1.5045। ठीक ऐसे ही किसका कर लेंगे हम, आस्क का करना। तो सर इसमें तो रखा क्या है, पहले एक कर रहे थे अब दोनों कर लेंगे, बिड बिड कर लेंगे। नहीं बेटे नहीं, अभी आपने मेरी बात ठीक से नहीं सुना, अब सुनना। एग्जाम्पल नंबर 2, रुपीस पर पाउंड, रुपीस पर डॉलर, मुझे चाहिए डॉलर पर पाउंड। अब ध्यान से ऊपर क्या होना चाहिए, डॉलर, जबकि डॉलर क्या दिया है नीचे, तो ठीक है ना सर वन से डिवाइड करना पड़ेगा, लेकिन बेटे वन से डिवाइड करना जैसे ही पड़ेगा तो मैं ये वाला रेट नहीं लूंगा बिड में, बिड रेट ही निकाल रहा हूं, मैंने लिखा है बिड रेट, लेकिन मैं अब जबकि वन से डिवाइड करना ये वाला नहीं लिखकर ये वाला लूंगा, ये नीचे क्या है? पाउंड, पाउंड ही नीचे है, तो फिर तो टेंशन नहीं, वन से डिवाइड करना है कि नहीं, तो फिर उठाकर ये वाला ले लेना। सर क्यों? क्यों का वजह बता रहा हूं अभी सुनना। अब फिर से करते हैं सर, आस्क रेट देखते हैं, ये वाला आस्क है सर, डॉलर ऊपर होना चाहिए, डॉलर तो नीचे है तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा, और जैसे ही वन से डिवाइड करना पड़ेगा मुझे वैसे तो ये लेना चाहिए, लेकिन वन से डिवाइड करना तो ये ना लेकर फिर मैं ये ले लूंगा, नीचे पाउंड और पाउंड ही, तो फिर उठाकर ये ले लूंगा। सर ऐसा क्यों, बस इतना बता दो, हमको कोई दिक्कत नहीं है, रट तो हमने लिया है, रटने में कोई समस्या नहीं है। और क्या रटे, इससे क्या कॉन्सेप्ट? सर कॉन्सेप्ट बस इतना है का बिट का बिट से मल्टीप्लाई करना, आस्क का आस्क से मल्टीप्लाई करना है। लेकिन अगर जहां बात आएगी वन से डिवाइड करने की, तो जहां बिड लेना उसकी जगह हम आस्क रेट ले लेंगे, वन से डिवाइड करेंगे, और जहां आस्क रेट लेना उसकी जगह बिड ले लेंगे, ठीक। पर कॉन्सेप्ट क्या, कॉमन सेंस मतलब लॉजिक क्या, लॉजिक ऐसे बेटे, रुपीस पर डॉलर, डॉलर पर पाउंड। मुझे यूके जाना है, यूके तो बैंक के पास में गया पाउंड के लिए, तो बैंक ने कहा हमारे यहाँ पाउंड नहीं, हमारे यहाँ डॉलर है। तो बैंक क्या करेगा, बैंक डॉलर बेचेगा। पहले मैं डॉलर इंडिया से खरीदूंगा और डॉलर को वहां जाके पाउंड में कन्वर्ट करवा लूंगा। तो बैंक डॉलर बेचेगा तो बेचेगा तो कौन सा वाला रेट, ये वाला। और आप कहाँ पहुंच गए, आप पहुंच गए यूएस। और यूएस में बैंक क्या करेगा, क्योंकि पाउंड का रेट दिया तो बैंक पाउंड बेचेगा, ये वाला रेट, इसलिए आस्क रेट लेते समय मैंने ये रेट लिया था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा सर, अच्छा यहाँ भी बता दो सर, यहाँ क्या हो रहा है। अब यहाँ, यहाँ सुनते हैं, क्योंकि कॉमन करेंसी रुपीज़ है, रुपीज़ पर पाउंड, रुपीज़ पर डॉलर। तो सुनो, मैं एक यूके का पर्सन हूँ और मुझे यूएस जाना है, यूके का पर्सन हूँ, मुझे यूएस जाना है, तो यूके का पर्सन हूँ, यूके का पर्सन हूँ, तो सबसे पहले मुझे डॉलर खरीदना पड़ेगा। यूएस जाना तो डॉलर खरीदो, पर डॉलर तो है नहीं है, वो बोलते रुपया ले जाओ, यूएस में रुपया चलता, वहाँ रुपया देके डॉलर खरीद लेना। मैंने कहा ठीक है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने बैंक को पाउंड दिया और बदले में रुपया ले लिया, मतलब बैंक पाउंड का रेट दिया, बैंक पाउंड खरीदेगा। उसके बाद मैं वहाँ पहुँचा और वहाँ मैंने रुपया देकर डॉलर खरीदा, मतलब बैंक डॉलर बेचेगा। तो एक रेट मुझे ये वाला लेना पड़ेगा, एक रेट ये वाला लेना पड़ेगा, जस्ट अपोजिट ले, रेट लेना पड़ेगा, तभी मेरा काम हो जाए, ठीक। लॉजिक और कॉमन सेंस और स्टोरी काम नहीं आने वाले एग्जाम, एग्जाम में इतना नहीं सोच पाओगे। बस मैंने आपको कहा जहां वन से डिवाइड करना होगा ना, आपको अपोजिट रेट लेना पड़ेगा। चलो फिर से ट्रायल मारते हैं।
येन पर डॉलर, येन पर पाउंड, पाउंड। अब पाउंड कहाँ होना चाहिए, बिड और आस्क? पाउंड, पाउंड ऊपर होना चाहिए, पाउंड तो वन से डिवाइड करेंगे, पर क्या करोगे 185, नीचे डॉलर, नीचे डॉलर ही है तो 145। अब ऐसे ही किसकी बात कर लेते हैं, आस्क, आस्क पे आ जाइए, ये वाला लेना, पाउंड, पाउंड होना, अब ये लेना चाहिए था पर ये लेना पड़ेगा अब तो, और ये तो लेंगे लेंगे, फटाफट से आंसर आ गया, सिंपल। सर अगर तीन वे हो तो क्या करेंगे, तीन तरह से, तो फिर तो बेटे आपको मेहनत करनी पड़ेगी। स्टार्ट कहाँ से करना पड़ेगा, डॉलर से। तो ऊपर लिखा डॉलर, डॉलर के साथ क्या दिया, रुपीस, तो डॉलर के साथ रुपीस, रुपीस से रुपीस कटना चाहिए तो रुपीस के साथ यूरो, यूरो से यूरो कटना चाहिए तो यूरो, यूरो के बाद पाउंड। चेक करो, अब बिड डॉलर पर रुपीस दिया है क्या, डॉलर पर रुपीस दिया तो ये उठाकर लिख दिया, रुपीस पर यूरो दिया कि रुपीस पर यूरो दिया तो ये उठाकर लिख दिया, यूरो पर पाउंड दिया कि यूरो पर पाउंड नहीं दिया, पाउंड पर यूरो दिया तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा और वन से डिवाइड करना पड़ेगा तो फिर ये वाला लेना पड़ेगा आंसर। ठीक इसी तरह आस्क रेट में भी आप ऐसा ही करोगे। ठीक है, थोड़ा सा मुश्किल है पर प्रैक्टिस से हो जाएगा। अब ये वाला क्वेश्चन देखो, ऐसा लिखा तो पहले इसको नॉर्मल लिख लेंगे। किसका रेट दिया है, ये क्या लिखा है, ये डॉलर पर पाउंड, डॉलर पर पाउंड, और ये येन पर डॉलर, येन पर डॉलर। मांग क्या रहा है, पाउंड पर येन, पाउंड पर येन। अब चेक कर लेते हैं बिड रेट, पाउंड होना चाहिए ऊपर पाउंड है, नीचे वन से डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब ये वाला रेट लेना पड़ेगा। नीचे होना चाहिए येन और येन ऊपर, मतलब वन से डिवाइड करना पड़ेगा, तो फिर आपको ये वाला रेट लेना पड़ेगा। ऐसे किसमें कर लोगे, आस्क रेट में। मतलब अगर आईएसओ कोड दिया तो पहले उसको नॉर्मल लिख लेना सिंबल में और फिर काम कर लेना। चलो जी क्वेश्चन बनाते हैं अब। Question number one cross rate का। Calculate the cross rate, the DM is dollar is to DM exchange rate, DM1 is equal to dollar, मतलब सर डॉलर पर डीएम दिया 0.35 बिल्कुल, और DM is to FF तो ये भी दिया, DM is to FF 0.31 दिया, और मांग क्या रहा है, एफ एफ इज मतलब एफ एफ बाई डॉलर मांग रहा है। ठीक है, एफ एफ ऊपर होना चाहिए, एफ एफ ने वन से डिवाइड करना पड़ेगा, डॉलर नीचे, डॉलर ऊपर वन से डिवाइड करना पड़ेगा, आंसर आ गया आपका। क्वेश्चन नंबर टू आपके लिए होमवर्क, क्वेश्चन नंबर टू और उसके बाद वाले सबके सब होमवर्क हैं। ठीक, अगले कॉन्सेप्ट पे चलते हैं।
तो चलो पार्ट नंबर वन हुआ। अब रिवीजन किसका होगा? अब पार्ट नंबर टू, और यहाँ से रिवीजन आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सर पार्ट नंबर टू में क्या है? तो पार्ट नंबर टू में हम क्या करेंगे, पार्ट नंबर टू इसको बोलेंगे हम spot market arbitrage, spot market arbitrage. और इसी के अंदर पढ़ेंगे TRIANGULAR ARBITRAGE। दो चीजें पढ़ा था हमने, स्पॉट मार्केट ARBITRAGE। सर क्या होता था स्पॉट मार्केट ARBITRAGE, थोड़ा सा याद दिला रहा हूं। <clears throat> मैंने ये कहा था क्या डॉलर का रेट अलग-अलग हो सकता है? यस। अगर मैं कहूं कि इंडिया में, इंडिया में एक डॉलर सत्तर रुपए का है और यूएस में एक डॉलर सेवेंटी टू का है, तो क्या आप इससे प्रॉफिट कमा सकते हो? यस। क्या करोगे? इंडिया से सर डॉलर खरीदेंगे कितने का? सत्तर रुपए का, और यूएस में बेच देंगे कितने का? सेवेंटी टू का। ARBITRAGE हो गया, ARBITRAGE। कोई रिस्क है कि नहीं है? नहीं है। कोई ट्रांजैक्शन कॉस्ट है कि नहीं है? हमारी एजम्पशन रहती है। इसी को हम क्या बोलते हैं? इसी को बोलते हैं हम स्पॉट मार्केट ARBITRAGE। आज के जो दिन रेट है उसको देखते हुए हम ARBITRAGE कमा लेंगे। इसी में क्या पढ़ेंगे? TRIANGULAR ARBITRAGE। फटाफट से बिना टाइम खराब करे देखते हैं कि होता क्या है। क्या लिखा है? ARBITRAGE means risk free profit, ये तो आपको पता ही होगा, risk free profit. In spot market arbitrage we buy currency where it is selling at lower rate. जहां सस्ते में बिकता वहां से हम खरीदेंगे और बेचेंगे कहां? वहां जहां करेंसी ज्यादा रेट में बिकती है। एग्जाम्पल भी सपोज डॉलर में सत-, इंडिया में सत्तर रुपए, सेवेंटी टू यूएस में है, तो आप क्या करोगे? इंडिया से खरीदोगे, यूएस में बेचोगे, कितने का फायदा कमाओगे? दो रुपए का प्रॉफिट कमाओगे। क्या ऐसा क्वेश्चन आ सकता? आ तो नहीं सकता, पर आरटीपी देखोगे ना इस अटेम्प्ट की तो आपको आश्चर्य होगा, इस टाइप का भी क्वेश्चन मिलेगा। सपोज एक रेट ले, ले लो, यहाँ बिड आस्क लिया है, रुपीस पर डॉलर, रुपीस पर डॉलर दिया है इंडिया में, this bid ask bid ask, arbitrage निकालो। तो भाई सस्ते में खरीदना, महंगे में बेचना है, ट्रायल एंड एरर करके देखते हैं। अब तो यहाँ थोड़ा सोचना पड़ेगा। अगर मैं इंडिया से खरीदता हूँ तो साठ रुपया पचहत्तर पैसे में आएगा सेलिंग रेट, और उसको मैं साठ रुपये बात खत्म। लेकिन अगर मैं यूएस से खरीदता हूँ तो sixty one point two five का खरीद के साठ रुपये पचास पैसे में नहीं बैठूंगा। तो बिट्टी सीधी सी बात है, ARBITRAGE कैसे निकलेगा? इंडिया से खरीदना, यूएस में बेचना है। प्रेजेंटेशन इस तरह से कर देना। In this situation we buy dollar from India at साठ रुपया पचहत्तर पैसे, ये वाला रेट, और सेल इन यूएस साठ रुपये नब्बे पैसे, ये वाला रेट। ARBITRAGE निकल ही जाएगा आपसे, सिंपल। चलो जी अगले एग्जाम्पल में, अगला एग्जाम्पल डॉलर पर पाउंड डॉलर पर। ये एग्जांपल में मैंने इस तरह से सेट किया कि आर्बिट्रेज नहीं आना चाहिए, नो आर्बिट्रेज, सिर्फ टाइम पास के लिए था, ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा। चलो जी आगे चलते हैं। हाँ ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा है इन यूएसए, बिल्कुल ध्यान से समझना क्या है। इन यूएस रुपीस पर डॉलर साठ रुपया, रुपीस पर पाउंड एक रुपया पचास पैसे, ठीक है, वन पॉइंट फाइव सॉरी। लिखा ऑन द बेसिस ऑफ, ये, ये रेट कहाँ का सर, ये रेट है यूएस का, ठीक है। लिखा on the basis of above exchange rate what should be the price of pound in India. इस रेट से, इस रेट से कुछ करके ये बताओ कि पाउंड इंडिया में कितने रुपया, इंडिया में तो रुपया चलता है, कि पाउंड का रेट इंडिया में कितना रुपया होता है। पाउंड का रेट निकालना, इट मीन्स क्या निकालना, सीधी सी बात क्रॉस रेट निकालना है। क्रॉस रेट से हमें ये डिसाइड करना कि इंडिया में पाउंड का रेट क्या होना, मतलब रुपीस पर पाउंड निकालना है। रुपीस पर डॉलर दिया, डॉलर पर पाउंड दिया, रुपीस पर पाउंड निकालना था sixty divided by sixty into one point, answer कितना आएगा नब्बे। तो पाउंड का रेट इंडिया में कितना होना चाहिए, नब्बे रुपए होना चाहिए। किसके रेट, किसको बेस लिया, यूएस। It mean sir pound का रेट यूएस में नब्बे रुपए है तो इंडिया में भी नब्बे रुपए होना चाहिए। लेकिन क्या लिखा है, a pound is quoted in India अस्सी रुपए। अगर इंडिया में पाउंड अस्सी रुपए का है तो इंडिया से खरीदेंगे और यूएस में कितने का भेज देंगे, नब्बे रुपए का भेज देंगे। Then buy pound from India at rupees eighty and sell in US नब्बे रुपए। गेन कितने का हो जाएगा, दस रुपए पर डॉलर। सिंपल। क्वेश्चन भी है, क्वेश्चन देख सकते हो आप। On the same date the DM spot rate was quoted at dollar forty in New York. तो न्यूयॉर्क में दिख रहा है डीएम का रेट, ठीक है, डॉलर पर डीएम, ठीक है, और पाउंड का रेट तो डॉलर पर पाउंड ये दिया है, ठीक है। What would you expect the price of pound, pound का रेट जर्मनी में क्या होना चाहिए, पाउंड का रेट तो डीएम पर पाउंड माँगता होगा, ठीक है सर, डीएम पर पाउंड। अब डीएम पर पाउंड कैसे निकालना, क्रॉस रेट में तो आप एक्सपर्ट है, मैं समझाऊँगा ना, ये निकाल लोगे और डीएम कितना आ गया 4.5। ये रेट कहाँ का है, ये रेट है यहाँ का, जहाँ की करें न्यूयॉर्क का रेट है ये, ठीक है, न्यूयॉर्क का। और ये रेट कहाँ होना चाहिए, जर्मनी में भी यही रेट होना चाहिए, पर जर्मनी में इसके अलावा कुछ और रेट होगा तो आर्बिट्रेज हो जाएगा। देखा, if the pound was quoted in Frankfurt, Frankfurt मतलब जर्मनी, जर्मनी में अगर रेट 4.4 हो तो, तो सीधी सी बात है सर, जर्मनी से खरीदेंगे या फ्रैंकफर्ट से खरीदेंगे और न्यूयॉर्क में बेच देंगे और पाउंड को, और हमारा फायदा कितने का हो जाएगा, 0.1 का हो जाएगा। सिंपल क्वेश्चन। अब इंपॉर्टेंट है, this is triangular arbitrage.
ठीक है, इसको ध्यान से समझना TRIANGULAR ARBITRAGE को, क्योंकि TRIANGULAR ARBITRAGE से क्वेश्चन आ सकते, क्वेश्चन आते हैं। सुना ध्यान से, क्या ये मैं आपको समझा चुका हूँ? यस। TRIANGULAR ARBITRAGE में देखो क्या दिया है, रुपीस पर डॉलर दिया है साठ रुपया पचास पैसे, डॉलर पर पाउंड दिया है, ठीक है, पाउंड पर रुपीस दिया है। अगर if you have rupees one lakh calculate arbitrage, अगर आपके पास एक लाख रुपए है तो ARBITRAGE, it means एक लाख रुपए है, रुपया लेकर पहले हम डॉलर में कन्वर्ट करेंगे इंडिया में, वहाँ से डॉलर लेकर कहाँ चले जाएँगे यूएस में, पाउंड में कन्वर्ट कर लेंगे, और पाउंड लेके वापस किसमें कन्वर्ट कर लेंगे, रुपीस में। It means मैंने समझाया था कि आपको करेंसी कौन सी दिया है, अगर आपको करेंसी रुपीस दिया है तो स्टार्ट कहाँ से करोगे, रुपीस से, खत्म कहाँ से करोगे, रुपीस से। और इस तरह से हम ट्रायंगुलर बनाते थे, याद करो। सपोज ये, ठीक है, मैं आपको याद दिला रहा हूँ बस, और कुछ नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है। स्टार्ट होगा रुपीज़, रुपीज़ से फिर किस पे चले जाएँगे, डॉलर, डॉलर से क्या हो जाएँगे पाउंड, पाउंड से फिर रुपीज़। इसी तरह से हम कुछ ट्रायंगुलर टाइप का बनाते थे, ये फिर ये फिर ये, ठीक। रुपीज़ से डॉलर, डॉलर से पाउंड, पाउंड से रुपीज़, या फिर क्या हो सकता था रुपीज़ से पाउंड, पाउंड से, या तो आप याद करो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, ऐसे भी मैंने समझाया था, लेकिन उसको मैं सही मेथड नहीं मानता था। और वो बड़ा इजी था, रुपीज़ से डॉलर पे जाओ, डॉलर से पाउंड पे जाओ, पाउंड से रुपीज़ पे जाओ, नहीं आया आंसर, प्रॉफिट नहीं आया तो फिर रुपीज़ से पाउंड, पाउंड से डॉलर, डॉलर से रुपीज़, उसमें आंसर आ जाता था। हम कुछ ऐसे ही करते थे। और मैंने कहा था ये मेथड सही नहीं है, इसको बोलते थे ट्रायल एंड एरर मेथड। पहले क्लॉकवाइज चले जाना, फिर एंटी क्लॉकवाइज। ये मेथड सही नहीं है मेरे ख्याल से। मेरे ख्याल से मुझे सबसे पहले रूट पता करना चाहिए कि यार रुपीज, रुपीज से तो स्टार्ट करना ही है क्योंकि रुपीज दिया है। रुपीज से स्टार्ट करके पहले हमको उसको डॉलर में कन्वर्ट करवाते हुए चलना पड़ेगा कि पहले पाउंड में कन्वर्ट कर दो। This is answer. एक लाख रुपए लगा रहे हो तो क्या एक लाख से ज्यादा आना चाहिए? यस, यही था हमारा कॉन्सेप्ट। अब देखो बेटे अच्छे से ध्यान से देखना इसको। सर इसका वीडियो भी डला हुआ है कि? यस, इसका वीडियो डला हुआ है। चलो देखते हैं क्या मैं क्या करूं। सुना ध्यान से बेटे, रुपीस पर डॉलर दिया, डॉलर पर पाउंड दिया, पाउंड पर रुपीस दिया। याद रखना हमारे पास करेंसी कौन सी? सर हमारे पास करेंसी है रुपीस। फिर से ध्यान से सुनना, हमारे पास है रुपीस, तो मैं इस तरह का रेट बनाने की कोशिश करूँगा कि रुपीस होना चाहिए ऊपर। टारगेट हमारा ये है, जब हम लिखते हैं ना तो रुपीस ऊपर होना चाहिए। अब ढूंढो बेटे, क्योंकि रुपीस दिया रुपीस ऊपर, कोई दो रेट निकालना रुपीस ऊपर होना चाहिए। एक तो मिल गया रुपीस ऊपर, रुपीस पर डॉलर, तो मैंने ये लिख दिया रुपीस पर डॉलर।
अब क्या करूँगा, अब इन दोनों रेट को लेकर फिर से मैं निकालूँगा, रुपीस ऊपर होना चाहिए तो नीचे क्या होना चाहिए, पाउंड, वही तो बचता है, ठीक। रुपीस पर डॉलर तो दिया है, अब रुपीस पर पाउंड, क्योंकि तीन ही तो करेंसी है, तो रुपीस पर पाउंड निकालने की कोशिश करूँगा। मतलब सर क्रॉस रेट लगाओगे, यस, और मैं निकाल रहा हूं रुपीस पर डॉलर। फिर से बिल्कुल ध्यान से समझना, पहला रेट क्या रुपीस पर डॉलर है, यस। दूसरा रेट भी मुझे क्या निकालना पड़ेगा, रुपीस पर डॉलर ही निकालना पड़ेगा, यस। मैं क्या कोशिश करूँगा, इन दोनों रेट का कंपैरिजन करूँगा कि यहाँ से जहाँ सस्ता होगा वहाँ से खरीदेंगे, जहाँ महँगा होगा वहाँ बेचेंगे। क्या पहला रेट मुझे रुपीस पर डॉलर गिवन है, यस, तो इसको भी कन्वर्ट करके मुझे रुपीस पर पाउंड नहीं निकालना पड़ेगा, रुपीस पर डॉलर ही निकालना पड़ेगा। तो अब रुपीस पर डॉलर कैसे निकालना, रुपीस पर पाउंड वन से डिवाइड करना पड़ेगा, वन से डिवाइड कर दिया, इनटू नीचे डॉलर होना चाहिए, ऊपर है डॉलर तो फिर वन से डिवाइड करना पड़ेगा, और ये आ गया 53.17, यहाँ तक ठीक। अब सोचो इंडिया में साठ रुपये पचास पैसे, यहाँ 53, कहाँ बेचोगे सर? सर हम ना डॉलर बेचेंगे कहाँ, इंडिया में। तो कहाँ से ख-, क्योंकि यहाँ महँगा है तो डॉलर कहाँ से खरीदेंगे सर? डॉलर हम इस तरफ से खरीदेंगे, मतलब यहाँ कहीं से सर हम डॉलर खरीदेंगे, ठीक। रुपया, रुपया कहाँ बेटे, आराम से सोचो, क्या लिखा है, since rate of dollar is higher in India, India में ज़्यादा है तो हम सेल करेंगे डॉलर इंडिया में, मतलब हम रुपया से यहाँ से खरीदेंगे डॉलर, बस इतनी सी बात। यहाँ पता लगा यहाँ बेचना है तो यहाँ से खरीदने की बात मत सोचना कि रुपया देके डॉलर, रुपया देकर पाउंड खरीदेंगे, पाउंड देख के डॉलर खरीदेंगे, डॉलर देके रुपीस खरीदेंगे। बात, बात समझ में आ रही है ना? जहाँ सस्ता है, जहाँ महँगा है वहाँ बेचेंगे, जहाँ सस्ता वहाँ से खरीदेंगे। तो हमको प्रोसेस पता लग गई। अब क्या करेंगे, पहले रुपया देके पाउंड, ये आ गया पाउंड, फिर पाउंड देखकर रुपी, रुपीस देकर क्या खरीद लिया आपने, पाउंड खरीद लिया, पाउंड देकर क्या खरीद लिया, डॉलर खरीद लिया, और फिर डॉलर देकर क्या खरीद लिया, रुपया खरीद लिया। आंसर इतना आया एक लाख तेरह हजार सात सौ अठारह, उसमें से एक लाख माइनस किया तो वन थ्री। इसी प्रोसेस ये बताना जरूरी है, अगर ये बताना जरूरी नहीं होता तो मैं फटाफट से काम कर लेता। कैसे कर लेता, एक लाख रुपए है मेरे पास, यहाँ से यहाँ मुझे बेचना है, इस पे खरीदना है, तो एक लाख डिवाइडेड बाय ये, तो ये हमारे पास क्या आ गया डॉलर, और उसको फिर हमने बेच दिए साठ रुपये पचास पैसे में, एक लाख डिवाइडेड बाय दिस, और फिर साठ रुपये पचास पैसे तो इन टू, और फिर माइनस क्या कर दिए एक लाख, तो वैसे ही क्या आर्बिट्रेज हो जाएगा। यस, ठीक, कोशिश करते हैं। सबसे पहले आपको क्या रूट ही पता करना पड़ेगा, ठीक है सर। बिडास्क वाला भी हो जाएगी, यस, एक बिडास्क वाला भी ले लेते हैं।
आराम से सुनना। रुपीस पर डॉलर दिया है, डॉलर पर पाउंड दिया है, पाउंड पर रुपीस दिया है, आपके पास एक लाख रुपए। और अब बिड आस्क का ख्याल, स्टार्ट कहाँ से करना, रुपीस। क्या ट्रायल एंड एरर मेथड लगाएंगे? नहीं। हम क्या करेंगे, अब सुनना ध्यान से। क्या रुपीस पर डॉलर दिया आपके पास, कौन सी है, रुपीस पर डॉलर दिया है सर, दिया हुआ है, गुड, रुपीस पर डॉलर दिया हुआ है। तो सर इससे, इस रेट को लेकर भी हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें रुपीस पर डॉलर ही चाहिए, रुपीस पर डॉलर ही चाहिए। तो अब रुपीस ऊपर आना चाहिए। अब स्टार्ट, सबसे पहले बिट रुपीस ऊपर आना चाहिए, नहीं आ रहा, वन से डिवाइड करना पड़ेगा, तो ये वाला रेट ना लेकर ये वाला ले लेंगे, वही मैंने यहाँ लिया है। आपको क्रॉस रेट में एक्सपर्ट होना पड़ेगा और ये आ गया आपका, this is bid, this is ask. अब बताओ बेटे, यहाँ महंगा यहाँ सस्ता, तो सर यहाँ से खरीदेंगे यहाँ बेचेंगे, बात खत्म हो गई। इट मीन्स सर हम 53.07 में खरीदेंगे और 60.50 में बेच देंगे, आंसर आ जाएगा। देख लो, एक लाख into fifty three point zero seven into sixty, तो माइनस एक लाख कर दोगे तो आंसर आ जाएगा। पर प्रोसेस दिखा देते हैं। Since rate of dollar in India is higher, hence we sell dollar. हम क्या करेंगे, बाय करेंगे पाउंड कहाँ से, यूके से। यूके से पाउंड बाय करोगे, यूके ये है, कितने में पाउंड मिलेगा, बैंक क्या करेगा, बैंक रुपया खरीदेगा, रुपया खरीदेगा तो इस रेट से ये आ गया 1250 पाउंड। अब आपके पास कौन सी करेंसी आ गई, पाउंड। बैंक पाउंड खरीदेगा, खरीदेगा तो इस रेट से। फिर क्या होगा, बैंक आपके पास क्या आ गया अब डॉलर, बैंक सर डॉलर क्या करेगा, खरीदेगा, मतलब साठ रुपये पचास पैसे के हिसाब से आंसर वही आया। आप शॉर्टकट से कर सकते हो तो शॉर्टकट से कर दीजिए, सिंपल है, ऐसा नहीं है कि बिड आस्क में कुछ है। क्रॉस रेट में एक्सपर्ट होना चाहिए, अगर क्रॉस रेट नहीं आता तो sir ji trial and error ही करना पड़ेगा, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज चलते जाइए। चलो जी, ये क्वेश्चन स्पॉट मार्केट arbitrage का ये क्वेश्चन मुझे अच्छा लगा था इसलिए उठाया। Following are the spot exchange rates quoted at different market. अब सुनो बेटे सुनो, ये एक बड़ा टेंशन है यार, मालूम ये एक रेट दिया डॉलर आईएनआर। सर ये डॉलर बेटे क्या ये आपका करेंसी पेयर जो दिया वो आईएसओ कोड में दिया, मतलब ये रेट क्या है, रुपीस पर डॉलर। इसको मैं प्रॉपरली लिख लेता हूँ, रुपीस पर डॉलर। ये रेट कौन सा है, रुपीस पर पाउंड, प्रॉपरली लिख लिया। ये रेट कौन सा है सर, डॉलर पर पाउंड, इसको मैंने प्रॉपरली लिख लिया। तो आर्बिट्रेजर है डॉलर, करेंसी कौन सी है, डॉलर। तो फाइनल हो गया, ऊपर क्या होना चाहिए डॉलर और नीचे क्या होना चाहिए, जो भी होगा देखेंगे। सबसे पहले डॉलर कहीं ऊपर दिया कि ये दिया हुआ डॉलर पर पाउंड, तो डॉलर पर पाउंड दिया तो आगे भी मुझे क्या निकालना पड़ेगा, डॉलर पर पाउंड ही निकालना पड़ेगा इन दोनों रेट को यूज करके। फाइनल करें तो पहले डॉलर पर पाउंड ये वाला तो लिख ही लिया, दूसरा निकाल रहा हूँ डॉलर पर पाउंड, ऊपर डॉलर होना चाहिए, नीचे वन से डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब ये वाला रेट, ठीक। नीचे पाउंड, पाउंड ही है तो यही वाला रेट ये आ गया आपका। तो अब एक रेट ये है, एक ये है, यहाँ 1.70, 1.72, यहाँ 1.7270। तो सर जी क्या करोगे? सर हम न्यूयॉर्क से खरीदेंगे और यहाँ बेचेंगे, मतलब खरीदना यहाँ से है, मतलब सर यहाँ से खरीदने वाले हम यहाँ से खरीदने वाले हैं, बिल्कुल। इट मीन्स हम यहाँ से खरीदेंगे सर। ओके फाइनल हो गया। और एक्सचेंज मार्जिन अलग आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है, वो कर लेंगे। अब हम तैयार हो गए। सबसे पहले हमारे पास करेंसी कौन सी है? हमारे पास है डॉलर। रेट किसका दिया है? Rate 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 sir pound का दिया। तो बैंक क्या करेगा? बैंक पाउंड बेचेगा। तो buy pound from New York, कितने में पाउंड बेचेगा? तो 1.72 रेट दिया, 1.72 बेचेगा तो इस रेट पे, प्लस बेचते समय मार्जिन क्या होगा? प्लस, प्लस, तो फाइनल रेट क्या आ गया ये, और डिवाइड होगा, डिवाइड मल्टीप्लाई मैं आपको नहीं समझाऊँगा, फाइनली ये आ गया। अब आपके पास क्या आ गया? पाउंड। अब यहाँ क्या है, रेट किसका दिया सर? रेट पाउंड का दिया, तो बैंक पाउंड खरीदेगा, तो हम क्या करेंगे? रुपीस खरीदेंगे। तो बैंक पाउंड खरीदेगा एक सौ दो रुपये पचास पैसे माइनस, खरीदते बैंक खरीदेगा तो सस्ते में खरीदेगा, माइनस हो जाएगा मार्जिन, ये आ गया। अब कहाँ पहुँच गए यहाँ? अब आपके पास कौन सी करेंसी आ गई सर? रुपीस आ गई। अब क्या होगा सर? बैंक डॉलर बेचेगा, तो हम डॉलर क्या करेंगे? खरीदेंगे, खरीदेंगे तो मार्जिन प्लस होके, तो ये रेट आ गया फाइनली इतना डॉलर, इतना डॉलर माइनस इतना डॉलर माइनस किया तो ये आ गया आर्बिट्रेज। सिंपल है, ज्यादा मुश्किल नहीं है। इसका नाम क्या था? इसका नाम था स्पॉट मार्केट आर्बिट्रेज। इंपॉर्टेंट कौन सा? triangular arbitrage जो आपको करना है, ठीक है जी, ओके सर। तो अब आ जाते हैं पार्ट नंबर 3, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। और forward contract for importer exporter. Forward contract क्या होता था? फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट ये होता था कि सर जी हमें डॉलर की जरूरत है 3 महीने बाद, तो आज ही आप बैंक से जाकर क्या कर लीजिए, कॉन्ट्रैक्ट, जैसे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। ओके सर, हम अलग-अलग एंगल से बात करेंगे। तो पहले बात करते हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट फॉर इंपोर्टर। उसमें होता क्या था? सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है। मान लो राम, और राम ने क्या किया, इंपोर्ट, इंपोर्ट किया तो हमको क्या करना है, पेमेंट, और पेमेंट किसका करना है, डॉलर का। अगर आज करना रहता तो कोई दिक्कत नहीं, स्पॉट रेट दिए, स्पॉट रेट मतलब आज का रेट रुपीस पर डॉलर सत्तर रुपये पचास पैसे सेवेंटी वन पॉइंट टू फाइव। हमें पेमेंट करना है 3 महीने बाद, तो 3 महीने बाद का रेट कितना दिया है, 74। एक्सपेक्ट, हमें लग रहा है कि 3 महीने बाद 74 हो जाएगा।
क्या डर है? यस। किस बात का डर है? डॉलर का पेमेंट करना तो डॉलर महंगे होने का डर। यस। बैंक के साथ जाके फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर सकते तो आपको 72.50 में मिल जाएगा। क्या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेना चाहिए? यस, क्योंकि सस्ते में डॉलर मिल रहा है। कितना लॉस होने के उम्मीद है, क्या लगता है कितना लॉस हो सकता है? इसको बोला जाता है एक्सपेक्टेड लॉस। एक्सपेक्टेड लॉस। क्या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेना चाहिए? आंसर क्या आएगा? यस। क्यों करना चाहिए? क्योंकि ये सस्ता है। तीसरा, अगर आपने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया है कोई डाउट नहीं, तो क्या आपको फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से फायदा है? यस, यही चीज लिखना था। एक्सपेक्टेड लॉस कैसे निकलेगा? अगर हम डॉलर खरीदते स्पॉट रेट पे तो हमको कितने का पड़ता? 71.25 का। अगर हम डॉलर खरीदते नहीं करते फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट तो कितने का खरीदना पड़ सकता है? 74 लाख का। तो आपको लॉस कितने का हो सकता है? 2,75,000 का। ठीक है। दूसरी बात, क्या आपको फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेना चाहिए? तो लिखा है, आंसर आएगा यस। कहानी लिखनी पड़ेगी कि फॉरवर्ड रेट लेस देन है एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट से, तो राम को फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेना चाहिए। तीसरी बात, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की वजह से क्या आपने राम का फायदा करवा दिया है? हाँ भाई, अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते तो हमारा लॉस होता, तो भी लॉस हो ही रहा है। अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो भी लॉस हो रहा है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहे तो भी लॉस हो रहा है। अगर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर रहे तो लॉस कितने का हो रहा है? 1,25,000, जबकि यहाँ लॉस कितने का हो रहा है? 2,75,000। तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की वजह से हमारा लॉस तो बच गया ना भाई। और कितना? 1,50,000। किसके एंगल से बात हुई थी? इंपोर्टर। ऐसे किसके एंगल से बात करना हमको? एक्सपोर्टर। एग्जाम्पल वही था, राम क्या किया? एक्सपोर्ट, तो आने वाला है पाउंड। आज पाउंड का रेट कितना है? 90, 90 मतलब ये वाला लेना पड़ेगा 90, और हमें ऐसा लग रहा है पाउंड गिरेगा, 87.5 का हो जाएगा, गिर जाएगा। बैंक के साथ गया, बैंक क्या बोल रहा है? 89 का ले जाओ, बस। एक्सपेक्टेड लॉस, एक्सपेक्टेड लॉस कभी भी किस किस के बीच में निकलेगा? स्पॉट रेट और एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट। This expected loss. क्या एक्सपोर्टर को फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेना चाहिए? आंसर आएगा यस। क्यों? क्योंकि सर एक्सपेक्ट फॉरवर्ड रेट ज्यादा है किससे? एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट से। बस वही चीज लिख दिया मैंने। और सेविंग एंड लॉस वही निकालना, 90 लाख 89 लाख फॉरवर्ड कवर करते तो 1 लाख का लॉस, नहीं करते तो 2.5 लाख का लॉस, तो टोटल लॉस कितने का हो गया? टोटल लॉस हो गया 1,50,000 का। तो बिल्कुल सिंपल है पार्ट नंबर 3। एक छोटा सा और पार्ट है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में ही, वो है फॉरवर्ड प्रीमियम और डिस्काउंट। सर ये फॉरवर्ड प्रीमियम और डिस्काउंट होता क्या है? बेटे एक बात बताऊं, मैंने आपको बताया था, मान लो स्पॉट रेट आज डॉलर का रेट कितना है सत्तर, और तीन महीने बाद मान लो डॉलर का रेट हो, हो सेवेंटी टू, एक्सपेक्टेड नहीं, बैंक के पास जाके बोल रहा है कि तीन महीने बाद क्या रेट है, वो बोल रहा है सेवेंटी टू, आज डॉलर का रेट कितना है सत्तर, तो क्या डॉलर महँगा हो रहा है? यस, एप्रिशिएट। अगर कोई चीज़ एप्रिशिएट हो रही तो हम बोलते हैं कि डॉलर प्रीमियम पर। अगर ये सस्ता होता कि एक डॉलर कितने का होता, सिक्सटी एट का होता, तो हम बोलते कि डॉलर क्या है, डिस्काउंट पे। इट मीन्स फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एक करेंसी प्रीमियम पे होगी और दूसरी करेंसी होगी डिस्काउंट पे। बस इसको हमको किसमें, परसेंटेज में दिखाना पड़ेगा। तो बस, तो ये लिखा हुआ है इन फॉरेक्स वन करेंसी में appreciate against another currency in forward contract. अगर करेंसी क्या हो रही है, एप्रिशिएट हो रही है, तो इसको क्या बोलते हैं हम, प्रीमियम। अगर करेंसी क्या हो रही है, डेप्रिशिएट हो रही है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं हम डिस्काउंट। फॉर्मूला सिंपल है, F R minus S R divided by S R into hundred, भाई इन दोनों के बीच का difference divided by spot rate, base तो आपका स्पॉट रेट ही रहेगा, इंटू हंड्रेड किया परसेंटेज में निकालना है, और ये पर एनम बेसिस पे करना होता है, इसलिए ट्वेल्व बाय जो भी है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। स्पॉट रेट दिया रुपीस पर डॉलर सत्तर रुपये पच्चीस पैसे, सत्तर रुपये पचासी पैसे, टू मंथ फॉरवर्ड रेट दिया है और six month forward rate. Sir इसमें बिट बिट का निकालना, आसपास का आपको निकालना फॉरवर्ड प्रीमियम और डिस्काउंट इन डॉलर जिसका रेट दिया। फटाफट से काम करेंगे। सबसे पहले F R minus S R, तो ये seventy one point four five forward rate minus spot rate divided by spot rate. Period कितना है, टू मंथ, बारह माह का ये आ गया। ऐसे किसका निकालोगे, आस्क रेट का। और अगर सिक्स मंथ का निकालना है तो बस sixty nine point two five minus seventy point two five divided by seventy six by twelve हो जाएगा। माइनस में आ रहा है तो क्या लिखोगे, डिस्काउंट। सिंपल है। दिक्कत क्या होगी, दिक्कत अब प्रॉब्लम समझने की प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम स्पॉट रेट दिया रुपीस पर डॉलर सत्तर रुपये पैंतालीस पैसे, कोई दिक्कत की बात नहीं। थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट दिया सेवेंटी, कोई बिड आस्क नहीं। आपको प्रीमियम या डिस्काउंट निकालना है डॉलर में, तो डॉलर में निकालना और रेट किसका दिया है, डॉलर का ही दिया है, तो सीधा F R minus S R divided by S R कर दिया, seventy one point two five, seventy point four five into hundred, twelve by three किया तो फोर पॉइंट फाइव। अब किसमें निकालना, अब निकालना है डिस्काउंट किसमें। अब आपको डॉलर में नहीं निकालना है, अब आपको रुपीस में निकालना। अब दिक्कत है, अभी तक किसमें निकालना था, डॉलर में, क्योंकि डॉलर के रेट दिया था। लेकिन अब प्रीमियम या डिस्काउंट निकालना रुपीस में, तो फिर दिक्कत है, क्योंकि हमने एक बात पढ़ा कि जितना परसेंटेज प्रीमियम होता है एक करेंसी में, उतना ही परसेंटेज दूसरी करेंसी में डिस्काउंट नहीं होता। डिस्काउंट तो होता है पर उतना नहीं होता। तो सर क्या करना, फिर मैंने कुछ डेरिवेशंस वगैरह समझाया था आपको, खैर जाने दो।
मैं क्या करूँगा, और इसी डेरिवेशन से दिख रहा होगा आपको, बाद में देख लेना कि क्या, इसी डेरिवेशन से मैंने फॉर्मूला निकाला, S R minus F R divided. Sir F R minus S R होता था तो अब S R minus F R कर दो, नीचे क्या होता था एस आर, एस आर की जगह क्या लिख दीजिए, एफ आर लिख दीजिए, बात खत्म। सर मतलब उल्टा कर देना है, F R minus S R तो करना S R minus F R, नीचे सर एस आर होता था तो उसकी जगह क्या लिख देना एफ आर, बाकी सब एस इट इज. सर क्यों, क्यों का जवाब ये डेरिवेशन है, बाद में आप देख लीजिएगा। तो इसको अब सर ये रटेंगे हम लोग, डेरिवेशन देख लो, बाकी तो रटना है तो सिंपल है। जिस करेंसी का रेट दिया उसी में प्रीमियम निकालना है, तो सीधा वाला फॉर्मूला एफ आर। पर जिस करेंसी का रेट दिया उसके अपोजिट करेंसी का प्रीमियम या डिस्काउंट निकालना है, तो F R minus S R होता था तो S R minus F R, और नीचे एस आर होता तो नीचे क्या आ जाएगा एफ आर। बस इस पर ज़्यादा क्वेश्चन करने की ज़रूरत ही नहीं है, बिल्कुल सिंपल टॉपिक है। हम आगे चल रहे हैं जल्दी जल्दी, चलो तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। और आगे क्या पढ़ रहा है, फॉरवर्ड, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में ही तीसरा पॉइंट स्वैप पॉइंट्स पढ़ रहा है कि यार स्वैप पॉइंट्स क्या होता था, याद है कुछ? होता ऐसा था कि स्पॉट रेट दिया रहता था, फॉरवर्ड रेट नहीं दिया रहता था, स्वैप पॉइंट्स के हेल्प से हमें फॉरवर्ड रेट निकालना पड़ता था। और स्वैप पॉइंट्स याद करो असेंडिंग ऑर्डर में भी देता था, डिसेंडिंग में। अगर असेंडिंग ऑर्डर में देता था तो क्या करते थे प्लस, और डिसेंडिंग ऑर्डर में देता था तो क्या करते थे माइनस, यही काम होता था। This is swap points. तो अगर देखा जाए तो स्वैप पॉइंट्स है क्या, तो मैंने लिखा swap points basically premium और डिस्काउंट, प्रीमियम और डिस्काउंट इन करेंसी, प्लस होना तो प्रीमियम, माइनस होना तो discount. Swap points are in ascending order, अगर असेंडिंग ऑर्डर में दिया है तो क्या करोगे एड टू स्पॉट रेट, और डिसेंडिंग ऑर्डर में दिया है तो क्या करोगे subtracted from spot rate. Example साठ रुपये पचास पैसे, साठ रुपये पचहत्तर पैसे स्वैप पॉइंट्स दे रखा दस और पंद्रह असेंडिंग ऑर्डर में, तो क्या करोगे बेटे plus. Three month swap descending order में तो क्या करोगे माइनस। बस याद क्या रखना, दस पैसा, इसको पैसा मानकर चलना, पैसा की तरह होता है। तो मैंने क्या किया, दस और पंद्रह लिखा ना, तो इधर पीछे से लिखा जीरो वन, फिर पॉइंट लेकर कर दिया, बस पीछे। ये कौन सा था, असेंडिंग ऑर्डर में तो क्या होगा प्लस, डिसेंडिंग में तो क्या हो जाएगा माइनस। एक एग्जाम्पल और, स्पॉट रेट दिया हुआ है pound one is equal to ninety point four two point seven two five four five seven five, ascending order में है क्या, यस, तो क्या करेंगे प्लस। पर याद रखना मैंने कहा ना पीछे से मिलाते हुए चलना, तो यहाँ फाइव आ जाएगा, यहाँ फोर, यहाँ कुछ नहीं दिया तो यहाँ क्या आ जाएगा जीरो, दैट्स इट। अगला एग्जाम्पल, 92.45, 92.85, 125 और 140 दिया स्वैप, 125 तो 5 2, अब मैंने कहा पीछे से मिलाते हुए चलना, तो यहाँ क्या जाएगा 1.25। ठीक है, बिल्कुल सिंपल है। आगे बढ़ रहे हैं हम लोग, रिवीजन की तरह पढ़ रहे हैं, ज़्यादा अच्छा। अगला एग्जाम्पल, डॉलर वन साठ रुपए, four five two five, six one two five five zero, पंद्रह और पच्चीस क्या होगा, प्लस की माइनस, प्लस, और क्या करोगे पीछे से प्लस करते हुए चलोगे। लेकिन यहाँ 25 बोला, लेकिन साथ में क्या लिखा है, पैसा। बेटे पैसा लिखा है, जब भी पैसा लिखा है तो डिवाइडेड बाय 100 करना पड़ेगा। 25 डिवाइडेड बाय 100 तो आ जाएगा 0.25। इस तरह से याद रखना, अगर पैसे लिखा है तो फिर आपको इस तरह से काम करना पड़ेगा। ठीक है, रिवीजन हो रहा है, मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, आगे चल रहा है। अब ये वाला example, pound one is equal to dollar one point four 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 one point five five four five और फाइव सिक्स टू फाइव, और यहाँ लिखा पॉइंट थ्री जीरो सेंट्स और पॉइंट फोर फाइव सेंट्स। तो कुछ बच्चों का कहना है सर पॉइंट थ्री जीरो सेंट लिखा है तो पॉइंट थ्री जीरो लिख देंगे। नहीं बेटे, ये इंपॉर्टेंट है। सेंट्स का मतलब क्या होता है, पैसा। तो अगर देखा जाए तो point three zero divided by hundred करना पड़ेगा, एक सेंट हंड्रेड पैसा, एक डॉलर में हंड्रेड पैसा हो गया, जीरो जीरो थ्री जीरो, और ये यहाँ क्या हो जाएगा थर्टी फोर्टी फाइव है तो क्या हो जाएगा प्लस। तो बस ये कुछ चीज़ें आपको याद रखना पड़ेगा फॉरवर्ड रेट निकालते समय। अब ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है जिसमें स्वैप पॉइंट्स भी एडजस्ट करना और मार्जिन भी एडजस्ट करना। सपोज स्पॉट रेट साठ रुपये नब्बे पैसे, साठ रुपये पच्चीस पैसे, three month swap forty five minus होगा और कमीशन दिया है वन परसेंट। तो सबसे पहले, और मैंने आपसे क्या मांगा, थ्री मंथ, और कौन सा रेट मांगा, कस्टमर्स रेट मांगा, कस्टमर्स रेट। तो सर हमको क्या करना पड़ेगा बेटे, अब आपको क्या करना पड़ेगा, डॉलर वन साठ रुपये नब्बे पैसे, ठीक है, ये डिसेंडिंग ऑर्डर में तो क्या हो जाएगा माइनस, और कमीशन का मतलब मार्जिन, बेचते समय बैंक बेचेगा तो और महंगा और खरीदते समय और सस्ता, तो बिड में क्या हो जाएगा माइनस, आस्क में क्या हो जाएगा प्लस। तो ये आ गया आपका आंसर। तो ये था स्वैप पॉइंट से रिलेटेड। आगे चलते हैं और आगे चल रहे हैं हम क्वेश्चंस पे, पढ़ लिया, अब क्वेश्चंस भी बना ले। पहला question, question number four, in September 98 the multinational industry assess the March 99 spot rate for pound sterling at following rates.
देखो आज कौन सी डेट है, आज है सितंबर 98 और आप देखना चाहते हो कि मार्च 99 में क्या रेट हो सकता है। तो बोले रेट ये भी हो सकता है, प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी, तो बेटे रेट को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट। वही किया है, 1.30 होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, 0.15। इसी तरह से हमने काम किया तो आंसर ये आ गया। कितना आंसर आ गया कि मार्च में पाउंड का रेट हो सकता है कितना, डॉलर 1.405। यहां तक ठीक है। अब क्वेश्चन, अगर 6 मंथ फॉरवर्ड रेट होता डॉलर 1.54 तो बताओ हमें फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करते कि नहीं करते। सोचो, firm sell forward its pound receive, बोले पाउंड जो रिसीव होने वाला है उसको क्या हम इस रेट पे बेचते कि फॉरवर्ड रेट पे बेचते। सिंपल सी बात है, फॉरवर्ड में तो हमको कम डॉलर मिलेगा, हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर ही नहीं करेंगे, सस्ते में क्यों जाए। तो लिखा firm should not sell its pound receivable at forward rate. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन था ये। JKL limited Indian company है, एक्सपोर्ट एक्सपोजर जेपीवाई, बेटे इतना जेपीवाई आने वाला है, आने वाला जापानीज, और रेट दिया, बोले नॉट डायरेक्टली कोटेड, आने वाला है तो मुझे किस किस के बीच का जेपीवाई रुपीस, रुपीस जेपीवाई का रेट चाहिए, पर उसने करंट स्पॉट रेट रुपया डॉलर और जेपीवाई डॉलर का दे रखा, तो उसको मुझे बनाना पड़ेगा। सिंपल सी बात है, एक्सपोर्ट कर रहे हो तो आने वाला येन 100 लाख और रेट दिया हुआ है रुपीस पर डॉलर। सुनना बेटे, सर ये आईएसओ कोड है क्या? आईएसओ कोड वैसे तो नहीं दिख रहा, यूएस डॉलर लिखा है, यूएसडी नहीं लिखा है, और कॉमन सेंस लगाओ ये डॉलर का ही रेट दिया, कॉमन सेंस तो लगा सकते हो, यस। तो डॉलर वन और यहाँ येन पर डॉलर, तो इसके हेल्प से क्या मुझे क्रॉस रेट निकालना पड़ेगा? यस। कौन सा रेट निकालना पड़ेगा? रुपीस पर येन, फिर से बोल रहा हूँ, रुपीस पर येन निकालना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जापान से आने वाला है और कहाँ आने वाला? इंडिया में, तो इंडिया में तो रुपया चलता है, तो स्पॉट रेट डायरेक्टली नहीं दिया, दिक्कत की बात नहीं, हम निकाल लेंगे। ओके, इसके अलावा एस्टिमेटेड है कि yen will depreciate to 124 and Indian rupees to depreciate against dollar rupees 65। तो लिख लेते expected spot rate, rupees पर डॉलर कितना दिया 65 और येन पर डॉलर कितना दिया 120। This is expected spot rate. और इसी तरह से ये क्या दे दिया फॉरवर्ड रेट, और इन सबसे मुझे क्रॉस रेट के हेल्प से क्या निकालना पड़ेगा, रुपीस पर येन।
सर रुपीज ऊपर होना चाहिए, यस, अगर देखा जाए तो 62.22 स्पॉट रेट की बात कर रहा हूँ सर, ये नीचे होना चाहिए पर तो डिवाइड करना पड़ेगा, यस 102.34 से डिवाइड करना पड़ेगा। चेक कर लेते हैं, ये निकला हुआ है। पहले स्पॉट रेट 62.22 ये आना चाहिए, दिस इज स्पॉट रेट निकल गया, ये क्या निकल गया, एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट निकल गया, और ये क्या निकल गया, फॉरवर्ड रेट निकल गया। ठीक, अब आपसे मांगा क्या है, इंपॉर्टेंट है मांगा क्या है। एक तो मांगा आपसे expected loss if hedging is not done and how the position will change if the firm takes forward cover. Expected loss निकालना है। एक्सपेक्टेड लॉस कभी भी किस किस के बीच का निकलता है, स्पॉट रेट और एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट। अगर हम येन सोल्ड कर देते किस पर, स्पॉट रेट पे, अगर आज ही येन मिल जाता तो इतना रुपया मिलता, पर तीन महीने बाद हमने फॉरेन फॉरवर्ड कवर नहीं कर रखा है तो इतना रुपया मिलेगा, तो टोटल एक्सपेक्टेड लॉस है 8.38। लेकिन अगर हम फॉरवर्ड कवर कर लेते तो एक्सपेक्टेड लॉस आता 0.54 लैक्स। तो बताइए कि हमने कितना लॉस बचा लिया, 7.84 लैक्स लॉस सेविंग कर लिया। ठीक है, सिंपल ये तो हमने किया हुआ है। आगे आगे क्या मांगा है सुनना ध्यान से बेटे, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। ये बोल रहा है if the spot rate on August 31 2014, अगर स्पॉट रेट ये हो जाता तो क्या आपने फॉरवर्ड कवर करके जस्टिफाई किया? इसका सॉल्यूशन नहीं बना हुआ है, मैं यहीं देख लेता हूँ क्या हो जाता रेट। 66.25 डिवाइडेड बाय 110.85, 0.5976। इसका मतलब वो कहना चाहता सर आपने तो जोश में आके फॉरवर्ड कवर कर लिया जी, और फॉरवर्ड कवर किया, और फॉरवर्ड कवर किस रेट पर किया जरा देखते हैं। हमने फॉरवर्ड कवर कर लिया कि हाँ हमारे पास जो पाउंड आएगा हम कितने में बेच देंगे, 6026 में बेच देंगे, पर रेट किस्मत से अब हमको बेचना ही पड़ेगा उतने में, पर रेट हो गया 5, तो क्या आपने अच्छा किया? अच्छा किया सर, नहीं तो फिर हमको इस रेट पे बेचना पड़ता। यही बात उसने पूछा। तो लिख देना आपके आंसर में, yes forward cover is justified because forward rate is more than actual spot rate as on 31 अगस्त 2014। ठीक है, ये क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था। अब आते हैं पार्ट नंबर 4।
कितना पार्ट हो गया? तीन। अब आते हैं part number four, cover deal. Cover deal क्या होता था, याद करो जल्दी जल्दी। सर कवर डील में होता क्या था, बैंक सामने वाला कस्टमर आया बैंक के पास, बोलता मुझको डॉलर चाहिए, तो क्या बैंक उसी दिन डॉलर दे देती है? नहीं, बैंक उस डील को जो डिलीवरी होती है वो तो बाद में होती है, तो बैंक उस डील को जो बेचा है उसको कहीं से कहीं से कहीं ना कहीं से तो खरीदना पड़ेगा, तो उसको कवर करने के लिए किसी और बैंक से डॉलर खरीद के बेचती है, तो उसे बोला जाता है कवर डील। ठीक, सपोज एक एग्जांपल ले रहा हूँ, ये लो, आप कौन हो? बैंक। आपने सोल्ड कर दिया है हांगकांग डॉलर दस हजार, कितने के हिसाब से? पाँच रुपये पचास पैसे के हिसाब से। हांगकांग डॉलर तो आपके पास है नहीं, तो कहीं और से खरीदना पड़ेगा। आप गए लोकल बैंक, वहाँ हांगकांग डॉलर पूछा तो वहाँ मिला ही नहीं, बोले हमारे यहाँ तो डॉलर मिल जाएगा। हमने कहा हमको डॉलर नहीं चाहिए। हम हांगकांग जाके बोल रहे हैं तो बोलता है हांगकांग डॉलर तो मिलेगा, पर उसके लिए आपको क्या देना पड़ेगा? Dollar. Sir ultimately cross rate ही निकालना है। यस, तो क्या करें? पहला तो आप कहानी घुमा लो इस तरह से, हम खरीदेंगे, हम खरीदेंगे डॉलर कहाँ से? लोकल बैंक से, कितने के हिसाब से? 62। We buy dollar from local bank at 62, और फिर हांगकांग डॉलर खरीदेंगे कितने के हिसाब से? 12.5। तो बस इसके हिसाब से क्रॉस रेट तो हमको कितने का पड़ा? चार रुपये छियानवे पैसे का एक पड़ा हांगकांग डॉलर। या तो ऐसे कर लो या तो क्रॉस रेट कर लो। क्रॉस रेट आता है क्या? यस। मुझे क्या निकालना? मुझे निकालना रुपीस पर हांगकांग डॉलर। रुपीस ऊपर होना चाहिए, रुपीस ऊपर है, हांगकांग डॉलर नीचे होना चाहिए, पर ऊपर है तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब डिवाइड होगा, डिवाइड अपोजिट होता है, क्रॉस रेट आता है आपको। तो ये, ये मतलब हम खरीदेंगे तो हमको कितने का मिलेगा? हमें मिलेगा 4.96 के हिसाब से, हम बेचेंगे 5.50 के हिसाब से, बेच ही दिया है। तो बताओ क्या हमें गेन हो गया? यस। और कितने का गेन हो गया देख लेते हैं। 5.50 माइनस 4.96 इंटू कितना डॉलर? दस हजार, पाँच हजार चार सौ रुपये का प्रॉफिट हो गया, सिंपल। ठीक है सर, आगे चले क्या? Yes, question number six. Question number six अच्छा है, एग्जाम में आया हुआ है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अब फॉरेन एक्सचेंज देखो, foreign exchange dealer of your bank are informed that your bank sold TT on Copenhagen for DK 10 lakh at DK 1 is equal to, ठीक है, आपकी बैंक ने डीके बेचा, डीके के और कितने के हिसाब से 6.5150 के हिसाब से बेच दिया। तो सर जी डीके के खरीदना पड़ेगा, यस। और बोले कवर कहाँ से कर सकते हो, तो बोले या तो आप कवर कर सकते हो लंदन मार्केट से, या कवर किससे कर सकते हो, न्यूयॉर्क मार्केट से। ठीक है, रेट बता दो, लंदन मार्केट का रेट दिया, न्यूयॉर्क मार्केट का रेट दिया, तो इसको मैंने प्रॉपरली लिख लिया। लंदन मार्केट डीके के पर पाउंड और रुपीस पर पाउंड, और यहाँ न्यूयॉर्क में रुपीस पर डॉलर और डीके के पर डॉलर। करें क्या, या तो क्रॉस रेट निकालो या तो घुमा के। क्या करेंगे सोचो बेटे। सबसे पहले सर हम रुपया देके पाउंड खरीदेंगे और फिर पाउंड देकर डीके के खरीदेंगे। तो बैंक पाउंड बेचेगा और बैंक पाउंड खरीदेगा, मतलब एक 74.32 और एक रेट हो गया सर 11.42। फाइनल हम क्रॉस रेट करके निकाल लिए तो 6 पॉइंट रुपीस पर डीके के चाहिए, तो रुपीस 6.5079। अगर हम कहाँ से करते कवर, लंदन से। पर अगर हम न्यूयॉर्क से करते तो सबसे पहले हम क्या खरीदेंगे सर, हम रुपीस देके डॉलर, बैंक डॉलर बेचेगा फिर बैंक डॉलर खरीदेगा, उसके हिसाब से हमको पड़ेगा 6.5102। बोलो कहाँ से कवर करेंगे सर, हम लोग तो यहाँ से कवर करेंगे। बस 6.5079 में खरीदा, 6.5150 में बेच दिया, तो हमको प्रॉफिट कितने का हो गया, 7100 का प्रॉफिट हो गया। बस एक ही क्वेश्चन है कवर्ड इन का, ज़्यादा मुश्किल है नहीं है कवर्ड इन। क्वेश्चन तो एक बुक में बहुत सारे हैं, मैं एक ही करवा रहा हूँ, मुश्किल वाला उठाया हूँ थोड़ा सा। Part number 5, exchange rate determination. तो हमने लोगों ने ये डिस्कस किया था कि यार डॉलर रुपया के बीच का या डॉलर पाउंड का या जो एक्सचेंज रेट है वो क्या डेली बेसिस पे फ्लक्चुएट होता है? यस। तो सर ये फ्लक्चुएट क्यों होता है, किस वजह, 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 और वो वजह कौन कौन से ऐसे फैक्टर, फैक्टर तो बहुत सारे हैं पर बेसिकली मैं तीन फैक्टर की बात करूं। इन तीन फैक्टर की वजह से या तो एक्सचेंज रेट अप होता है, या तो डॉलर का रेट बढ़ता है, या डॉलर का रेट कम होता है। ये तीन फैक्टर, मैं डॉलर बोल रहा हूं मतलब आप करेंसी मान के चलना। पहला factor, exchange rate is determined on the basis of various factor. We will discuss two factor, एक है इंटरेस्ट रेट और एक कौन सा है इन्फ्लेशन रेट। ये पढ़ा था हम लोगों ने। यस, इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट रेट की वजह से अगर डॉलर में फ्लक्चुएट हो रहा तो उसे बो-, हमने बात करेंगे इंटरेस्ट रेट पैरिटी, एक थ्योरम पढ़ेंगे। इन्फ्लेशन की वजह से अगर इफेक्ट पड़ता है तो हम पढ़ेंगे परचेसिंग पावर पैरिटी, और दोनों से इफेक्ट पड़ता तो उसको बोलते हैं इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट, जिसका क्वेश्चन मैंने बुक पे उसमें एक्चुअल क्लास में तो करवाया हूं पर रिवीजन में नहीं करवाऊंगा क्योंकि इसका क्वेश्चन है नहीं हमारे पास। ठीक है, आओ INTEREST RATE, तो क्या डिस्कशन किया था हमने सर? हमने ये डिस्कशन किया था कि जहाँ की, जहाँ ऐसी कंट्री जहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है, बिल्कुल वहाँ की करेंसी फ्यूचर में ज़्यादा स्ट्रांग होती है। That's it sir. वजह, वजह मैं ज़्यादा डिस्कशन नहीं कर सकता। As per IRP, exchange rate between two countries currency depends on rate of interest of their countries. Currency of a country having lower rate of interest will be stronger than currency of a country having, ठीक है ये। और फिर हमने कुछ ये इक्वेशन डिराइव किया, और हमने कैसे किया, हमने कहा मान लो राम के पास एक लाख रुपए हैं और एक लाख रुपए हैं तो अगर वो इंडिया में भी लगा सकता है और यूएस में भी लगा सकता है। इंडिया में कितना इंटरेस्ट मिल रहा है बारह परसेंट और यूएस में कितना मिल रहा है आठ परसेंट। तो बताओ एक साल बाद कितना हो जाएगा, एक लाख इंटू वन पॉइंट वन टू। पर यूएस में सबसे पहले यूएस में पैसे लगाना तो पहले उसको कन्वर्ट तो कराना पड़ेगा सर। तो एक लाख को डिवाइड किससे करोगे आप, स्पॉट रेट से, और फिर उसको इन्वेस्ट कर दोगे वन पॉइंट जीरो एट पे। और जब वो डॉलर आएगा तो उस, जो आएगा उसके लिए फॉरवर्ड कवर भी तो कर लो, मल्टीप्लाई किससे करोगे, फॉरवर्ड। ये दोनों इक्वेट होना चाहिए। parity का मतलब समझ रहे हो, चाहे यहाँ इन्वेस्ट करो चाहे यहाँ इन्वेस्ट करो, दोनों इक्वल होना चाहिए। तो बस मुझे ये रेट पता करना है कि आखिर ऐसा फॉरवर्ड रेट बताओ जिसपे ये दोनों इक्वेट हो जाए। That's it. तो बस मैंने कोशिश किया इस इक्वेशन को ड्राइव, डिराइव करने को, और इक्वेशन ड्राइव हुआ, और डिराइव ये हुआ कि F forward rate, spot rate, rate of interest, rate of interest. बस याद रखना कि अगर ये फॉरवर्ड रेट रुपीस में है तो ऊपर कहाँ का INTEREST RATE आएगा, रुपीस का। ये बात मैंने डिस्कशन कर चुका हूँ पहले भी। इक्वेशन याद रखना, अगर ये डॉलर है तो यहाँ डॉलर आएगा, अगर ये रुपीस है तो यहाँ रुपीस आएगा। ठीक, ओके सर। अब एग्जाम में क्या मांगा है, एग्जाम में एक चीज मिसिंग रहेगी। पहला दो टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं। पहला आ सकता आर्बिट्रेज और दूसरा आ सकता एक चीज मिसिंग होगी, ये दे देगा, ये दे देगा, ये दे देगा, ये निकालो, निकालेंगे, ज्यादा मुश्किल तो है नहीं। चलो अब समझना, pound one is equal to one point five zero two five, UK में बारह परसेंट और यूएस में पंद्रह परसेंट। आपको निकालना थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट, अगर कंपाउंडेड क्वार्टरली है तो कोई बात नहीं, F S one plus R one plus R. अब सुनना ध्यान से, आपको क्या निकालना है, एफ स्पॉट रेट दिया है, यस डॉलर, अगर ये डॉलर है तो ये ऊपर रेट किसका आएगा, डॉलर का, और डॉलर का रेट कितना है, पंद्रह परसेंट। तो तीन महीने का रेट बताओ, कंपाउंडेड क्वार्टरली बोला तो सीधा सीधा पंद्रह इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, Three point seven five divided by hundred plus one, one point zero three seven five, ये हो गया। और यहाँ बारह परसेंट तो तीन महीने का तीन परसेंट, तो ये निकल गया ठीक। किसके हिसाब से निकाल रहे हैं हम? आईआरपी, आईआरपी के हिसाब से। अगर ये कंपाउंडेड एनुअली हो तो कंपाउंडेड मतलब इफेक्टिव बोलते हैं आप इसको, इफेक्टिव भी बोला जाता है। तो सर सिर्फ पावर वाला खेल हो जाएगा, यस। एफ एस मालूम है तो ऊपर डॉलर का rate plus power one by four हो जाएगा, और यहाँ भी पावर वन बाई फोर हो जाएगा, मतलब दो बार स्क्वायर रूट करना पड़ेगा सर, यस, ये तो कर ही लोगे आप, ये आ गए। और अगर कंपाउंडेड कंटिन्यूअसली बोला है तो क्या एक्सपोनेंशियल यूज करोगे? यस, ये एक्सपोनेंशियल आ जाएगा, यहाँ पंद्रह, यहाँ एक्सपोनेंशियल, यहाँ एक्सपोनेंशियल आ जाएगा इस हिसाब से। अच्छा ये तो प्रॉपर्टी आपको आता है, दिस डिवाइडेड बाय दिस, या तो अलग अलग कर लो या इसी को माइनस कर दो, मैंने माइनस कर दिया, और इसका वैल्यू तो आपको यहाँ से निकालना आता ही है। तो बस आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या, आपके लिए इंपॉर्टेंट है इक्वेशन, बस इक्वेशन याद रखना है आपको, ठीक है जी, ओके। तो चलो और देखिए क्या, यस, अब सुनना बेटे, ये, ये वाला एग्जांपल काम का है इसलिए मैंने चुना है इसको। स्पॉट रेट दे रखा है dollar one sixty point two five, India में रेट ऑफ इंटरेस्ट है बारह परसेंट, यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट है दस percent per annum. Calculate six month forward rate, क्या निकाला जा सकता है? Yes, F S one plus R one plus R, S तो मालूम है, एफ निकालना है तो रुपीस है तो ऊपर रुपीस का रेट बारह परसेंट है तो छः महीने का छः परसेंट और यहाँ पाँच परसेंट, तो एफ निकल गया six point eight two three eight, ठीक है, ठीक है सर। अब क्या मांगा, अब समझना, फॉरवर्ड प्रीमियम और डिस्काउंट इन डॉलर क्या हमको निकालना आता है? हाँ सर, प्रीमियम या डिस्काउंट तो हमने पहले भी पढ़ रखा है, कैसे निकालोगे? F R minus S R D, क्योंकि डॉलर का रेट दिया है तो डॉलर में ही निकालना है। F R minus S R divided by S R into hundred per annum, तो वन पॉइंट जीरो, ये तो हमको आता है, ये तो हमको आता है, लेकिन और एक टेक्निक थी, और टेक्निक क्या थी सर? सीधी सी बात है, ये फॉरवर्ड रेट और ये, तो ये टाइम्स में निकल गया ना, कितने गुना ज्यादा है प्रीमियम, प्रीमियम ही तो निकल रहा है। क्या डॉलर प्रीमियम पर है? यस, पर ये टाइम्स में निकला है तो माइनस क्या कर देंगे वन, बाकी तो वो आंसर इतना ही आएगा। सर ये वाला ज़्यादा इजी है, मोर स्टडी मोर कंफ्यूजन। हाँ बिल्कुल आप ऐसा कर सकते हो, पर मैंने कहा प्रीमियम ऐसे भी निकाल सकते हो। और सुनो, 1.06, 1.0, वही तो इक्वेशन ले रहा हूँ, minus one into hundred twelve by six, तो आंसर क्या इतना ही आएगा? यस, आप ऐसे भी कर सकते हो।
ठीक है सर, और देखते हैं। दोस्त तीसरी बात मैंने पूछा था इन रुपीस, रुपीस में निकालना, तो मैंने आपसे ये कहा था अगर रेट डॉलर का दिया और निकालना प्रीमियम रुपीस में तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा, या फिर क्या होगा आपको फॉर्मूला उल्टा करना पड़ेगा। उल्टा कर लिया तो आ गया 1.887। और अल्टरनेटिव आप ऐसे भी कर सकते थे, एफ बाय एस था तो एस बाय एफ कर लो, S by F minus one into hundred, तो आंसर इतना ही आएगा। ठीक है, ठीक है सर, क्वेश्चन बना अच्छा वाला, यस ये वाला क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है बेटे। लिखा the following table show interest rate for US dollar and FF, the spot exchange rate 7.0 per dollar, FF पर डॉलर दे रखा है 7.05, कौन सा रेट है ये spot rate. Complete the missing entries, 3 month, 6 month और 1 ईयर। अब 3 मंथ का क्या मिसिंग है, क्या डॉलर का इंटरेस्ट रेट दिया है, एफएफ का दिया है, एफएफ पर डॉलर फॉरवर्ड डिस्काउंट, ठीक है, एफएफ पर डॉलर निकालना और डिस्काउंट या प्रीमियम निकालना। चलो equation F S one plus R one plus R, ये एफ एफ है तो ऊपर रेट किसका आएगा, ऊपर एफ एफ का ही आना है स्पॉट रेट, तो ऊपर रेट एफ एफ ये है तो 19.5 और 3 मंथ है और कंपाउंडेड लिखा है, एनुअली कंपाउंडेड, तो पावर वन बाय, और सुनो आपके प्रैक्टिस में उन्होंने ना नॉर्मल दे रखा, नॉर्मल मेरे ख्याल से वो सही आंसर नहीं होना चाहिए भाई, कंपाउंडेड एनुअल है तो आपको तो पावर यूज करना पड़ेगा। ठीक, इसके थ्रू आपने आंसर निकाल लिया 7.17। अब क्या इसके, क्या हमारा फॉरवर्ड रेट निकल गया है? यस। क्या हमारा स्पॉट रेट मालूम है? यस। तो डिस्काउंट ऑन एफएफ निकालना, तो डिस्काउंट ऑन एफएफ निकालना, मेरी बात समझना। रेट किसका दिया है, डॉलर का, और डिस्काउंट तो उल्टा फॉर्मूला लगा लेंगे, S R F R F R, तो आंसर कितना आ गया 6.69% डिस्काउंट इन एफएफ। ठीक सर, डिस्काउंट में माइनस का साइन क्यों लगा है बेटे यहाँ, क्योंकि क्वेश्चन में माइनस का साइन है इसी वजह से। अगला 6 मंथ वाला, 6 मंथ वाले में पूछ क्या रहा जरा देख ले एक बार। ये दे दिया सर और ये दे दिया, डिस्काउंट दे दिया, तो डिस्काउंट के हेल्प से हम फॉरवर्ड रेट निकाल सकते हैं आराम से।
Yes, discount on F, S R, F R, F R. अब इसको ना जो डिस्काउंट है वो है पर एनम, तो मैंने उसको सिक्स मंथ में कन्वर्ट कर लिया आधा, ठीक है। इट मीन्स सर कहना क्या चाहते हो, कहना ये चाहता हूँ ये सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट है ना, तो उसका आधा थ्री पॉइंट वन फाइव परसेंट ये कर लिया, ये मालूम ये, तो क्या ये निकाल सकते हो? यस, इक्वेशन तो आपको पता, तो एफ आर ये आ गया सेवन पॉइंट टू एट। अब हमको एफ फॉरवर्ड रेट मालूम है, स्पॉट रेट मालूम है, हमको ये भी मालूम, तो क्या ये निकल जाएगा? यस, बहुत आसानी से निकल जाएगा। बस ये तो सिंपल सिंपल है और कुछ है नहीं, ठीक है। आगे चले, वन ईयर वाला तो वन ईयर वाला कर ही लोगे आपको, आपको ये दिया, ये दिया, ये दिया, बोला ये निकालो तो ये निकाल लिया ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, और डिस्काउंट ऑन एफ एफ तो वैसे भी निकाल लोगे आप डिस्काउंट ऑन एफ एफ, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन था, ज़्यादा कुछ था नहीं इसमें। अब covered interest arbitrage, covered interest arbitrage basically क्या है? बेसिकली आईआरपी के हिसाब से ही सारा जो फॉरवर्ड रेट है ना वो आईआरपी के हिसाब से होना चाहिए। अगर फॉरवर्ड रेट आईआरपी के हिसाब से नहीं है, एक्चुअल फॉरवर्ड रेट और आईआरपी वाला फॉरवर्ड रेट अलग-अलग है। सर कहना क्या चाह रहे हो बेटे? बस मैं कहना ये चाह रहा हूं कि ये जो आप एफ निकालते हो ये आईआरपी के हिसाब से निकालते हो, पर ये वाला एफ जो आप निकालते हो और एक्चुअल फॉरवर्ड रेट अलग हो तो फिर तो आर्बिट्रेज हो जाएगा। ये लिखा if forward rate as per IRP is not equal to actual forward rate then there is a possibility of covered interest arbitrage. Example के रूप में एक डॉलर कितने का है, स्पॉट रेट साठ और यहाँ कितना है sixty two point five zero, six month forward rate. India में रेट है बीस परसेंट, यूएस में आठ परसेंट। आप चाहो तो साठ लाख रुपए बोरो कर सकते हो इंडिया से, या एक लाख डॉलर यूएस से आर्बिट्रेज निकालना है। बिल्कुल ध्यान से मैं इसको बोलते हैं कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज। करना क्या होता है वैसे सुनना, मान लो मैं इंडिया से उधार लूंगा साठ लाख रुपए, उससे डॉलर खरीदूंगा किस रेट से, स्पॉट रेट, और जो डॉलर आएगा उसको यूएस में इन्वेस्ट कर देंगे और यूएस में इंटरेस्ट कमाएंगे। इंटरेस्ट कितना कमाएंगे, आठ परसेंट, और फिर वापस उठाएंगे और फिर फॉरवर्ड रेट पे कन्वर्ट कर देंगे, रुपया आ जाएगा, और फिर हम बैंक को विथ इंटरेस्ट रुपया दे देंगे, और उसके बाद जो बचेगा वो क्या होगा, आर्बिट्रेज गेन। अल्टरनेटिव हम कैसा कर सकते थे, हम यूएस से डॉलर उठाएंगे ब्याज पे, कितने परसेंट ब्याज पे, आठ परसेंट, उसको कन्वर्ट करेंगे साठ रुपए के हिसाब से और फिर उसको इंडिया में लगा देंगे, फिर एक साल बाद जो भी पीरियड उसके बाद वापस उसको विथ इंटरेस्ट कमाई हो जो होगी उसको कन्वर्ट कर देंगे किस रेट पे, फॉरवर्ड रेट से, और फिर डॉलर को विथ इंटरेस्ट पेमेंट करने के बाद अगर कुछ बच जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, आर्बिट्रेज गेन। सवाल ये है, सवाल बस सिंपल सा है, कहीं एक लॉस होगा कहीं एक गेन होगा, हमें रुपया उधार लेना चाहिए कि डॉलर उधार लेना चाहिए, बस इतना ही क्वेश्चन है।
सर इंडिया में तो ज़्यादा इंटरेस्ट है तो वहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए। बेटे इंडिया में ज़्यादा इन्वेस्ट इंटरेस्ट है, नो डाउट, इंडिया में तो ज़्यादा इंटरेस्ट है ना, लेकिन कौन सी करेंसी महँगी हो रही है? सर डॉलर महँगा हो रहा है तो डॉलर में इन्वेस्ट करना चाहिए। मेरी बात समझो बेटे, बताओ इन्वेस्ट कहाँ करें? इंडिया में इंटरेस्ट का रेट ज़्यादा है तो एक दिल करता है कि इंडिया में इन्वेस्ट कीजिए, पर यूएस में डॉलर महँगा हो रहा है तो दिल कर रहा है कि डॉलर में इन्वेस्ट करो, तो बस यही तो पकड़ना है, और ये पकड़ लिया तो हमारा खेल खत्म। चलो देखते हैं, सबसे पहले करना क्या हो, पहले ये लिखोगे forward rate as per IRP is not equal to, ये तो ठीक है, ये एग्जाम्पल यही था आपका। अब सुनना ध्यान से, पहले मैं एक इक्वेशन बनाऊँगा, इसको सॉल्व कैसे करूँगा? IRP equation, F S one plus R one plus R. F मालूम है क्या? यस। एस मालूम है क्या? ऊपर रुपया का रेट आएगा, अच्छा छः महीने हैं शायद, यस सिक्स मंथ है, तो आधा आधा कर दिया। अब ये देखो, इसका मतलब है, इसका मतलब होता है सर डॉलर प्रीमियम पर है, और इसका मतलब इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है। हमें ये देखना है कि ये ज़्यादा आ रहा है कि ये ज़्यादा आ रहा है। अगर ये ज़्यादा है तो हमें डॉलर में इन्वेस्ट करना, अगर ये ज़्यादा तो हमें इंडिया में इन्वेस्ट करना। बस सवाल बस इतना है, इंटरेस्ट रेट डिफरेंस ज़्यादा है कि प्रीमियम इन डॉलर ज़्यादा है? चेक करो, सब प्रीमियम इन डॉलर कम है, इंटरेस्ट रेट तो हमें इंडिया में इंटरेस्ट करना चाहिए क्योंकि ये ज़्यादा है। Since premium in dollar as per I 5.7 more than actual premium in dollar, ठीक है, 4.167, hence borrow from US and invest in India. सीधी सी बात है यार, ये premium in dollar, premium in dollar ये एक्चुअल में है, एक्चुअल में, और ये होना चाहिए, मेरी बात समझना। ये क्या निकाल रहे हो सर? ये premium in dollar as per IRP, IRP के हिसाब से प्रीमियम इतना होना चाहिए डॉलर में, पर एक्चुअल में तो इतना है। इसका मतलब सर हाँ, इधर ज़्यादा बेटे, हाँ मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप ऐसे समझ लो, ज़्यादा simple. Rate of interest India में ज़्यादा है और यहाँ डॉलर प्रीमियम पर है, पर प्रीमियम पर जितना होना चाहिए उससे कम है, तो भैया इंडिया में ही इन्वेस्ट करना पड़ेगा। जो ज़्यादा है, इंटरेस्ट का रेट ज़्यादा है ना इंडिया का, तो इंडिया में इन्वेस्ट कीजिए। और बोरो कहाँ से कीजिए? यहाँ से। कितना? एक लाख डॉलर। इसको कैसे करोगे? Arbitrage process, आज काम क्या करोगे, डॉलर बोरो करोगे कितना, एक लाख, कितने परसेंट के हिसाब से, आठ परसेंट के हिसाब से, कितने मंथ के लिए, छह महीने के लिए। हमने कहा बैंक से छह महीने बाद पैसे वापस ले लेना। एक लाख डॉलर को सेल कर दोगे कितने के हिसाब से, साठ के हिसाब से, तो कितना जाएगा, साठ लाख रुपए। और साठ लाख रुपए को बीस परसेंट के हिसाब से इन्वेस्ट कर दोगे कहाँ, इंडिया में। और एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट भी कर लोगे। फिर से डॉलर हमने यूएस से बोरो किया आठ परसेंट के हिसाब से, हमने कहा बैंक हम एक लाख डॉलर और जो भी इंटरेस्ट है हम देंगे, एक लाख डॉलर आए उसको कन्वर्ट कर दिया साठ के हिसाब से, तो कितना आ गया, साठ लाख रुपए, उसको इंडिया में इन्वेस्ट कर दिया, काम खत्म। और हमने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट भी कर लिया कि हम डॉलर खरीदेंगे कितने के हिसाब से, sixty two point five zero के। ठीक छह महीने बाद साठ लाख और one point one zero interest बीस परसेंट है साल भर का, तो छह महीने का दस परसेंट, तो टोटल हमको कितना मिला, छियासठ लाख रुपए मिल गया। अब हम उसको कन्वर्ट करेंगे कितने के हिसाब से, sixty two point five zero के हिसाब से, तो कितना डॉलर आ गया, एक लाख पाँच हजार छह सौ आ गया। यूएस पहुंचे, हमने कहा वापस कितना करना, बोले एक लाख और चार परसेंट ब्याज, एक लाख चार, तो हमारा आर्बिट्रेज कितना आ गया, सोलह सौ डॉलर आ गया। ठीक, ये क्वेश्चन है बेटे, क्वेश्चन नंबर एट। हम्म, स्पॉट रेट दिया, फॉरवर्ड रेट दिया, बारह परसेंट किसका रेट दिया है ये, रुपया का और यूएस का। चलो करके देखें। I R P equation F S forty eight point eight one nine zero ये, और ऊपर रुपया का rate one point zero six, one point zero four. अब देखो किधर का ज़्यादा है, ओहो ओहो किधर का ज़्यादा, ये क्या है, ये है प्रीमियम इन डॉलर, और ये क्या है, ये एक्चुअल में हुआ और ये होना चाहिए, तो होना चाहिए वन पॉइंट, मतलब इंडिया में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। Actual premium in dollar is less than premium in dollar, actual premium, hence borrow from US और इन्वेस्ट इन इंडिया। भाई इधर का ज़्यादा है ना, रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है इंडिया में, बोरो करेंगे कितना डॉलर, या तो दिया होगा, या तो दिया होगा, या तो आपको एजम्पशन लेना होता, अगर नहीं दिया होता तो मैं एज्यूम कर लेता एक लाख डॉलर। ठीक है, बोरो करेंगे eight three three one two eight percent के हिसाब से, उसको बेच देंगे स्पॉट रेट पर, तो इतना रुपया मिल जाएगा, और इस रुपये को इन्वेस्ट करेंगे छः महीने के लिए और एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे। छः महीने बाद चालीस लाख रुपए को जो इन्वेस्ट किया था ब्याज के सहित हमें मिलेगा forty two lakh forty thousand, और उससे हम डॉलर खरीदेंगे फॉरवर्ड रेट पर, और हमने जो उधार लिया था उसको वापस कर देंगे, तो हमारे को गेन कितना आ जाएगा, इतना आ जाएगा। ठीक है, question number nine, given the following information, exchange rate, ये दिया कैनेडियन डॉलर पर डीएम, ठीक है, डीएम का रेट दिया, ये भी डीएम का रेट दिया, डीएम का रेट, ठीक, चलो करके देखते हैं। एफ एस, एफ कितना है, डीएम दिया ना, ये नहीं डॉलर दिया, कैनेडियन डॉलर, कैनेडियन डॉलर, तो ऊपर डॉलर का रेट आएगा नाइन परसेंट, नाइन परसेंट है, पर कितने महीने का देखना पड़ेगा जी, थ्री मंथ का। चेक करो, nine into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero two two five, one point zero two two five, one point zero, ठीक है, ये कर लिया, ये कर लिया। मुझे बताओ सर बेटे ये क्या निकला सर, ये निकला premium in DM, premium in DM, ठीक। और सर ये क्या निकला सर, ये निकला आपका एक्सचेंज रेट डिफरेंस। रेट कहाँ का ज़्यादा है सर, रेट है डॉलर का ज़्यादा, ठीक, रेट है डॉलर में ज़्यादा, और ये डीएम है, तो चेक करो किधर का ज़्यादा, कौन सा ज़्यादा, ये दिख रहा है एक्चुअल प्रीमियम इन डीएम ज़्यादा है, तो सर फिर तो डीएम में इन्वेस्ट करो, बात खत्म। Actual premium in DM is more than premium in DM as per I, hence invest in DM and borrow from Canadian dollar. जिधर का ज़्यादा उधर देखो, इधर का ज़्यादा ना मतलब premium in DM, DM premium पर है, ठीक है। प्रोसेस तो आपको पता है, कुछ लिखा नहीं है तो क्या एक लाख एज्यूम कर सकता हूँ? Yes, borrow dollar one lakh premium, यहाँ इन्वेस्ट करना तो इधर से बोरो करना पड़ेगा नौ परसेंट के हिसाब से, और उसको एक लाख डॉलर को सेल किया आपने एक लाख डॉलर, तो इतना डीएम आपको मिल गया। इस डीएम को आपने इन्वेस्ट कर दिया और एक, ठीक, और जो डीएम इन्वेस्ट किया था उस पर ब्याज सहित हमको इतना मिलेगा और हमें इतना उसको कन्वर्ट करके इतना कैनेडियन डॉलर आ जाएगा, और एक लाख डॉलर को हमको इससे मल्टीप्लाई इतना चुकाना पड़ेगा, तो हमारा गेन कितना हो गया, इतना हो गया। कुछ बच्चे ट्रायल एंड एरर मेथड से भी करते हैं, ज़बरदस्त टाइम पास। वो पहले रुपया बोरो करके डॉलर में इन्वेस्ट करते, उससे आंसर नहीं आया तो फिर डॉलर बोरो करके रुपया, बेवकूफ़ी वाली बात है। ऐसा करोगे, लेकिन ये कब करोगे, जब दो दो रेट दिया, बिड रेट और आस्क रेट दोनों दिया, तो फिर तो ऑप्शन ही नहीं है, फिर हमें रूट पता नहीं करना है, फिर तो sir trial and error method ही करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल ये, अगर क्वेश्चन ऐसा होता बिड आस्क बिड आस्क, और तो सर फिर कैसे पता करेंगे, फिर बेटा ट्रायल एंड एरर मेथड। तो सबसे इंडिया से बोरो कर लेते, बोरो फ्रॉम इंडिया, एक लाख बोरो किया, एक लाख स्पॉट रेट, मैंने जो एक लाख रुपया बोरो किया तो मुझे डॉलर खरीद, बैंक डॉलर बेचेगा साठ रुपये पचहत्तर पैसे के हिसाब से, इतना डॉलर आ गया, इन्वेस्ट किया और सेल कर। फिर मैंने जो इन्वेस्ट किया है मुझे इंटरेस्ट मिलेगा वन पॉइंट छः महीने का, इतना इंटरेस्ट इतना मिला, और इसको मैंने फॉरवर्ड रेट पे बेच दिया, मतलब बैंक खरीदेगा, और फिर मैंने रिपेमेंट कर दिया तो इतना आ गया चौदह सौ चौबीस रुपये। गेन, अगर गेन आ गया तो अगला लॉस ही आएगा, पर वो भी आप दिखा लेना। इसमें अब की बार हम डॉलर बोरो करेंगे उधर से, डॉलर वन लाख, उसको हमने साठ रुपये पच्चीस पैसे के हिसाब से बैंक हमसे डॉलर खरीद लेगा। फिर ये कर लिया और फिर इस तरह से आपने आंसर आ लिया। लॉस वाला मैं समझा नहीं रहा हूं, बस ये क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी कम है इसमें। हाँ, ये है ट्रायल, पहला बोरो फ्रॉम इंडिया कर लो, फिर बोरो फ्रॉम यूएस कर लो। तो एक तो पढ़ा हमने INTEREST RATE PARITY, और उसमें क्या पढ़ा, COVERED INTEREST ARBITRAGE। एक और टॉपिक है purchasing power parity theorem. Purchasing power parity theorem ये बोलता है सर कि वो किसकी बात करता है, जहां रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा वो करेंसी ज्यादा स्ट्रांग होगी। कौन सा? आईआरपी बोलता है। लेकिन परचेसिंग पावर ये नहीं बोलता, परचेसिंग पावर बोलता है कि जहां का इन्फ्लेशन का रेट कम होगा वो करेंसी ज्यादा स्ट्रांग होगी। और उनका ये कहना है कि एक्सचेंज रेट जो डिपेंड करता है ना, वो एक डॉलर इज इक्वल टू साठ रुपये, वो डिपेंड करता है कमोडिटी पर, कमोडिटी के प्राइस पर। For example absolute form of purchasing power parity, दो फॉर्म है इसका, एब्सोल्यूट है एक रिलेटिव है, या एक्सपेक्टेशन बोलते हैं। As per exchange rate between two country currency depends on demand of goods and services of their country. Demand of goods create demand of currency and currency will appreciate. इनका ये कहना है सर कि जिस देश में गुड्स की डिमांड बढ़ेगी तो गुड्स की डिमांड बढ़ेगी तो लोग गुड्स खरीदेंगे वहां से, और खरीदने के लिए वहां की करेंसी चाहिए, तो करेंसी की भी डिमांड बढ़ेगी और वो करेंसी स्ट्रांग हो जाएगी। ठीक, सपोज एक पेन इंडिया में कितने का है, पाँच सौ रुपए का, और यही पेन यूएस में कितने का है, दस डॉलर का। और एक्चुअल एक्सचेंज तो इस हिसाब से दस डॉलर कितने का होना चाहिए, पाँच सौ रुपए का, दोनों इक्वेट कर लो। और एक डॉलर कितने का होना चाहिए, पचास का। ठीक है, यहाँ तक परचेसिंग पावर PARITY यही बोल रही है कि जब दो समान गुड्स, एक जैसे गुड्स का प्राइस जो है उसी के हिसाब से यहाँ क्या होता है, एक्सचेंज रेट। पर एक्चुअल में एक्सचेंज रेट एक डॉलर चालीस का है तो, तो सीधी सी बात, लोग क्या करेंगे, क्योंकि दस डॉलर का पेन मिल रहा, मिल रहा है मुझे, तो लोग इंडिया के लोग क्या करेंगे, दस डॉलर का पेन खरीदेंगे, चार सौ रुपये खर्च होगा, और उस पेन को इंडिया में बेच देंगे कितने का, पाँच सौ का। तो धीरे धीरे पेन की डिमांड बढ़ेगी, पेन की डिमांड बढ़ेगी तो डॉलर की डिमांड तो ऑटोमेटिक बढ़नी ही है। यही बात मैंने आपको समझाया था।
देखो, in this situation arbitrager buy pen from US कितने हैं? चार सौ रुपए में, और इंडिया में बेच देगा कितने में? पाँच सौ रुपए। गेन कितने का हो जाएगा? सौ। और ये प्रोसेस कंटिन्यू कब तक चलती रहेगी? जब तक डॉलर का रेट कितना आना हो जाए? पचास रुपए। तो डिमांड ऑफ गुड्स बढ़ेगा तो डिमांड ऑफ करेंसी भी बढ़ेगा और करेंसी विल क्या हो जाएगा? Appreciate. Absolute form of is based on law of one price held. दूसरा और है, as per expectation theory, currency of country having lower rate of inflation, जहां रेट ऑफ इन्फ्लेशन कम होगा वहां की करेंसी ज्यादा स्ट्रांग होगी। ये बात हमने आईआरपी क्या बोलता है, जहां रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा, और अपना परचेसिंग पावर parity क्या बोलता है, जहां रेट ऑफ इन्फ्लेशन कम होगा वहां की करेंसी, बस और कुछ नहीं। सपोज इंडिया में एक पेन पाँच सौ का है और यूएस में दस डॉलर का, दस डॉलर पाँच सौ, एक पेन is equal to पाँच सौ। इन्फ्लेशन का रेट मान लो इंडिया में दस परसेंट, यूएस में आठ percent. Calculate price of pen after one year in US, ठीक है, हाँ दस परसेंट से बढ़ा दो वहाँ, सीधी सीधी बात है, तो ये कर काम कर लेते हैं। तो दस percent ten point eight dollar हो जाएगा और यहाँ पाँच सौ पचास तो पाँच सौ पचास और टेन पॉइंट एट से हम एक्सचेंज रेट कितना गया, पचास रुपये तिरानवे पैसे। इक्वेशन जो हमारी थी किसकी, आईआरपी की, वही इक्वेशन, ये इक्वेशन से भी हो सकता है, वही इक्वेशन मैं यहाँ लगा रहा हूँ, बस फॉरवर्ड रेट की जगह मैं क्या लिख रहा हूँ, एस्टिमेटेड स्पॉट रेट। मेरी बात समझो, बस यही चेंज हो रहा है। क्यों चेंज हुआ था? क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट कंफर्म होता, पक्का है कि हमें तीन परसेंट मिलेगा, मैं इन्फ्लेशन का रेट पक्का नहीं होता, एक्सपेक्टेशन होता है, इसी वजह से यहाँ एस्टिमेटेड स्पॉट रेट निकलेगा। तो इसमें करना क्या है, स्पॉट रेट मालूम ही है कितना था, पचास, ये निकालना है, यहाँ का इन्फ्लेशन रेट, यहाँ का इन्फ्ले-, यहाँ इन्फ्लेशन रेट है, है ना, ये इन्फ्लेशन रेट, बस आंसर कितना गया, बस जो आईआरपी है वही परचेसिंग पावर parity है। एक एग्जांपल भी लेते हैं, स्पॉट रेट एक डॉलर साठ, इन्फ्लेशन रेट इंडिया में पंद्रह परसेंट, यूएस में दस परसेंट। एक साल बाद और तीन साल बाद का रेट निकालना, एक साल बाद का, तो ये इक्वेशन है, ये मालूम है साठ रुपये, ये साठ रुपये मैंने यहाँ लिख दिया, ये निकालना है। अब रुपया का रेट पंद्रह परसेंट, यहाँ पंद्रह परसेंट, यहाँ दस परसेंट, एक साल बाद का रेट ये निकल गया। तीन साल बाद का रेट निकालना तो कोई दिक्कत की बात नहीं, बस यहाँ पावर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, बाकी कुछ नहीं। आंसर ये आ जाएगा sixty eight point five nine. इस पे क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूँ, क्वेश्चन आते नहीं है। अब हम आ जाते हैं करेंसी एक्सपोजर पे, वही सबसे इंपॉर्टेंट है। तो अभी तक हमारा आईआरपी हो गया, purchasing power, covered interest, arbitrage कर लिया। अब आ रहे हैं हम लोग जल्दी से करेंसी एक्सपोजर, क्योंकि वही सबसे अच्छा है। ठीक है जी, चलो जी, तो अगले पार्ट पे चल रहा है, this is currency exposures. Currency exposure क्या है? करेंसी एक्सपोजर मीन्स, हाँ जी, करेंसी एक्सपोजर का मतलब जो बेटे आप ट्रांजैक्शन करते हो, या तो फॉरेन से इंपोर्ट करते हो या तो फॉरेन को एक्सपोर्ट करते हो, और जिसका पेबल या रिसीवेबल अभी नहीं है, बाद में पे करना है, और फॉरेन करेंसी में पे करना है या फॉरेन करेंसी रिसीव होने वाली, तो डर तो है, और उस डर को आप बोलते एक्सपोजर, रिस्क। तीन टाइप का था, transaction exposure, economic exposure and accounting exposure. Transaction exposure क्या है? सिंपल सी बात है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करोगे तो वो जो ट्रांजैक्शन करोगे फॉरेन पार्टी से, और फॉरेन पार्टी से जो करोगे फॉरेन करेंसी में करोगे, तो जो डर है और उस डर से बचा जा सकता है। हालांकि वो हेजिंग हम पढ़ेंगे बाद में। इसके अलावा इकोनॉमिक एक्सपोजर का मतलब सुनना ध्यान से, इकोनॉमिक एक्सपोजर का मतलब हमें ना तो डॉलर पेबल है ना तो डॉलर रिसीवेबल है, तो भी हमें रिस्क है, उसको क्या बोला जाता है? Economic exposure. उसके लिए एक एग्जांपल लेके चलेंगे हम प्राइस इलास्टिसिटी का, वो मैं करवाऊंगा। अकाउंटिंग एक्सपोजर क्या होता है? ट्रांसलेशन एक्सपोजर। उसमें होता क्या यार, फॉरेन की कोई ब्रांच है, उसका हम बैलेंस शीट बनाते हैं, तो बैलेंस शीट जो है डॉलर का रुपया में बनाना पड़ता है, रफली बता रहा हूँ जल्दी से। आज डॉलर दस हज़ार वैल्यू थी फिक्स एसेट की पहले कभी, आज या डेटर्स की, डेटर्स की दस हज़ार वैल्यू थी, दस हज़ार डॉलर, उसको कन्वर्ट करोगे पचास के हिसाब से तो ठीक है दस हज़ार इंटू पचास, लेकिन रेट अगर पचास नहीं होता, रेट चालीस हो जाता तो दस हज़ार इंटू चालीस होता। सवाल ये है क्या करेंसी की वजह, करेंसी की वजह से आपके एसेट की वैल्यू कम दिखाई देगी? हाँ, और एसेट की वैल्यू कम दिखाई देगी तो बैलेंस शीट जो है, बैलेंस शीट उस पर भी तो फर्क पड़ेगा, उस पर फर्क पड़ेगा तो शेयर होल्डर को दिक्कत होगी, तो ये सब पढ़ना पड़ेगा। दिस इज अकाउंटिंग एक्सपोजर या ट्रांसलेशन एक्सपोजर बोलते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं ट्रांजैक्शन एक्सपोजर, थ्योरी आ सकता है ट्रांजैक्शन एक्सपोजर। अगर ट्रांजैक्शन एक्सपोजर अराइजेस, कब अराइज होगा? Firm has known amount of foreign currency, known, payable or receivable, the home currency equivalent which is not known. ठीक है, हमें ये तो मालूम है कि फॉरेन करेंसी पे करना रिसीव करना पक्का, लेकिन उसके बराबर डोमेस्टिक करेंसी क्या होगी ये हमको नहीं मालूम। इसी को क्या बोला जाता है? डायरेक्ट एक्सपोजर। और कौन फेस करता है ये रिस्क? वही फर्म जो को फॉरेन करेंसी पेबल है या फॉरेन करेंसी रिसीवेबल है। और इसको हेज करने की बहुत सारी टेक्निक्स हैं, हेज करने की टेक्निक्स हैं, ठीक।
इकोनॉमिक एक्सपोजर क्या होता है? This is an indirect exposure which is faced by all firm. Thus even firm may not have foreign currency payable और रिसीवेबल। फॉरेन करेंसी पेबल भी नहीं है, रिसीवेबल तो भी हम फेस कर सकते हैं। सपोज मैं वो एग्जांपल यहाँ लेते हुए चल रहा हूँ जिसका क्वेश्चन आगे है। कोई इंडियन फर्म में एक्सपोर्ट किया है, इनवॉइस अमाउंट साठ लाख, साठ लाख रुपए का एक्सपोर्ट, इनवॉइस किसमें, रुपीस में, डॉलर में नहीं है। तो हमको कोई डर है कि नहीं? हम तो इंडियन फर्म है, हमको तो कोई डर नहीं है, हमको तो साठ लाख रुपया चाहिए भैया, फॉरेन पार्टी, यूएस पार्टी, आप कन्वर्ट करो, उसका टेंशन ना। क्या ट्रांजैक्शन एक्सपोजर है? नहीं। एक डॉलर कितने का है? साठ रुपए का। तो डॉलर रिक्वायर्ड टू बाय, सामने वाली फर्म जो सामने यूएस पार्टी वो डॉलर देगी, एक डॉलर साठ रुपए का, उस हिसाब से उसको कितना डॉलर लगेगा? एक लाख डॉलर लगना चाहिए, एक लाख डॉलर लगना चाहिए। पर अगर डॉलर का रेट पचास हो जाए, पचास रुपया हो जाए एक डॉलर, तो चालीस हो जाए, ठीक है, फोर्टी कर लेता हूँ, फोर्टी, तो एक लाख पचास हजार डॉलर लगेगा। मुझको कोई रिस्क है कि इंडियन फर्म को नहीं है? ट्रांजैक्शन एक्सपोजर है कि नहीं है, क्योंकि रुपया में इनवॉइसिंग हो रहा है। लेकिन जरा सोचो फॉरेन पार्टी को रिस्क है क्या? यस, जो उसको एक लाख डॉलर देना था अब डेढ़ लाख डॉलर देना, उसका टेंशन। पर क्या उसकी वजह से मुझे टेंशन आ सकता है? हाँ, क्योंकि उसको वो जो गुड्स जो एक लाख डॉलर में पड़ रहा था अब डेढ़ लाख डॉलर में पड़ रहा है, राइट? यस। तो क्या वो आगे से ये नहीं सोचेगा यार ये तो महँगा हो रहा, मैं कहीं और से काम करूं? क्या उसकी वजह से मेरा जो गुड्स का डिमांड है वो कम हो सकता है? यस। मेरा सेल्स कम हो सकता, तो क्या मुझे रिस्क है कि नहीं? है। This is economic exposure. Detail में मैंने क्लास में आपसे डिस्कशन किया। लिखा hence cost of goods will increase, cost बढ़ेगा यूएस इंपोर्टर को, और कितने परसेंट से बढ़ गया? पचास परसेंट से। प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है वन पॉइंट फाइव, प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड कम होगा, वन पॉइंट फाइव पचहत्तर परसेंट से कम हो जाएगा, तो फ-, तो क्या इंडियन फर्म को भी ये रिस्क फेस करेगा? यस। ये एग्जाम्पल ही क्यों लिया सर? एग्जाम्पल तो बहुत सारे हो सकते थे। यस, ये एग्जाम्पल इसलिए लिया क्योंकि सेम एग्जाम्पल आपको आगे मैं करवाऊंगा, एग्जाम में आया हुआ है इसी वजह से। ठीक है सर। तीसरा एक्सपोजर जिसको बोलते हैं हम ट्रांसलेशन एक्सपोजर, कौन फेस करता है? वही फर्म फेस करेगी जिसकी फॉरेन में ब्रांच है या फॉरेन में सब्सिडरी है। This relates to the translation of financial statement. Foreign subsidiary company or foreign branches into the parent's company home currency. Since no cash flow are involved, this exposure is notional exposure. However, in real life, this exposure may affect the price of share. Yes, मैं आपको समझाया कि price of share. तो क्या रिस्क से बचा जा सकता है? यस।
ट्रांसलेशन एक्सपोजर से बचने की जरूरत ही नहीं है। इकोनॉमिक एक्सपोजर से कैसे बच सकते हो, सवाल ही पैदा नहीं होता। ट्रांजैक्शन एक्सपोजर से रिस्क को हेज किया जा सकता है और उसको हेज करने के बहुत सारी टेक्निक्स। इट मीन्स कितने टाइप के एक्सपोजर होते हैं? तीन, ट्रांजैक्शन, इकोनॉमिक एंड ट्रांसलेशन। और हेज किसको कर सकते हैं? ट्रांजैक्शन एक्चुअल में फॉरेन करेंसी पेबल या रिसीवेबल है उसी को तो हेज करोगे सर, और उसको हेज करने की टेक्निक्स। आगे बढ़ते हैं, उसको हेज करने की जो टेक्निक्स होते हैं वो है, एक है इंटरनल हेजिंग और एक है एक्सटर्नल हेजिंग। इंटरनल हेजिंग और एक्सटर्नल हेजिंग। इंटरनल हेजिंग में, इंटरनल हेजिंग में हम, मैं हूं, सामने वाली पार्टी है, मैं और सामने यूएस की पार्टी, हम दोनों आपस में डिस्कशन करके खत्म करेंगे। दिस इज इंटरनल, आपस में बातचीत करके। एक्सटर्नल हेजिंग में होगा क्या, सामने वाली पार्टी से बात बन नहीं रही है तो हम किसी और पर बैंक के पास जाके या स्टॉक एक्सचेंज से फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट वगैरह कर सकते हैं, उसे बोला जाता है एक्सटर्नल हेजिंग, किसी और की हेल्प, थर्ड पार्टी की, और इंटरनल आमने सामने, ये था। तो इंटरनल हेजिंग में leading and lagging, invoicing, netting, outsourcing, ये चार चीज पढ़ना है। एक्सटर्नल हेजिंग में आपके पास आ जाएगा forward contract, money market, currency future, currency option. Sir leading and lagging में क्या होगा? Leading and lagging, lead, lead का मतलब समझ रहे हो? अभी देखो एक बात बताऊं, आपको डॉलर का पेमेंट करना है, मानते हो? यस। मान लो आज रेट है साठ रुपये और आपको ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर में रेट पैंसठ रुपया हो सकता है, हालांकि आपको तीन महीने बाद पेमेंट करना है, पर तीन महीने बाद रेट पैंसठ रुपये हो सकता है, आपको लग रहा है तो भैया अभी पेमेंट करो, सामने वाले से डिस्काउंट भी ले लो। सामने वाले से ये कहो कि तीन महीने बाद जो मैं पेमेंट करने वाला था, तीन महीने बाद ना पेमेंट करके मैं आज ही पेमेंट करने वाला हूँ, अभी ले लीजिए मुझसे पैसे। This is leading. और लैगिंग्स क्या होता है? लैगिंग्स वही है जो अभी देना उसको क्या कर दीजिए, डिले कर दीजिए। आपको मालूम है फ्यूचर में रेट कम हो जाएगा तो डिले कर दीजिए, भले ही भाई इंटरेस्ट ले लो थोड़ा सा, पर थोड़ा सा डिले कर दो। This is laggings, बाकी और कुछ नहीं। सर इसका मतलब ये हुआ, अगर हमको पे करना है तो पे करना तो हम देर से पेमेंट करेंगे। कब? जब फॉरेन करेंसी डेप्रिशिएट होगा। अभी पेमेंट कब करेंगे? जब फॉरेन करेंसी एप्रिशिएट होने वाला, एप्रिशिएट होने बढ़ने वाला तो अभी पेमेंट करो। पर अगर पैसा आने वाला और आपको लग रहा है कि रेट कम होने वाला तो अभी बुला लो। एक्सपोर्ट फॉरेन करेंसी रिसीवेबल है, रिसीवेबल, और आपको लग रहा है फॉरेन करेंसी डेप्रिशिएट होने वाला है तो लीडिंग, और एप्रिशिएट होने वाला है तो लैगिंग्स। ये तो ठीक है यहीं पर, चलो वही करते हैं पहला।
फर्स्ट दिख रहा है आपको leading and laggings. Leading means अभी payment for import and export, laggings का मतलब delay. Lead the payable if foreign currency appreciate. Appreciate foreign currency का रेट बढ़ने और डॉलर का रेट बढ़ने वाला है तो अभी कर दो payment. Lag the payable if foreign currency will depreciate. Lead the receivable if foreign currency will depreciate, मतलब पैसा मिलने वाला है ना और डेप्रिशिएट होने वाला तो अभी बुलवाओ। और बाकी तो ये तो ये हो सकता है आ जाए फ्यूचर में। एक क्वेश्चन है लीडिंग एंड लैगिंग्स का क्वेश्चन है, वो तो हमको करना ही पड़ेगा। ये क्वेश्चन क्वेश्चन इस टाइप का था। लिखा है Indian importer has to settle a bill dollar one lakh thirty five thousand. Sir हमने इंपोर्ट किया, यस, हमको पेमेंट करना है, यस, कितना? डॉलर एक लाख पैंतीस हजार पेमेंट करना है, ठीक है। और जिसको हम पेमेंट करने वाले हैं उसने हमें दो ऑप्शन दिया, या तो अभी पेमेंट करो कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा, अभी पेमेंट करो एक लाख पैंतीस हजार डॉलर प्लस जितने का भी इंटू जितने का भी आएगा, मतलब डॉलर बेचोगे तो अभी forty eight point three six का हमें मिलेगा, बस खत्म करो बात। या तो तीन महीने बाद पेमेंट करना। सर तीन महीने बाद पेमेंट करेंगे, इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा? छः परसेंट। सर एक बात बताऊं, तीन महीने बाद पेमेंट करना, तीन महीने pay after three month with interest छः परसेंट देना पड़ेगा एक्स्ट्रा, ठीक है। तो सर छः परसेंट क्यों होता है? अभी पेमेंट करो बेटे, अभी पेमेंट करो तो अभी पैसा कहाँ है, सीधी सी बात है। क्या बैंक से लेना, लोन लेना पड़ेगा? यस, इंपोर्टर बैंक चार्ज करेगी सोलह परसेंट ऑन ओवरड्राफ्ट। सीधी सी बात है, दोनों ही कैश फ्लो ना याद रखना कि कभी भी कंपैरिजन तभी होगा जब दोनों कैश फ्लो एक टाइम पीरियड का होगा, हमेशा याद रखना। तो चलो करके देखते हैं। सबसे पहले क्या करें, अभी पेमेंट करें। तो अभी पेमेंट करोगे तो एक लाख पैंतीस, अभी पेमेंट पे इमीडिएटली forty eight point three six के हिसाब से एक लाख पैंतीस हजार इंटू फोर्टी एट पॉइंट, इतना रुपया चाहिए, कब चाहिए? आज। तो क्या करोगे? उधार कहाँ से उधार लोगे? इंडिया से उधार लोगे। आप सामने वाले को ब्याज क्यों दे रहे हो? आप इंडिया से उधार ले लो ना यार। इंडिया में कितने के हिसाब से इंटरेस्ट मिल रहा है? सोलह परसेंट के हिसाब से चार्ज किया रहा है, जबकि सामने वाली पार्टी कितने के हिसाब से? सिक्स परसेंट के हिसाब से। लेकिन करेंसी फ्लक्चुएशन भी तो मायने रखता है, ठीक है, देख लेते हैं सर। तो भाई इतना पैसा उधार ले लो रुपया सोलह परसेंट के हिसाब से तीन महीने के लिए, तो सोलह परसेंट तो तीन महीने का कितना आएगा? चार परसेंट, इतना रुपया जाएगा अगर हम अभी पेमेंट कर देते हैं तो। उसकी अपेक्षा सामने वाली पार्टी को विथ इंटरेस्ट पेमेंट कीजिए, कितना? एक लाख पैंतीस हजार प्लस रेट छः परसेंट, तो तीन महीने का डेढ़ परसेंट।
अब इतना डॉलर फ्यूचर में खरीदोगे कितने के हिसाब से, 48.83, तो आपका इतना जा रहा है। बताओ कौन सा अच्छा है सर, यही हमारे लिए ज़्यादा अच्छा होगा। तो क्या आंसर रह जाएगा, pay after 3 month is better. ठीक है, सिंपल क्वेश्चन। और एक क्वेश्चन दिख रहा है आपको, लिखा an Indian exporter is to receive, receive होने वाला है यूरो 2 लैक्स, ठीक है, आने वाला है यूरो। कस्टमर जो है सामने वाला आफ्टर वन, एक महीने बाद आने वाला, ठीक है, कस्टमर जो है सामने वाला बोलते रिक्वेस्ट कर प्लीज इसको 3 महीने कर दीजिए। तो मैं तो कहूँगा यार जो एक महीने बोल रहे थे अब 3 महीने दो, दो महीने का तो मैं इंटरेस्ट ले लूँगा सामने वाले से। Yes, in the Indian exporter is planning to allow 2 month for interest कितना परसेंट, 6%। 1 मंथ का रेट दिया है, 3 मंथ का रेट दिया, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो पैसा आएगा हम जमा करेंगे, और जमा करने का रेट कितना दिया, 14%। कितने मंथ के लिए जमा करोगे, 2 मंथ के लिए। एडवाइस करना है कि 1 मंथ में के लिए बुलवाए कि 3 मंथ के लिए। चलो देखते हैं, एक माह में बुलवाओ, हम सामने वाली पार्टी को नहीं दे रहे हैं, हमने, हम कहेंगे जो भी जैसा भी हो भैया आप अभी पेमेंट करो, एक महीने में पेमेंट करो। अगर एक महीने में पेमेंट होगा जो आएगा कितने के हिसाब से, 56.70 इतना आया, 11,34,000 कितना है, नहीं एक करोड़ तेरह लाख चालीस हज़ार, और उसको 14% के हिसाब से डिपॉजिट कर दीजिए 2 मंथ्स के लिए। 2 मंथ्स समझ में आ रहा ना, यहाँ आ रहा है 1 मंथ, तो यहाँ जमा करोगे 2 मंथ्स के लिए जमा कर देंगे तो इतना पैसा मिलेगा। लेकिन सामने वाली पार्टी से सीधा आप इंटरेस्ट लीजिए 2 महीने का कितना परसेंट, 6% के हिसाब से, तो इतना यूरो आएगा। और इस यूरो को कन्वर्ट किससे, 57.80 के हिसाब से, किधर गया है ये वाला 57.80, तो इतना रुपया आएगा। कौन सा ज़्यादा अच्छा? सर ज़्यादा अच्छा तो दो ये वाला, यस आने वाला है ना, आने वाला मतलब कैश इनफ्लो ज़्यादा होगा, वही हमारे लिए बेटर होगा। ठीक, गुड। तो ये था लीडिंग एंड लैगिंग। इनवॉइसिंग, इनवॉइसिंग होता क्या है, ये भी एक लीडिंग एंड लैगिंग क्या है, ये भी हैज कर रहे हो आप। इनवॉइसिंग भी क्या है, ये भी हैजिंग है। इनवॉइसिंग में होता क्या है, सुनो बेटा, हमने इंपोर्ट किया, इंपोर्ट किया तो हमको देना पड़ेगा एक लाख डॉलर, मन से बोल रहा हूँ एक लाख डॉलर, तो सामने वाले से बोलो ना भैया डॉलर से हमको मतलब नहीं है, हम रुपया में पेमेंट, इनवॉइस जो बिलिंग होगी ना वो रुपया में होगी। 60 लाख रुपए लेना, खत्म बात, आज से 6 महीने बाद आना, 60 लाख रुपए ले जाना, दैट्स इट, टेंशन खत्म। इट मीन्स कोशिश क्या है, कोशिश ये करो कि जो इनवॉइसिंग हो वो हमारी करेंसी में हो, तो हैज हो गए।
In order to hedge transaction exposure, the invoice or bill should be drawn in our currency, home currency. However, this technique will kill currency exposure. Currency exposure खत्म हो जाएगा पर इकोनॉमिक एक्सपोजर खत्म नहीं होगा। मैंने एक, एक एग्जांपल लिया था प्राइस इलास्टिसिटी वाला, ठीक, ओके। ट्रांजैक्शन एक्सपोजर खत्म होगा मतलब। और एक मेथड होता है जिसका नाम होता है नेटिंग, इंटरनल हेजिंग का। सब इनवॉइसिंग पे क्वेश्चन है क्या है, आगे है वो मैं करवा दूंगा। नेटिंग में क्या होता है? नेटिंग में ऐसा होता है, दो लाख डॉलर आने वाला है, एक, चलो ना है ना मेरे पास एग्जाम्पल, सपोज राम को पे करना है एक लाख डॉलर यूएस को, और आने वाला है कितना, सत्तर हजार डॉलर यूएस पार्टी से। चलो एक लाख डॉलर जाने वाला है, सत्तर हजार आने वाला, नेटिंग समझ रहे हो ना, तीस हजार। तो क्या हो रहा है बोले आप बताओ, कैलकुलेट नेट अमाउंट पेबल, जाने वाला एक लाख, आने वाला तीस हजार। अगर आप विदाउट नेटिंग या विथ नेटिंग, चलो देखते हैं। सबसे पहले विदाउट नेटिंग, जो आने वाला एक लाख सत्तर रुपये पच्चीस पैसे के पचहत्तर पैसे के हिसाब से जाएगा, और जो आने वाला है वो सत्तर रुपये पच्चीस बिड आस्क स्प्रेड इतना, जबकि तीस हजार जो जाने वाला है नेटिंग करके सत्तर रुपये पचहत्तर पैसे के हिसाब से इतना। क्या ये डिफरेंस है? यस, थर्टी फाइव थाउजेंड का फायदा हो गया नेटिंग की वजह से। और ये नेटिंग की वजह से फायदा क्या, ये बिड आस्क स्प्रेड दिख रहा होगा। साथ में मालूम है एक लाख आएगा, सत्तर, सॉरी एक लाख जाएगा, सत्तर हजार आएगा, तो ट्रांजेक्शन कॉस्ट भी तो होता है, जबकि सीधा तीस हजार दे दो, ट्रांजेक्शन कॉस्ट भी तो बचेगा आपका। तो नेटिंग भी एक काम है, कर सकते हैं। नेटिंग का मतलब क्या है, अगर कुछ पैसा आने वाला कुछ पैसा जाने वाला है तो उसको नेट कर दो, जैसे नेटिंग। एक है आउटसोर्सिंग या मैचिंग, थ्योरेटिकल है ये आउटसोर्सिंग। आउटसोर्सिंग का मतलब यार अगर हमको, हमको देना है एक लाख डॉलर, तो उस जिस जहां देना है, सपोज यूएस में मुझे पे करना आज से छः महीने बाद एक लाख डॉलर, तो कोशिश ये करो कि वहां से कुछ ऐसा करो कि वो रिसीवेबल हो जाए एक लाख डॉलर। मतलब सर नेटिंग ही है, बस मैं उसको मैच करवाने के लिए जबरदस्ती ट्रांजेक्शन कर रहा हूं, इसलिए कर रहा हूं कि it means जहां पेबल है वहां रिसीवेबल खड़ा करने की कोशिश कर रहा हूं, समझने की। अब इसको बहुत ज्यादा तो समझा नहीं सकता, ये एग्जाम्पल के थ्रू हो जाएगा। एक्सपोर्ट किया एक लाख डॉलर है, तो वहीं से हम क्या कर ले, रॉ मटेरियल इंपोर्ट करें तो हमारा जाएगा कितना, एक लाख डॉलर। सर अब अजीब सी बात नहीं कर रहे बेटे, बहुत सारे डाउट्स आ सकते हैं, उसके लिए क्लास देखो भाई, वहाँ मैंने चर्चा किया।
लिखा if we are exporting to US we have dollar receivable, तो हमको डर है जो मिलने वाला कहीं उसका रेट कम ना हो जाए, तो इसको हैच करने के लिए हम आउटसोर्सिंग कर देंगे रॉ मटेरियल फ्रॉम यूएस। इसकी वजह से डॉलर पेबल और ये न्यूट्रल है अगेंस्ट डॉलर रिसीवेबल, ठीक है। If it is not possible to import US, it may borrow dollar from US and create dollar payable. कुछ सिंपल है, क्वेश्चन नहीं आते इससे। अब आते एक्सटर्नल हेजिंग। इंटरनल हेजिंग तो हो गया, इंटरनल हेजिंग में मैंने सुनो क्या क्या करवाया आपको। लीडिंग लैगिंग के तो क्वेश्चन भी है, उसके अलावा इनवॉइसिंग करवाए उसके क्वेश्चन नहीं है, है एक आध है वो आगे मिलेगा। उसके बाद नेटिंग के क्वेश्चन नहीं है, है एक क्वेश्चन है वो भी आगे मिलेगा, और मैचिंग के तो क्वेश्चन नहीं। अब आते हैं कौन सी हेजिंग, एक्सटर्नल हेजिंग में एक फॉरवर्ड कवर है जो कि हम कर चुके हैं, वो आगे भी मिलेगा। दूसरा money market cover. Money market cover क्या होता था, याद करवा रहा हूं याद। MONEY MARKET COVER में क्या होता था, हमको डॉलर जमा देना है सपोज यूएस में एक लाख डॉलर तो देना है, तो एक काम करते हैं वहाँ की बैंक में, मीन्स मेरा क्या है लायबिलिटी है, तो मैं एसेट क्रिएट करूँगा। इट मीन्स वहाँ की बैंक में कुछ डॉलर आज ही जमा कर दूँगा ताकि तीन महीने बाद वापस वो एक लाख हो जाए और वहाँ की बैंक वाला उस पार्टी को दे देगा, मेरा टेंशन खत्म। इट मीन्स सर डॉलर आज ही खरीदोगे, यस, और आज ही खरीद के जमा कर दोगे, यस, बैंक में जमा करूँगा और बैंक वाला सामने वाले को दे देगा तीन महीने बाद, और डॉलर मुझे एक लाख जमा नहीं करना पड़ेगा, उससे कम, क्योंकि ब्याज भी तो मिलेगा। This is money market cover. Money market का मतलब अगर मुझे देना है, मेरी लायबिलिटी है, तो मैं क्या करूँगा, मनी मार्केट में कुछ शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर दूँगा आज ही यूएस में, ताकि एसेट क्रिएट करूँगा, खत्म हो जाए। दूसरा, अगर मुझे आने वाला है एक लाख डॉलर आने वाला है आज से तीन माह, तो मैं लायबिलिटी क्रिएट करूँगा। सर लायबिलिटी कैसे, एसेट आने वाला मतलब एसेट है, लायबिलिटी कैसे क्रिएट करोगे, मैं वहाँ से उधार ले लूँगा, मनी मार्केट का वहाँ से उधार ले लूँगा और तीन महीने बाद, और कितना एक लाख से कम, हाँ उधार लूँगा एक लाख से कम, ताकि तीन महीने बाद सामने वाली पार्टी मुझे ना दे, सामने वाले को दे दे, बैंक को दे दे एक लाख डॉलर, बात खत्म। This is money. Sir इसका मतलब अगर लायबिलिटी है तो एसेट लायबिलिटी है, देना है तो वहीं जमा कर दूँगा, अगर लेना है तो आज ही उधार ले लूँगा, ठीक। चलो देखते हैं, देखते क्या सीधा क्वेश्चन ही उठाया। लिखा एन इंडियन इंपोर्टर, इंपोर्टर मतलब पे करना है, एक लाख तीन हज़ार डॉलर पे करना है मुझे। कहाँ पे करना है? यूएस में। तो पे करना है मतलब मेरी क्या है, लायबिलिटी है। लायबिलिटी है तो यहाँ क्या है, मैं आज ही जमा कर दूंगा बैंक में। और बैंक में जमा करने का रेट, यूएस में जमा करना का रेट कितना है, सिक्स परसेंट। पर कितने माह के लिए जमा करना है मुझे, कितने माह के लिए जमा करना रेट के छः महीने के लिए, मतलब तीन परसेंट पे जमा करूँगा। तो इतना जमा कर दूं कि तीन महीने बाद एक लाख तीन हज़ार डॉलर। आज मैं यूएस में कितना डॉलर जमा करूं कि तीन महीने बाद एक लाख तीन हज़ार डॉलर हो जाए, तो कैसे निकालोगे? पहला क्या है, फॉरवर्ड कवर। फॉरवर्ड कवर में तो कुछ है नहीं, कंपैरिजन के लिए तो बोलेगा वो, पूछ रहा फॉरवर्ड कवर अच्छा है मनी मार्केट हेज अच्छा है। फॉरवर्ड कवर एक लाख तीन हज़ार इंटू फोर्टी सिक्स नहीं फोर्टी एट पॉइंट एट जीरो, तो इतना पेमेंट आ रहा है फॉरवर्ड कवर में। पर अगर मैं MONEY MARKET COVER में जाता हूं तो मुझे आज calculation of amount to be invested in US money market for six month, so that amount including interest after six month should be one. कितना जमा करे कि छः महीने बाद एक लाख तीन हज़ार डॉलर हो जाए। एक लाख तीन हज़ार डिवाइडेड बाय छः परसेंट है डिपॉजिट का रेट, तो छः महीने का कितना हुआ, तीन परसेंट, एक लाख डॉलर। तो सर जी आज मुझे कितना जमा करना पड़ेगा? मुझे जमा करना पड़ेगा एक लाख डॉलर। आज कितने के हिसाब से मिल जाएगा मुझे? 46। तो मुझे आज कितना रुपए मिलेगा, लगेगा 46 लाख। तो 46 लाख आएगा कहाँ से? हम इंडिया से उधार लेंगे, कितने परसेंट के हिसाब से? 15, मतलब साढ़े सात परसेंट के हिसाब से उधार हो जाएगा। 46 लाख पंद्रह परसेंट के हिसाब, तो one point zero seven five check कर लेते हैं कितना हो रहा है। तो ये आ गया बेटे forty nine lakh forty five thousand. क्या ज़्यादा अच्छा sir? MONEY MARKET COVER is better. Yes, MONEY MARKET COVER is better, क्योंकि यहाँ से कैश, ये पैसा कब जा रहा है? ये छः महीने बाद। ये पैसा कब जाने वाला है? ये भी छः महीने बाद। सिंपल से हेजिंग हो गई है कि यस। तो क्या ज़्यादा अच्छा है हमारे लिए? MONEY MARKET COVER is better. एक एक्सपोर्टर वाला कर लीजिए क्वेश्चन। चलो पढ़ते हैं क्या। इंडियन एक्सपोर्टर, एक्सपोर्टर है तो मतलब आने वाला है हमारे पास, कितना आने वाला? Sixty one dollar sixty one five hundred आने वाला है, डॉलर सिक्सटी वन फाइव हंड्रेड आने वाला है। पहला फॉरवर्ड कवर, फॉरवर्ड कवर मतलब इस पे कन्वर्ट करो, इस स्पॉट पे क्यों यार, फॉरवर्ड 46.45 इतना पैसा आएगा। दूसरा, अब भाई आने वाला है ना तो आज ही ले आओ, और इतना ले आओ, उधार ले लो, कहाँ से? यूएस से उधार ले लीजिए, और इतना लीजिए कि आज से छः महीने बाद जब सामने वाला जिसको उससे मैंने उधार लिया है विथ इंटरेस्ट sixty one five hundred हो जाए, एक्सपोर्ट किया ठीक, तो ठीक है सर, बोरो कर लेंगे। सिक्सटी वन फाइव हंड्रेड बोरो का रेट कितना बोरो करेंगे, रेट कितना है वहाँ का, पाँच परसेंट, छः महीने का ढाई परसेंट, तो हम साठ हज़ार डॉलर बोरो कर लेंगे आज ही बैंक से। और बैंक वाले को मैं पे नहीं करूंगा, जिससे को मैंने एक्सपोर्ट किया है ना, जिससे आने वाला वो आएगा नहीं, वो वहीं की वहीं पेमेंट हो जाएगा। साठ हज़ार डॉलर, और साठ हज़ार डॉलर को हम क्या करेंगे, बेच देंगे आज ही forty five point two zero के हिसाब से, तो इतना रुपया मिलेगा। अब इतना रुपया को बैंक में इन्वेस्ट करेंगे छः परसेंट के हिसाब से, तो इतना रुपया मिलेगा। क्या ज़्यादा अच्छा है सर, मनी मार्केट, इसमें भी money market is cover is better, बिल्कुल सही। ठीक, तो अगर मनी मार्केट की मैं बात करूं तो मनी मार्केट में कुछ है नहीं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट में बस ध्यान रखना। इसमें ना बच्चे कंफ्यूजन कहाँ हो जाते हैं, कंफ्यूजन कंफ्यूज यहाँ हो जाते कि उनको ये समझ में नहीं आता कि इन्वेस्ट करना कि बोरो करना। मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर लायबिलिटी अगर देना है तो एसेट क्रिएट करो। एसेट कैसे क्रिएट होगा, वहाँ जमा कर दो। अगर लेना है तो लायबिलिटी क्रिएट कर दो, एसेट है तो लायबिलिटी, अपोजिट काटना ही तो है। एक क्वेश्चन और है, एक्सपोर्ट, ये अच्छा क्वेश्चन है, ये मेरा पसंदीदा question. An exporter is UK based company, invoice amount dollar three lakh fifty thousand. ठीक है, यूके बेस्ड करने, exporter is UK based company, अच्छा यूके यूएस एक्सपोर्ट किया है, आने वाला है डॉलर थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। क्रेडिट पीरियड थ्री मंथ है, एक्सचेंज रेट दिया लंदन का, ठीक है, थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट है, पहले फॉरवर्ड कवर कर ले, जो आने वाला है डॉलर उसको कन्वर्ट करेंगे, मतलब बैंक क्या करेगा सर, बैंक डॉलर खरीदेगा, पर रेट किसका दिया, रेट दिया पाउंड का, बैंक पाउंड बेचेगा one point five nine zero five. बच्चे जल्दबाजी में गलती कर देते हैं, मतलब यहाँ तो स्पॉट नहीं, हमको फॉरवर्ड रेट ये वाला लेना पड़ेगा। अब डिवाइड की मल्टीप्लाई, करेंसी कौन सी, डॉलर, रेट किसका दिया पाउंड का, तो डिवाइड, आंसर है ये, अगर आप फॉरवर्ड कवर करते हो तो। पर अगर आप मनी मार्केट में जाते हो तो सबसे पहले क्या करना, आने वाला है तो क्या यहीं की बैंक से हम उधार ले लें, यस आज ही उधार ले लें। यहाँ की बैंक का मतलब यूएस की बैंक, यूएस की बैंक का मतलब नौ परसेंट, नौ का तीन महीने का कितना जाएगा साढ़े चार परसेंट, नहीं छः महीने का साढ़े चार, ये इतना डॉलर उधार लेना पड़ेगा। जो डॉलर उधार लेकर आया आज हम उसको इस रेट पे कन्वर्ट कर लेंगे तो इतना पाउंड आ जाएगा, और पाउंड को हम पाँच परसेंट के हिसाब से तीन महीने के लिए तो इतना पाउंड मिलेगा। बताओ दोनों में से कौन सा ज़्यादा अच्छा है sir, money market cover is better, बिल्कुल सर। तो ये था मनी मार्केट कवर। अच्छा है भाई, इसकी मनी मार्केट कवर करके जाना है आपको किसी भी हालत में।
ठीक है सर, आगे चले सर। यस, तो एक्सटर्नल हेजिंग हो रही है। एक्सटर्नल हेजिंग में एक तो हमने क्या किया, फॉरवर्ड कवर किया, वो पहले ही कर चुके हैं। और क्या किया इसके अलावा, और सर MONEY MARKET COVER किया, गुड। अब आ जाते हैं हम CURRENCY FUTURE। CURRENCY FUTURE क्या है, आपको किस बात का, अगर मैं कहता हूँ मुझे डॉलर पे करना आज से तीन महीने बाद, किस बात का डर है सर? इस बात का डर है कहीं डॉलर का रेट बढ़ ना जाए। ठीक है ना, तो बढ़ जाने दो, चलो स्टॉक एक्सचेंज चलते और वहाँ बैटिंग करते हैं। और बैटिंग किस बात की करते हैं? बैटिंग हम ये कर रहे हैं कि कहीं डॉलर का रेट बढ़ा, चलो हम शर्त लगा रहे हैं कि डॉलर का रेट बढ़ेगा, बढ़ जाने दो। अगर डॉलर का रेट पच-, साठ रुपये से बढ़ेगा, हमारा ये कहना, अगर सिक्सटी टू हो गया तो नो डाउट मुझे दो रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, पर मैंने बैटिंग कर रखा ना कि डॉलर तो दो रुपये उधर से स्टॉक एक्सचेंज से मिल भी तो जाएगा। यही तो होता था future contract, future currency future मतलब बस इतना है, जिस बात का डर है उसी पे बैटिंग कर लेते हैं। अगर मैंने एक्सपोर्ट किया है तो डॉलर आने वाला है, मुझे किस बात का डर है कहीं डॉलर का रेट कम ना हो जाए, चलो बैटिंग कर लेते स्टॉक एक्सचेंज कि डॉलर का रेट कम हो जाएगा। अगर डॉलर का रेट कम हुआ, हो जाने दो, उधर से तो जीत जाओगे ना, वो तो पैसा मिल जाएगा। बस यही था CURRENCY FUTURE। सीधा क्वेश्चन पे, X Y Z an export oriented business house based on Mumbai. The company invoices in customer currency. ठीक है, मिलने वाला है हमको डॉलर वन लाख, आने वाला है, आने वाला है डॉलर एक लाख। ठीक है, और कब आने वाला है? सितंबर वन टू थाउजेंड नाइन को आने वाला है। कुछ मार्केट इंफॉर्मेशन दे रखा है एक जून को, स्पॉट वन मंथ थ्री मंथ। जून है तो सितंबर तो हमारे लिए वन मंथ वाला तो काम का है ही नहीं है भाई, वन मंथ वाला दिया ही क्यों है? जून वाले से तो हमको मतलब नहीं, हमको कब से मतलब है? सितंबर वाले से मतलब है। इट मीन्स हमारे काम का क्या है? थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट। पर सुनो बेटे सुनो, रेट रुपया का दिया है, याद रखना रेट रुपया का दिया है, मैं फिर से बोल रहा हूँ रेट रुपया का दिया है, इस पे फोकस करना, ठीक। मार्जिन जून वाला काम का है नहीं भाई, जून वाले से मतलब ही नहीं है हमें, तो कौन से वाले से मतलब, हमें सितंबर वाले से मतलब है। एक सितंबर को स्पॉट रेट ये हो गया, CURRENCY FUTURE का रेट ये हो गया, comment on the following method, ठीक है। कौन कौन सा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन रिवीजन करना है, ऐसे नहीं करना, बना के करना प्लीज। आपको जो रेगुलर क्लास है, व्यूज का तो टेंशन है नहीं, मेरी एक बात बताओ, ठीक है, रिवीजन कर रहे हो बहुत अच्छी बात है। मैंने ऐसा तो नहीं कहा कि व्यूज मैंने आपको कम दिए हैं, और अगर आपको व्यूज चाहिए तो और लीजिए, और भी व्यूज चाहिए और मिल जाएंगे, पर प्लीज इस क्वेश्चन को ओरिजिनल क्लास से देख कर जाना। अभी तो यहाँ रिवीजन कर लेते हैं।
मतलब फॉरवर्ड कवर, चलो फॉरवर्ड कवर कर लेते हैं पहले। फॉरवर्ड कवर मतलब ये वाला, इससे कन्वर्ट करेंगे। रेट किसका दिया है, रुपीस का, करेंसी कौन सी है, डॉलर, तो क्या होगा डिवाइड, किधर गया भाई ये, ये दिख रहा फॉरवर्ड कवर एक लाख डिवाइड हो जाएगा तो इतना आ गया। दूसरा CURRENCY FUTURE, ये इंपॉर्टेंट है, बस अब, अब सुनते जाना मेरी बात। ये क्या है सर कॉन्ट्रैक्ट, ये सब समझा रहा हूँ। पहले ये बताओ कि आप लॉन्ग पोजीशन लेना चाहते हो कि शॉर्ट पोजीशन। सबसे पहले ये चेक करो आपको क्या आने वाला है। सर डॉलर आने वाला है, किस बात का डर है? डॉलर के गिरने का। पर रेट किसका दिया है? रेट रुपीस के, तो रुपीस के बढ़ने का मतलब कौन सा? अगर गिरने के लिए तो शॉर्ट पोजीशन, बढ़ने के लिए तो लॉन्ग पोजीशन। इंपॉर्टेंट है रेट किसका दिया, रेट रुपी का दिया तो आपको लॉन्ग पोजीशन लेना पड़ेगा। डॉलर के गिरने का डर मतलब रुपया के बढ़ने का डर। तो since dollar receivable we afraid of dollar falling, but base currency is rupees, hence afraid of rupees rising, we should take long position of rupees, that is upside betting कर रहे हैं। यहां तक फाइनल हो गया। अब सवाल ये है कि कॉन्ट्रैक्ट साइज किसमें दिया है, रुपीस में। तो मुझे कॉन्ट्रैक्ट साइज में मैं उसको मैं डॉलर में कन्वर्ट कभी भी नहीं करूंगा। मैं क्या करूंगा, एक लाख जो एक्सपोजर है ना उसको मैं रुपीस में कन्वर्ट करूंगा। तो एक लाख डिवाइडेड बाय दिस, तो ये रुपीस में कन्वर्ट है। इतने रुपए का एक्सपोजर है और जबकि कॉन्ट्रैक्ट साइज है फोर लाख, तो डिवाइड करते तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकल जाएगा। तो कितने कॉन्ट्रैक्ट आए, दस कॉन्ट्रैक्ट आए। और दस कॉन्ट्रैक्ट पे मुझे, मैंने क्या किया, लॉन्ग पोजीशन लिया दस कॉन्ट्रैक्ट पे, एक रुपए इज इक्वल टू इस पे बैटिंग किया कि इससे क्या होगा, बढ़ेगा। ठीक है, यहाँ तक। सेटलमेंट डेट और मार्जिन भी जमा करना पड़ेगा। मार्जिन कितना है, इनिशियल मार्जिन पंद्रह हजार रुपये, पंद्रह हजार रुपये दस कॉन्ट्रैक्ट मतलब मुझे एक लाख पचास हजार रुपये कब जमा करना, मार्जिन आज जमा करना पड़ा। उस पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट देखना पड़ेगा आपको। ठीक है, सेटलमेंट डेट को क्या हो, on settlement date future price देखो बेटे अच्छे से है, स्पॉट ये हमारे काम का नहीं, CURRENCY FUTURE zero point zero two one three four हो गया। मैंने कहा था point zero two one one eight से ऊपर जाएगा और वाप-, वाकई ऊपर गया और कितना हो गया zero point zero two one three four. क्या मैं जीत गया? यस। तो दिस माइनस दिस मैं जीता। ये किस पे है सर? ये है एक रुपए पर, इतना डॉलर जीता। तो four lakh seventy two thousand into दस, तो टोटल डॉलर कितना जीता, seven fifty five point two zero dollar में जीत गया। तो क्या मुझे वेरिएशन मार्जिन भी मिलेगा? यस। कितना मिलेगा, कहाँ गया वेरिएशन मार्जिन भी मिलेगा। एक लाख डॉलर तो उधर से आ रहा है, एक्सपोर्ट किया था और स्टॉक एक्सचेंज से जीतकर dollar seven fifty five point two zero, इसको कन्वर्ट किस पे करूंगा, स्पॉट रेट। कौन सा वाला स्पॉट रेट, ये वाला zero point zero two one three three, इतना आ गया। पर एक दिक्कत है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट एक लाख पचास हज़ार, वो दिस वेरिएशन मार्जिन का अमाउंट है, पर वो जमा किया था ना, उस पर आठ परसेंट तीन महीने का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी आपको लेना पड़ेगा, तो वो माइनस करने के बाद नेट मेरे पास इतना बचा, ठीक है। ओके सर, अगर हम हेजिंग ही नहीं करते तो, अगर हम हेजिंग ही नहीं करते तो दिस डिवाइडेड बाय ये वाला जो भी रेट है उससे तो ये आ जाता। बताइए कौन सा एडवांटेज है, तो CURRENCY FUTURE इज मोस्ट, तीन तो उसने पूछा था। तो CURRENCY FUTURE में बेसिकली बात क्या है, बस बात इतनी सी है, जिस बात का डर है उस बात, उस चीज के लिए बैटिंग करो। एक क्वेश्चन और देखते क्या है। देखो, Nitrogen Limited, a UK company, is in process of negotiating an order amounting to 4 euro million, euro 4 million sorry, ठीक है। UK company is processing negotiate, ठीक है। A large German retailer 6 month credit, it's successful. This will be the first time Nitrogen Limited exported goods into the highly competitive German market. The following three alternative. ऐसा है कि आने वाला है, क्या आने वाला है, यूरो 4 मिलियन, और कहाँ की कंपनी है, यूके, ठीक है। तो ये क्या चाहते हैं, पहला बात तो ये कहते हैं कि इनवॉइस जो है ना वो यूरो की जगह किस में कर दिया जाए, पाउंड में। Invoice the German firm in sterling using the current exchange rate to calculate the invoice amount. Tension खत्म। अगर हम इनवॉइसिंग ही पाउंड में कर दें, हम यूके के रहने वाले, पाउंड में इनवॉइसिंग, तो फिर तो दिक्कत नहीं है, हमें तो 3 महीने बाद, 6 महीने बाद, 6 महीने बाद पाउंड ही तो देना पड़ेगा। और बोले किसको यूज करना, करंट एक्सचेंज रेट को यूज कर लीजिएगा। अल्टरनेटिव है कि इनवॉइस आप यूरो में ही कीजिए, लेकिन आप फॉरवर्ड कवर कर लीजिए, ठीक। तीसरा है इनवॉइस आप यूरो में ही कीजिए, पर आप क्या कर लीजिए, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए, ठीक है। ये भी स्पॉट रेट 1.1750, 1.7770, 6 मंथ फॉरवर्ड प्रीमियम है 0.6, 0.5, मतलब फॉरवर्ड रेट निकालने के काम आएगा। CURRENCY FUTURE का रेट दे रखा है 1.1760, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट साइज दे रखा है, स्पॉट रेट एंड 6 मंथ। सुनो, यही स्पॉट रेट है और यही स्टॉक एक्सचेंज का फ्यूचर रेट भी है, ठीक है। आपको निकालना calculate the nearest pound the receipt of Nitrogen Limited under each of the three proposal, और कौन सा ज्यादा अच्छा है। तो सबसे पहले किस इनवॉइसिंग, इनवॉइसिंग करना करंट एक्सचेंज रेट। अब सुनो ध्यान से, आने वाला है यूरो, यूरो आने वाला है, रेट किसका दिया है जी, रेट पाउंड का दिया। अब, अब ध्यान से समझना, यूरो आने वाला है तो बैंक यूरो खरीदेगा, पर रेट पाउंड का तो बैंक पाउंड बेचेगा, तो बेचने का रेट ये वाला हो गया। तो कभी भी आप इससे कन्वर्ट करोगे 1.770 वही किया होगा, 40 लाख डिवाइडेड बाय, तो इतना आप इनवॉइसिंग, इतने पाउंड का इनवॉइसिंग कीजिए, बात खत्म। और ये पाउंड आपको कब मिलेगा? ये पाउंड आपको 6 महीने बाद मिले, 3 महीने बाद मिले, आपको कोई डर नहीं, क्योंकि आपके यहाँ की करेंसी कौन सी है, पाउंड सी है, और पाउंड सी मिल रहा है तो टेंशन खत्म। This is invoicing. दूसरा क्या कर लो, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के लिए मुझे रेट चाहिए, रेट तो रेट सर ये तो दिया है पिट्टे, अब ये दिक्कत है, प्लस होगा कि माइनस, ये तो swap points sir descending orders में दिया है तो माइनस होगा एग्जैक्टली, पर प्रीमियम लिखा है तो जहाँ भी प्रीमियम लिखा है वहाँ प्लस होना चाहिए। अब अलग-अलग ओपिनियन है लोगों की, कुछ लोगों का कहना अगर प्रीमियम लिखा है तो ये असेंडिंग डिसेंडिंग छोड़ो ना, या प्रीमियम मतलब प्लस। अब कुछ लोगों का सोचना है प्रीमियम या डिस्काउंट से हमको देखना नहीं, हमें देखना असेंडिंग या डिसेंडिंग। आपके प्रैक्टिस मैनुअल ने दोनों ही कर रखा, तो चिंता मत करो। आप ये भी देख लो, प्रीमियम पर अगर आपका फोकस नहीं हो रहा है, डिसेंडिंग ऑर्डर में है, तो सीधा माइनस कर दीजिए, और मैंने वैसे ही किया, सीधा माइनस कर दीजिए। गलती ये हो गई कि यहाँ 55 माइनस होना चाहिए था, ओहो कैलकुलेशन मिस्टेक है बेटे। One point one seven seven zero minus point double zero five zero five five one five zero, तो ये आ गया pound three four one four four two five point nine four. Check कर लीजिएगा, ठीक है। तो पहला और दूसरे में तो कोई दिक्कत नहीं थी। पहला कौन सा था इनवॉइसिंग, दूसरा कौन सा था फॉरवर्ड, तीसरा है CURRENCY FUTURE। बस इस पे फोकस करना। पहले ये डिसाइड कर लेते हैं कि लॉन्ग पोजीशन की शॉर्ट। आने वाला क्या है, यूरो। किस बात का डर है, यूरो के गिरने का, पर रेट किसका, pound, pound long position. We afraid of euro falling but base currency is pound, means pound rising, pound के बढ़ने का, यूरो के गिरने का, पाउंड के बढ़ने। तो हम कौन सा पोजीशन लेंगे, long position. 1 euro is equal to one point one seven six zero. ये कहाँ दिया भाई, 1.1760, ये दिया।
ठीक है, यहाँ तक आगे चले। ओके सर, अब कॉन्ट्रैक्ट से तो पहले इसको कन्वर्ट कर ले, 4 lakh divided by this, 4 lakh divided by this, तो ये आ गया, दिस डिवाइडेड बाय दिस, तो 54.42 कॉन्ट्रैक्ट आया। अब कुछ बच्चे क्या करते हैं, 0.42 के लिए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, क्यों भाई आप कौन सा एक्चुअल में कर रहे हो, 0.42 के लिए ना फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते, वो ऑप्शन है CRENCY OPTION, CRENCY OPTION पे मत जाना, ये CRENCY FUTURE। अगर 54.42 कॉन्ट्रैक्ट आया तो 54 कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे, अगर पॉइंट फाइव राउंड ऑफ कर लीजिए, राउंड ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में बैटिंग कर रहे हो आप, एक्चुअल में कुछ नहीं कर रहे हो। जबकि CRENCY OPTION में ऐसा नहीं होता, उसमें बचे हुए रिमेनिंग जो फ्रैक्शन आता है ना उसके लिए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, दोनों में अंतर है। ठीक है, 54 कॉन्ट्रैक्ट कौन सा पोजीशन लिया आपने सर? लॉन्ग लिया, बिल्कुल। चलो देखते हैं अब CRENCY FUTURE rate कितना हो गया, pound one is equal to one point one seven, check करो ये हो गया 1.1785, ये रेट हो गया। और आपने कहा था सेवन सिक्स से इससे बढ़ेगा, वाकई बढ़ गया तो हमें गेन हो गया। This minus this into sixty two into fifty four contract, इतने का फायदा हो गया। तो ये भी यूरो मिलेगा स्टॉक एक्सचेंज से, ये यूरो, ये यूरो, तो ये टोटल मिलाकर यूरो हो गया। और इसको कन्वर्ट करोगे किससे, स्पॉट रेट से, तो इतना आ गया। तो बताओ कौन सा अच्छा है sir? फॉरवर्ड कवर इज बेटर, इसमें फॉरवर्ड कवर चेक कर लेना, इनवॉइसिंग से इतना है, फॉरवर्ड कवर से इतना है, इसको चेक कर लेना भाई, ये फॉरवर्ड कवर से कितना थोड़ा सा चेंज है, 3-4 चल जाएगा। अभी भी फॉरवर्ड कवर ही अच्छा है। तो आप कैलकुलेशन जो होगा ना एक बार चेक कर लीजिए, ठीक है। ठीक है सर, और एक क्वेश्चन है CRENCY FUTURE का है, क्वेश्चन नंबर 7। लिखा A B C Technologic is expecting to receive a sum, कितना आने वाला है? 4 लाख आफ्टर 3 मंथ आने वाला है 4 lakh. Company decided to go for future contract to hedge against the risk, ठीक है, जो आने वाला डॉलर तो उसके गिरने का डर, शॉर्ट पोजीशन, ये एक लाख हजार dollar as on date future contract 44 and 45, ये स्पॉट है, मतलब 45 से कम होगा, हमारा ये मानना 45 कम होगा। Suppose after 3 month the company closes position 44.50 हो गया, तो यार हमको तो लॉस हो गया। और स्पॉट भी कितना हो गया, इतना हो गया, तो यहाँ हमारा फायदा हो गया। You are required to calculate the effect, ठीक है, सिंपल है। देखो we afraid of dollar falling, hence we take short position, dollar one is equal to 45। Number of contract निकाल लिया, हालाँकि इसकी जरूरत थी नहीं। CRENCY FUTURE rate 44.50 हो गया, तो अच्छा शॉर्ट पोजीशन था कि ओके शॉर्ट पोजीशन था तो फायदा है ना यार, कितने का फायदा, 2 लाख रुपए। और जो डॉलर आया, कितना डॉलर आ गया, 4 लाख आया, तो उसको हमने बेच दिया 40, तो इतना ये मिला और इतना स्टॉक एक्सचेंज टोटल मिलाकर इतना मिल गया। दिस डिवाइडेड, तो हमको एक डॉलर कितने का पड़ा, 45 का ही पड़ा। 45 का ही पढ़ना था, ये तो मुझे पहला क्वेश्चन ये करवाना था, बस सिंपल क्वेश्चन था।
अब आ जाते हैं CRENCY OPTION पे। ऑप्शन, CRENCY OPTION क्या क्या चीज हो चुका है हमारा। फॉरवर्ड कवर हो गया सर, MONEY MARKET COVER ये भी हो गया सर, CURRENCY FUTURE ये भी हो गया सर। अब CRENCY OPTION चार चीज़ें ही तो है। एक्सटर्नल हेजिंग, इंटरनल हेजिंग में लीडिंग एंड लैगिंग इंपॉर्टेंट है, बाकी इनवॉइसिंग इनवॉइसिंग तो यहीं कवर करवा दिया। ऑप्शन क्या होता है सर? दो टाइप के ऑप्शन होते हैं, call option, put option. Yes, call option कब खरीदते हैं? जब हमको लगता है कि रेट बढ़ेगा। पुट ऑप्शन जब हमको लगता है कि रेट गिरेगा, बस खत्म, और कुछ नहीं है। ओके सर, दैट्स इट। चलो देखते हैं, सीधा सीधा क्वेश्चन उठा रहा हूँ, ज़्यादा कॉन्सेप्ट में नहीं, लंबी क्लास नहीं लेना चाहता मैं। X Y Z limited US firm will need pound 3 lakh in 180 days. In this connection the following information is available. एक पाउंड दो रुपए का है और दो डॉलर सॉरी, 180 दिन का फॉरवर्ड रेट दिया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है। कॉल ऑप्शन ऑन पाउंड 180 दिन, ये है कॉल ऑप्शन, प्रीमियम इतना जा रहा है और 180 दिन बाद रेट ये हो सकता है। सबसे पहले क्या करना, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। सबसे पहली बात कि आपको पे करना है या आपको मिलने वाला है। US firm will need pound, मतलब यूएस फर्म को पाउंड पे करना 3 लाख। फॉरवर्ड कवर पे आते हैं, फॉरवर्ड कवर मतलब 1.96 के हिसाब से कन्वर्ट करेंगे, हम चेक करेंगे कितना डॉलर पेबल है, डॉलर कितना लगेगा। सिंपल है, 3 लाख इंटू तो इतना आ गया डॉलर। पहला वाला पॉइंट में कुछ नहीं है। दूसरा MONEY MARKET COVER, MONEY MARKET COVER देना है पाउंड, देना मतलब लायबिलिटी तो एसेट क्रिएट करेंगे, मतलब वहाँ जमा करेंगे। कहाँ जमा करेंगे सर? यूएस में जमा करेंगे, और जमा करने का रेट कितना? 5%, तो 6 महीने का कितना आ जाएगा? 2.5%। तो 3 लाख डिवाइडेड बाय दिस, तो इतना जमा करना पड़ेगा, इतना जमा है तो इतना हमको आज खरीदना पड़ेगा, इतना डॉलर लगेगा। और इतना डॉलर कहाँ से उधार लेना पड़ेगा? अ, यूके से उधार लेना पड़ेगा 5% के हिसाब से। तो टोटल मिलाकर मेरा इतना पेबल आ रहा है। कौन कौन सा काम कर चुका मैं? फॉरवर्ड कवर कर लिया, और क्या कर लिया? MONEY MARKET COVER कर लिया। अब किसकी बात है? ऑप्शन। अब ध्यान से समझना, सबसे पहले कॉल ऑप्शन की put option. Sir call option तो लिखा ही है, पुट तो है ही नहीं है। हाँ बिल्कुल, कॉल ऑप्शन तो लिखा हुआ है। अब कॉल ऑप्शन लिखा है तो हमको उस हिसाब से ही काम करना पड़ेगा। कॉल ऑप्शन मतलब हमें क्या, किस बात का डर है? बढ़ने का, तो चलो कॉल ऑप्शन। बोले रेट ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, तीनों रेट दिया है। तो <clears throat> ऑप्शन कब एक्सरसाइज होगा? एक्सरसाइज प्राइस दिया होगा ना यार, 1.97।
यहाँ क्या हो जाएगा लैप्स, यहाँ क्या हो जाएगा लैप्स, और यहाँ क्या हो जाएगा एक्सरसाइज। 1.97 से बढ़ेगा तो एक्सरसाइज। तो देख लेते हैं कि कितना पे ऑफ आ रहा है हमारा, चलो देखते हैं। CURRENCY OPTION, we buy call option, exercise price दिया हुआ है वन पॉइंट है और प्रीमियम कितना देना पड़ा, ये टोटल प्रीमियम जा रहा point zero four into three lakh, बारह हजार डॉलर का प्रीमियम जा रहा है। अगर 1.9 हुआ तो लैप्स हो जाएगा जीरो जीरो, 1.95 हुआ तो लैप्स हो जाएगा जीरो जीरो, और 2.05 हुआ तो यहाँ एक्सरसाइज करेंगे। तो ग्रॉस पे ऑफ कैसे आएगा मालूम है आपको, 1.97 माइनस 2.0, तो ये आ गया 0.08, ठीक। अब प्रोबेबिलिटी है 0.15, तो इतना है। तो टोटल ग्रॉस पे ऑफ मेरा कितना आ रहा है, डॉलर 0.012। तो टोटल पे ऑफ आएगा 3 लाख इंटू इतना डॉलर मुझे मिल जाएगा। इतना डॉलर मुझे कहाँ से मिलेगा, इतना डॉलर मुझे स्टॉक एक्सचेंज से मिल जाएगा। मैं क्या कर रहा हूँ, मैं ऑप्शन खरीदा हूँ, ऑप्शन खरीदा हूँ तो मैं ये चेक करूंगा कि मुझे कितना ऑप्शन एक्स, मुझे कितना पे ऑफ मिलेगा, एक्सपेक्टेड पे ऑफ 3600 मिलेगा। और मेरा क्या माना उस समय रेट क्या हो सकता है, एक्सपेक्टेड रेट इतना हो सकता है 1.955। तो जो 3 लाख डॉलर है, जो 3 लाख पाउंड है उसको मैं इस रेट से कन्वर्ट करूंगा और स्टॉक एक्सचेंज से मुझे इतना पे ऑफ मिलेगा। प्रीमियम सुनना ध्यान से, मुझे इतना डॉलर लगेगा, प्रीमियम का 12,000 डॉलर देना पड़ेगा और इतना मुझे स्टॉक एक्सचेंज से मिल जाएगा। तो टोटल मिलाकर मुझे इतना डॉलर लगेगा। अल्टरनेटिव मुझे प्रीमियम में क्या करना है, ये भी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी कंसिडर करना चाहिए। मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये कैसे काम होगा। मुझे पे करना ना पाउंड, मुझे पे करना तो इस रेट से खरीदना पड़ेगा, राइट, ओके सर। तो चलो ये रेट हो गया उसके हिसाब से, और मुझे प्रीमियम भी दे चुका हूँ मैं 12,000 डॉलर, उस पर मैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी 3 महीने बाद लेना चाहिए 100%, तो ये आ गया अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी, और साथ में कुछ पे ऑफ मुझे मिल जाएगा, तो माइनस करने के बाद मुझे इतना पड़ेगा, ठीक है। CURRENCY OPTION, ये याद आपको थोड़ा सा ना इस क्वेश्चन पे जाना पड़ेगा, जहां जिसको समझ में नहीं आ रहा ना वो सीधा क्वेश्चन पे चला जाएगा, ठीक है, एक्चुअल क्लास। तीसरा क्या होगा, no hedging, option number 4 no hedging. No hedging है तो 3 लाख इंटू ये आ जाएगा आंसर। तो no hedging is the best option. No hedging कोई हेजिंग होता नहीं, ये क्वेश्चन ना एम्बिगियस क्वेश्चन है थोड़ा सा, ठीक है। अच्छा वाला क्वेश्चन करवाओ सर, चलो भाई बेहतरीन क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन करवा रहा हूँ मैं।
CURRENCY OPTION का सबसे अच्छा क्वेश्चन। इसके बाद और कौन सा क्वेश्चन, बस तो CURRENCY OPTION का लास्ट क्वेश्चन है, करेंसी एक्सपोजर के लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा क्वेश्चन है ये, ये क्वेश्चन करके जाना। A limited of UK import some chemical dollar three six four इतना इंपोर्ट किया फ्रॉम यूएस सप्लायर, मतलब आप यूके के हो, पे करना है हमको सीधा सीधा dollar three six four eight nine seven इतना हमको पे करना है। The amount is payable in six month, छः महीने बाद पे करना है। स्पॉट रेट दिया और सिक्स मंथ फॉरवर्ड रेट दिया। बोरिंग रेट यूके का सेवन परसेंट है, यूएस का सिक्स परसेंट है, डिपॉजिट रेट भी दिया हुआ। CURRENCY OPTION available pound बारह हज़ार पाँच सौ, option premium strike price one point seven zero, call option का प्रीमियम दिया है और पुट ऑप्शन का भी प्रीमियम दिया फॉर सिक्स। फॉरवर्ड कवर, सबसे पहले फॉरवर्ड कवर पे करना है डॉलर, रेट किसका दिया बस सर, रेट पाउंड का दिया, यही दिक्कत है बस। सर डॉलर पे करना है मतलब बैंक डॉलर बेचेगा मतलब बैंक पाउंड खरीदेगा, खरीदेगा तो one point five four five five से नो डाउट डिवाइड होगा तो ये आ गया आंसर, बिल्कुल सही। MONEY MARKET COVER हमको पे करना है डॉलर, मतलब हमारी लायबिलिटी एसेट क्रिएट करेंगे, एसेट क्रिएट करेंगे मतलब वहाँ जमा करेंगे। कल अमाउंट टू बी इन्वेस्टेड ये, और जमा करने का रेट कहाँ जमा करना भाई, यूएस में। यूएस में जमा करने का रेट कितना है भाई, यूके यूएस, तो यूके फोर पॉइंट फाइव पर हमें कितने महीने के लिए, छः महीने के लिए, तो इतना डॉलर हमको जमा करना पड़ेगा। अब इतना डॉलर आज चाहिए भी तो, तो आज का रेट बैंक क्या करेगा, बैंक डॉलर बेचेगा मतलब पाउंड खरीदेगा, पाउंड का रेट दिया है तो ये आ गया। और इतना पाउंड हम उधार लेंगे कितने परसेंट के हिसाब से, सात परसेंट के हिसाब से यूके से, तो सात हमें इतना पेबल है टोटल मिलाकर। ये क्वेश्चन अच्छा है। फॉरवर्ड कवर इतना आ गया, ये इतना आ गया। अब बात किसकी है, लास्ट CURRENCY OPTION। पहले ये डिसाइड करें कि कॉल ऑप्शन कि पुट ऑप्शन। सर हमको डॉलर देना है तो सर हमको डर है किस बात का, डॉलर का रेट बढ़ ना जाए, पर रेट किसका, पाउंड, मतलब सर पाउंड गिरना जाए मतलब पुट ऑप्शन। ओके, एक चीज समझ में आ गई, पुट ऑप्शन। स्ट्राइक प्राइस कितना, One point seven zero. Put option मतलब प्रीमियम आएगा zero point zero nine six, बस ये था। सिंस डॉलर पेबल है, we afraid from dollar rising, but base currency is pound, that is pound falling, hence we buy put option at pound one is equal to one point seven और प्रीमियम कितना होगा जीरो पॉइंट जीरो नाइन सिक्स। यहाँ तक कोई दिक्कत की नहीं। तो अब देखते हैं डॉलर पेबल है, राइट, तो पाउंड के कितने इक्विवेलेंट है, इतना इक्विवेलेंट हो गया। अब नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स पाउंड में दिया है शायद, यस, तो अब पाउंड में कॉन्ट्रैक्ट निकाले, पाउंड में कॉन्ट्रैक्ट, तो 17.17 कॉन्ट्रैक्ट। अगर फ्यूचर होता करेंसी तो मैं राउंड ऑफ कर लेता, लेकिन 17 कॉन्ट्रैक्ट, यहाँ भी राउंड ऑफ है, 17 कॉन्ट्रैक्ट के लिए तो मैं CURRENCY OPTION फ्रैक्शन कितना 0.17 कॉन्ट्रैक्ट, इसके लिए मैं फॉरवर्ड कवर करूंगा। कवर थ्रू CURRENCY OPTION 12,500 pound into 17 into 1.7 के हिसाब से, तो ये आ गया। इट मीन्स मुझे 2,12,500 पाउंड खर्च हो गए, इतना डॉलर तो कवर हो चुका है मेरा। बचा हुआ डॉलर, क्योंकि मेरा करेंसी कितना, एक्सपोजर कितना, इतना, और इसमें से इतना तो ऑलरेडी कवर हो चुका है, तो बचा हुआ है 3647। इसको मैं किससे कन्वर्ट करूंगा, इसके लिए मुझे फॉरवर्ड कवर करना पड़ेगा, और फॉरवर्ड रेट है 1.5455, चेक कर ले, यस 1.5455। ये फॉरवर्ड कवर कर लिया मैंने, तो फॉरवर्ड कवर से मेरा पाउंड इतना खर्च होगा 2360। अब प्रीमियम है, प्रीमियम कितना देना है, मेरा टोटल कवर कितना है 2,12,500 पाउंड, और एक पाउंड पे प्रीमियम है 0 पॉइंट, तो टोटल है 20,400 डॉलर का प्रीमियम, डॉलर 20,400 प्रीमियम है, समझ रहे हो ना भाई। एक पाउंड पर 0.096 डॉलर, तो इतने पाउंड पे कितना डॉलर, 20,400 डॉलर। पर प्रीमियम कब जमा करना होता है, आज, तो उसको कन्वर्ट किससे करेंगे हम, स्पॉट रेट, और स्पॉट रेट दिया है, ये दिया हुआ, तो उतना पाउंड बैंक हमसे खरीदेगा, तो डिवाइड किससे होगा, 1.5617, 20,400 डिवाइडेड बाय 1.5617, तो आंसर आ गया 13063। टोटल मिलाकर इतना पेबल है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट यहाँ मैं कंसिडर नहीं कर रहा हूँ सर, प्रीमियम पर प्रीमियम तो शुरू में जमा करना है। ओके सर, तो बात समझ में आ रही है, 2,12,500, 236 और इतना पेबल है। तो बताओ करेंसी कौन सा ऑप्शन अच्छा, CURRENCY OPTION is the best. तो अगर आपको करके जाना तो ये क्वेश्चन पक्का करके जाना, अच्छा क्वेश्चन है। अब चले कैंसलेशन, यस सर कैंसलेशन पे चल रहे हैं हम लोग।
चलो जी आगे चले। अब आते हैं कैंसलेशन। पार्ट नंबर क्या है, 1 2 3 4। अभी पार्ट नंबर को एक मिनट के लिए आप इग्नोर करते हुए चलना। कैंसलेशन में हमने क्या पढ़ा था? कैंसलेशन में हम लोगों ने पढ़ा था cancellation of forward contract, extension of forward contract और अर्ली डिलीवरी। क्या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकते हो? यस, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल किया जा सकता है। क्या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट को एक्सटेंड कर सकते हो? यस। कि भाई हमारा जो 30 अप्रैल को डॉलर चाहिए था वो 30 अप्रैल को नहीं, वो हमको 31 मई को चाहिए। This is extension. ऐसा भी हो सकता है जो 30 अप्रैल को चाहिए होता उसको हमें पहले चाहिए, 15 मार्च को चाहिए। This is early delivery. तीन चीजें हमको डिस्कशन करना है। इसमें पहली बात जो करेंगे वो करेंगे कैंसलेशन ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। और कैंसलेशन कहाँ हो सकता? ऑन मैच्योरिटी को भी हो सकता, ड्यू डेट को, मैच्योरिटी से पहले भी हो सकता है। भाई 30 अप्रैल को ही कैंसिल करवाना जरूरी नहीं है, आप कुछ दिन पहले भी जाकर कैंसिल करवा सकते हो। ओवरड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट या ऑटोमेटिक कैंसिलेशन का मतलब होता 30 अप्रैल को डॉलर की आपको डिलीवरी लेना चाहिए था, आप आए ही नहीं, उस कंडीशन में क्या होगा? This is overdue forward contract. तो कैंसिलेशन को मैं अगर मैं बोलूं तो मैंने तीन पार्ट में बांट रखा है, ए बी सी। तो सबसे पहले बात करेंगे कैंसिलेशन ऑन मैच्योरिटी का। होता क्या है एक्चुअल में, बैंक के एंगल से सोचना पड़ेगा कि बैंक ने कौन सा कॉन्ट्रैक्ट किया है। अगर बेच, बैंक ने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया, सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट, तो उसको काटने के लिए उसी दिन का कौन सा रेट लेना पड़ेगा? बाइंग रेट लेना पड़ेगा। That's it. मतलब कॉन्ट्रैक्ट कैसे काटा जाता है, कैंसिल कैसे किया जाता है, अपोजिट रेट लेकर कैंसिल किया जाता है। बिल्कुल सिंपल और कुछ समझाने वाली बात नहीं है। देखना पड़ेगा बैंक का कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है, बाइंग कॉन्ट्रैक्ट। तो इस सिचुएशन में बैंक क्या करेगा, बाई करेगा करेंसी फॉरवर्ड रेट पर, जिस रेट पे बुकिंग है, और वापस क्या करेगा, सेल करेगा, किस पे, स्पॉट रेट पर। एक्चुअली बाय सेल करेगा नहीं, हमको बाय सेल रेट देखना पड़ेगा। अगर सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट है तो बैंक सेल करेगा और फिर वापस क्या कर लेगा, बाय करेगा। बस इतना याद रखना कि रेट ना एक ही रेट के होना चाहिए। जो भी डिफरेंस है फॉरवर्ड रेट और स्पॉट रेट के बीच में, या तो पेबल होगा या रिकवरेबल होगा कस्टमर से। अगर मुझे कस्ट-, बैंक वाले को कस्टमर से पैसा रिकवर करना है तो उसको बोला जाता है कैंसिलेशन चार्जेस। दूसरा हुआ कैंसिलेशन बिफोर मैच्योरिटी।
मेरी बात सम, CANCELLATION BEFORE MATURITY का मतलब क्या होता है? मैच ड्यू डेट ये है पर कैंसिल यहाँ कर रहे हो, यहाँ कर रहे हो तो जिस रेट पे बात कर उस रेट पे बेच, बेचोगे फॉरवर्ड रेट पे, लेकिन रेट दूसरा बाइंग रेट ना इसी डेट का होना चाहिए, ड्यू डेट का, तो आपको कौन सा लेना पड़ेगा? 1 मंथ फॉरवर्ड रेट, मतलब दोनों ही फॉरवर्ड रेट लेना पड़ेगा, एक एक्चुअल फॉरवर्ड रेट और एक उस दिन देखोगे कि ड्यू डेट को कौन सा फॉरवर्ड रेट था। Bank sell currency at original forward rate and buy currency at forward rate of due date, ठीक, और इसी का अपोजिट हो जाएगा। सर एग्जाम्पल से समझाओगे कि क्वेश्चन से ही समझा रहा हूँ। क्वेश्चन लेते क्वेश्चन नंबर 20। लिखा बैंक ने एंटर किया कौन सा सेल, सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट, बोले करेंसी बेचेंगे, ठीक है, कितना डॉलर? 5 लाख, कितने के हिसाब से? 34.60। कित-, कब कॉन्ट्रैक्ट हुआ? 15 सितंबर को, और 15 ही सितंबर को कस्टमर ने रिक्वेस्ट किया कि कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर लीजिए, सिंपल है। पर ये रेट कौन सा? इंटर बैंक रेट है, इंटर बैंक रेट है सर जी, तो मार्जिन वार्जिन का एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। पर चेक करो बैंक का कौन सा करता है, सेल, तो अगर ये सेलिंग रेट है तो अपोजिट रेट कौन सा हो जाएगा? बाइंग, मार्जिन माइनस हो जाएगा। Selling rate of bank, buying rate of bank minus क्या करोगे? मार्जिन, तो ये आ गया buying rate of bank. Bank बेच रहा है 34.60, खरीद रहा है 34.47, तो बैंक तो रिकवर करेगा यार, बैंक को फायदा है, गेन टू बैंक। और कॉन्ट्रैक्ट साइज कितना? 5 लाख, तो बैंक को कितने का कैंसिलेशन चार्जेस मिल जाएगा? 65,000 का, सिंपल, ठीक। अगला क्वेश्चन लेते हैं। बैंक बुक, बैंक ने किस चीज़ का किया परचेस, ये है बाइंग रेट, ड्यू डेट कब की है? अक्टूबर 30, ड्यू डेट में ही कैंसिल हो रहा, तो एक बाइंग रेट है तो एक कौन सा होगा? सेलिंग रेट, इसमें मार्जिन क्या हो जाएगा? प्लस, तो buying rate selling rate, selling rate ज़्यादा है तो बैंक को गेन हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट साइज 2,50,000 है तो 1,90,000 का गेन होगा। This is CANCELLATION CHARGES। आगे और अब bank had booked a forward purchase contract, bank क्या करने वाला? परचेस। कितने में बात हुई? तैंतीस रुपया पचास पैसे में बात हो गई। डिलीवरी कब है? 30 अक्टूबर। ऑन थर्टीएथ सितंबर, मतलब जस्ट एक माह पहले कैंसिल करना है, तो ठीक है भाई एक माह बाद का रेट, सीधी सी बात ये है। 33.50, मार्जिन देखना पड़ेगा 15 पैसा, ये तो ठीक है। बाइंग रेट तो सेलिंग रेट, सेलिंग रेट कौन सा लेना पड़ेगा ये, और मार्जिन 15 पैसे असेंडिंग ऑर्डर में तो प्लस होगा, और मार्जिन कितना है 15%, ये भी अलग से दिया 0.15%, तो ये रेट आ गया। तो बोलो बैंक को क्या हो रहा, गेन, खरीदेगा सस्ते में बेचेगा महँगे में, गेन इंटू कॉन्ट्रैक्ट साइज, तो आ गए CANCELLATION CHARGE। सिंपल। ये क्या था? ये था CANCELLATION BEFORE MATURITY। कसम खा लो दोनों रेट एक ही डेट की होना चाहिए।
अच्छा सर, ओवरड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? बेटे ये है ड्यू डेट और यहाँ कस्टमर नहीं आया तो बैंक क्या करती है, पंद्रह दिन का वेट करती है और पंद्रहवें दिन ऑटोमेटिक कैंसिल कर देती है। अगर बैंक को गेन हो रहा है इस रेट पर, पंद्रहवें दिन वाला बैंक को गेन हो रहा तो बैंक वसूल कर लेगी, पर बैंक को लॉस हो रहा तो बैंक पैसे नहीं देगी। ये कौन सा रूल होता है? फडाई का रूल है, फडाई rule eight. Provide that forward contract which remain overdue without instruction from customer से कोई इंस्ट्रक्शन नहीं आया on on before shall be fifteenth day from the date of maturity be automatic cancel by the bank. If gain to bank then amount shall be recoverable from customer. If gain to customer then no amount shall be payable to customer. Simple था और कुछ नहीं। देखते हैं और एक क्वेश्चन है, पंद्रह March the bank enter into a forward purchase, एक एक्सटेंशन वाला एक्सटेंशन, एक्सटेंशन में कुछ नहीं है भाई, कैंसिल ही करना पड़ेगा और कुछ नहीं। पंद्रह मार्च को परचेज करने की बात हुई, कितने में? Forty three point six five, ठीक है, एक बाइंग रेट। तो दूसरा कौन सा? सेलिंग रेट। पर कैंसिलेशन कब हो रहा है? पोस्टपोन कर रहा है, एक्सटेंड कर रहा है, पोस्टपोन। ड्यू डेट कौन सी है? पंद्रह जून। एक्सटेंड कब कर रहा है? पंद्रह जुलाई। और कब एक्सटेंड हो रहा है? पाँच मई। तो एक रेट तो forty three point six five है, दूसरा रेट भी आपको ड्यू डेट वाला देखना पड़ेगा, मतलब पंद्रह जून वाला, पंद्रह जून वाला। ये कौन सा रेट है? बाइंग, तो एक कौन सा है? सेलिंग रेट देखना पड़ेगा। Forty three point six four two five plus margin हो गया पॉइंट वन, तो forty three point six nine. Forty three point six five में बैंक खरीदेगा और फोर्टी थ्री पॉइंट सिक्स नाइन में बैंक बेचेगा, तो इतने का गेन हो रहा है एक डॉलर पे। टोटल कॉन्ट्रैक्ट साइज है पाँच हज़ार डॉलर, तो एक्सटेंशन चार्जेस कितना हो गया? दो सौ रुपये। एक्सटेंशन में कभी भी न्यू फॉरवर्ड रेट जरूर पूछेगा। न्यू फॉरवर्ड रेट में पंद्रह जुलाई को बैंक का ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट खरीदने का था तो बैंक खरीदेगा ही खरीदेगा। Forty three point seven zero minus point one percent, that's it. ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ये क्वेश्चन मैंने डिटेल में समझा रखा है यूट्यूब मेरे ही चैनल पे, तो यहाँ मैं उतना टाइम आपका ख़राब नहीं करूँगा, सीधी सीधी बात करूँगा। इंपोर्टर ने बुक किया फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट दो लाख डॉलर, ड्यू डेट कौन सा है? तीस जून। कितने में बुक की है? Sixty four point. इंपोर्टर ने बुक मतलब बैंक बेचने वाला है, ये देखो बैंक बेचने वाला है sixty four point four double zero. कब बेचने वाला है? दस जून को। तो कवर करके रखते हैं, ये तो आपको पता है, कवर कर मतलब यार पता नहीं रेट क्या हो जाएगा, तो ये वाली बैंक दूसरी बैंक से खरीदने का भी कॉन्ट्रैक्ट, बोले हम खरीदेंगे और आगे बेच देंगे। कितने में बात हुई? Sixty four point two eight, ठीक है। दस जून को हम बेच देंगे, इधर से खरीदेंगे इधर बेचेंगे।
ठीक। The exchange rate for dollar in inter bank rate 10 June and 20 जून, ये 10 जून का रेट है और ये है 20 जून का, ये है बेटे 20 जून का, ठीक। Spot June, spot July, spot August, spot September, ठीक। एक्सचेंज मार्जिन दिया है 0.1%, इंटरेस्ट ऑन आउटले फंड दे रखा है 12%। द इंपोर्टर रिक्वेस्टेड ऑन 20 जून, बेटे आना कब था? 10 जून को, 10 जून पर इंपोर्टर आए नहीं, हम कितने दिन तक वेट करेंगे? 15 दिन तक। लेकिन इंपोर्टर जो आया वो कौन सी डेट में आ गया? 20 जून को आ गया। द इंपोर्टर रिक्वेस्ट ऑन 20 जून, 20 जून को आके बोलता कि एक्सटेंड कर दीजिए sir with due date on 10 अगस्त, बोले 10 अगस्त को एक्सटेंड कर दीजिए, 10 जून को bank swap by selling spot and buying 1 month forward. अब सुनो बेटे, बस कहानी स्पीड से खत्म करूंगा। बात कब की हुई थी? 10 जून। 10 जून को तो भाई साहब आए नहीं, तो अब आए नहीं तो अब हम दिक्कत में पड़ गए। कैसी दिक्कत में पड़ गए सोचो। मैंने इस बैंक से बोला था मैं 10 जून को खरीदूंगा और 10 जून को उसको बेच दूंगा। ये भाई साहब आए नहीं तो 10 जून को ये वाला बैंक तो मुझे बेचेगा, मुझे खरीदना पड़ेगा कितने में? 64.28। अब इसका करूं क्या मैं डॉलर का? तो मैंने बेच दिया। कौन सी बैंक को? दूसरी बैंक को बेच दिया। इस बैंक से खरीदा मजबूरी में फॉरवर्ड रेट पे, जिस पर मैंने कवर कर रखा था 64.28, और इसको बेचा, बेचा सेल। कितने में बेचा होगा? 10 जून को मैंने सामने वाली बैंक को बेचा, मतलब सामने वाली बैंक ने मुझसे खरीदा कितने में भाई? उसके 63.80। सर ये तो खरीदने का बेटे मेरी थोड़ी ना उस मेरी अटकी है ना, सामने वाला बैंक मैं कस्टमर हो गया, मैं कस्टमर हो गया, तो सामने वाला ये वाला बैंक मुझसे कितने में खरीदेगा? 63.8। और मुझे एक बात भी डर है, कहीं अगले वाला पर्सन कस्टमर एक माह बाद आ गया तो, तो मैं कहता हूँ ठीक है अभी मैं भेज देता हूँ और बैंक सामने वाली बैंक से मुझे एक माह बाद वापस भेज देना। बोले ठीक है, और बोले हम बेचेंगे कितने में? 63.9500 में बेचेंगे। इसको बोला जाता है sell by swap, sell by swap, बेचा और खरीदा। ठीक है, ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब आगे क्या करना? अब भाई साहब कब आया? 20 जून को आया कस्टमर, 20 जून को आया, तो पहले बोला कैंसलेशन रेट, हमने कहा निकाल लेते हैं। कस्टमर को सोचो बेटे कैंसलेशन रेट कैसे निकलेगा। हमने क्या बोला था, बेचेंगे तो हम क्या करेंगे, वापस खरीदेंगे 20 जून को, और खरीदने का रेट है 63.6800, सिक्स, इसी को कैंसलेशन रेट बोल रहा है, 63.6800, और मार्जिन क्या हो जाएगा, माइनस, माइनस कितना परसेंट मार्जिन है यार, 0.1%। चेक कर लो कहाँ है 0.1%, कहीं ना कहीं लिखा होगा।
ये है पॉइंट वन परसेंट, ठीक है। Sixty three, sixty three point six eight double zero minus point one percent, तो ये आ गया sixty three point six one six three, यहाँ तक ठीक है। इट मीन्स CANCELLATION RATE कौन सा है बेटे? अपोजिट रेट, काटने वाला रेट। हमारा ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट है बेचने का, तो अपोजिट रेट खरीदने का, तो खरीदने का रेट 20 जून का ही है, क्योंकि डेट 20 जून यहाँ है ना, यहाँ से, ठीक है सर। पर राउंड ऑफ करना है point double zero two five, तो बोलो इसको राउंड ऑफ करोगे सिक्स वन, तो फिफ्टी में करो या सेवन फाइव में, सिक्स वन, सिक्स वन तो ठीक है, सिक्स थ्री है तो राउंड ऑफ करके सेवेंटी फाइव होगा, इतना तो आप पता है ना। अगर ये फिफ्टी थ्री होता तो मैं राउंड ऑफ किस साइड फाइव जीरो में कर देता। ये कौन सा रेट है? अपोजिट सेकंड वाला रेट, इसी को क्या बोला जाता है? CANCELLATION RATE। अमाउंट पेबल, दूसरा क्या amount payable on dollar two lakh, ठीक है। बैंक का ओरिजिनल किस चीज का कॉन्ट्रैक्ट था? बेचने का, सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट 64 में। बैंक वापस खरीदेगा कितने में? Sixty one, sixty three point six one seven five, तो इतना बैंक को क्या हो रहा है? गेन। कॉन्ट्रैक्ट साइज कितना है? 2 लाख, तो इतना आ गया CANCELLATION चार्जेस, ठीक है। तीसरा क्या मांगा है? SWAP LOSS। SWAP LOSS का मतलब होता है ये, कहानी नहीं बताऊंगा, कहानी मैं बहुत बता चुका हूं, आपको दिक्कत होगी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा इसका, तो आप पक्का पक्का आप कर लोगे। This is sell by swap, 63.8 में बेचा, 63.95 में खरीदा, इसका पैसा हम किससे वसूल करेंगे? कस्टमर से। बैंक ने सेल किया 63.8 में, बैंक ने खरीदा है 63.95 में, तो इसका पैसा हम 30,000, इसी को SWAP LOSS बोल रहे हैं, इसको किससे वसूल करेंगे? कस्टमर से रिकवर करेंगे, ठीक है। उसके बाद इंटरेस्ट ऑन आउटले फंड। अब सर मैं सुनना ध्यान से, अब ध्यान से समझो, मैं आपसे ये बोल रहा हूं, मैंने क्या किया, 10 जून को सर आए नहीं, तो मैंने 64.28 में खरीदा सामने वाली बैंक से, और 63.800 में बेच दिया, तो मेरा तो पैसा लग गया ना भाई। कितने दिन का? 64.28 में खरीदा और सिक्स, तो एक्स्ट्रा पैसे लग गए मुझे। कितने पैसे लग गए? 64.28 में खरीदा कैश आउटफ्लो, और इसमें बेचा तो मेरा 96,000 लग गया, फंस गया। और 96,000 पे 12% 10 दिन का इंटरेस्ट 320 रुपये होता है, तो मुझे कस्टमर से 320 रुपये भी वसूल करना पड़ेगा। मतलब सर इन दोनों के बीच का, यस, तो टोटल मुझे कितना वसूल करना पड़ेगा? दिस प्लस 30,000 प्लस 320, टोटल इतना वसूल करना पड़ेगा, ठीक है। दिस इज टोटल कॉस्ट। और क्या मांगा था?
न्यू कॉन्ट्रैक्ट रेट, तो यहाँ से देख लो बेटे कब के लिए एक्सटेंशन करने के लिए बोला, अगस्त, तो अगस्त का रेट देख लेना, ये दिख रहा है sixty four point two five double zero और उसमें मार्जिन क्या कर दोगे प्लस, तो ये आंसर आ जाएगा, राउंड ऑफ कर दीजिएगा, सिंपल। ये क्वेश्चन ऑलरेडी कहाँ अपलोडेड है, ये क्वेश्चन ऑलरेडी अपलोडेड है चैनल में, तो प्लीज वहाँ जाकर देखोगे। सर ऐसी वाला और एक क्वेश्चन ले ले क्या, चलो ये क्वेश्चन है अर्ली डिलीवरी का। अर्ली डिलीवरी, इसमें भी वही पिक्चर है जो पहले था, ठीक है, फडाई का रूल अप्लाई होगा। एक नवंबर 2006 को मैसूर ने एंटर किया, थ्री मंथ बेचने का कॉन्ट्रैक्ट यूरो, ठीक है, बेचने का कॉन्ट्रैक्ट होगा यूरो। कितने में बुकिंग हुई है ये कुछ नहीं बताया, ये यहाँ से निकालना पड़ेगा आपको। एक ग्यारह का है तो गिन लो, नवंबर दिसंबर, ये कब का होगा, दिसंबर जनवरी, ये वाला रेट है, ठीक है। और बैंक क्या करने वाला, बेचने वाला है, तो fifty eight point three forty five क्या हो जाएगा, प्लस, चेक कर लेते हैं, फॉरवर्ड रेट निकाल रहा हूँ मैं, fifty eight point five three plus point four five, तो फिफ्टी एट, एक सेकेंड, अच्छा ये भी दिया हुआ है, ठीक है बेटा, ये एक ग्यारह का रेट है, आगे क्या लिखा हुआ है ये निकाला fifty eight point five three, एक ग्यारह का रेट fifty eight point five three दिख रहा है, ये अच्छे से निकाला हुआ है। फॉरवर्ड रेट निकाल रहा हूं मैं कि कितने में बेचने की बात किया था, फोर्टी फाइव स्वैप, ठीक है, तो fifty eight point nine eight double zero, ठीक है। मार्जिन भी ऐड करना पड़ेगा, मार्जिन कहीं दिया होगा, margin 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 point, forward rate मांगा भी था उसने, ठीक है, ये मार्जिन दिया पॉइंट जीरो फाइव परसेंट, तो ये आ गया थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट, पहला पॉइंट तो हो गया थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट, ठीक है। अच्छा अब सुनो, एक नवंबर को कॉन्ट्रैक्ट था, एक ग्यारह को, कब के लिए था, फर्स्ट फाइव के लिए था, पर सामने वाला जो पर्सन है वो बाईस बारह को आ गया, जल्दी आ गया, और वो कहता है कि अब जो है वो कैंसिलेशन फर्स्ट जनवरी, एक माह पहले कैंसिल करवाने के लिए आ गया, अर्ली कैंसिल के लिए नहीं, अर्ली डिलीवरी के लिए। हमने कहा ठीक है। अब सामने वाला एक्सपोर्ट है ना, हाँ, अब सामने वाला कहता कि यूरो खरीदो, अब हमें खरीदना पड़ेगा सर, वो तो आ गया जल्दी, पर अर्ली डिलीवरी, फडाई का रूल बोलता है जिस रेट पर बुकिंग हुई है अर्ली डिलीवरी में उसी रेट में आपको खरीदना पड़ेगा। हमने कहा ठीक है जी, हम खरीदेंगे fifty nine point double zero nine five के हिसाब से यूरो, ठीक है। अब एक काम करते हैं, ठीक है सर खरीद तो लोगे, करोगे क्या, अब सुनो ध्यान से, अब हम खरीदेंगे 59, 3 मंथ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट फॉर सेल यूरो, ठीक है। अच्छा ये बेचना है, 59 पॉइंट नंदी एक्सपोर्ट है तो उसको बेचना। अब 59.0095 यहाँ तक ठीक है। अब भाई इसको देना है मुझे, आज ही देना, इंपोर्टर है, ऑनगोइंग इंपोर्टर है तो मुझे देना, उसका शिपमेंट जल्दी आ गया, उसको देना 59, तो मुझे कहीं कहाँ से दे दूँ, मेरे पास तो अर्ली डिलीवरी है, मेरे पास तो है नहीं, तो मुझे मजबूर है। पहली बात अच्छे से समझ लो, अर्ली डिलीवरी में कहीं ना कहीं से हमने कवर करके रखा होगा, ये मान के चलो किसी बैंक से हमने कवर करके रखा होगा, ठीक, किसी बैंक से कवर करके रखा होगा। तो अब मेरा क्वेश्चन है कि ये जो बैंक है ये मुझे कब देगी डॉलर, एक फर्स्ट फैब को, और मैंने ये सोचा था फर्स्ट फैब को मैं ट्रांसफर कर दूँगा, कितने में, 59.0095 में। पर समस्या ये हो गई कि फर्स्ट फैब को सामने वाला आने की अपेक्षा फर्स्ट जनवरी को आ गया, तो कोई बात नहीं, मैं फर्स्ट जनवरी को दे दूँगा, कहाँ से दूँगा, कहीं से मुझे खरीद के देना पड़ेगा, और कहाँ से खरीदूँगा देखते, फर्स्ट जनवरी को मुझे खरीदना पड़ेगा कितने के हिसाब से, 50 इस रेट पे स्पॉट रेट, और सामने वाला बैंक बेचेगा तो मुझे महँगे में बेचेगा 50, तो मैं 58.48 में खरीद कर 59.0095 में मैं बेच दूँगा। लेकिन समस्या है जब ये मुझे एक माह बाद बेचेगा तो मुझे इसको ट्रांसफर करना पड़ेगा, तो इस बैंक से बोलूंगा एक माह बाद मुझसे कितने में खरीदोगे, तो वो तो बताएगा कितने में, 58.46 प्लस 18, एक माह बाकी है ना, तो ये खरीदेगा fifty six point fifty eight point six four, ठीक है, यहाँ तक ओके सर, फाइनल हो गया। Amount to be collected from to customer due to early, also explain how the contract to be settled by the bank. अब बात समझ में, ये तो हमारा ये रेट निकला, अब आगे क्या होगा, आगे ये होगा बैंक सेल करेगा यूरो 2 लाख कॉन्ट्रैक्ट रेट पे, इत-, इस रेट पे कस्टमर से इतना रुपया वसूल करेगा। पर और एक चीज, अर्ली डिलीवरी रिक्वायर्ड है तो बैंक को खरीदना पड़ेगा 58.48 के हिसाब से, बता दूँ ये 58.48 के हिसाब से बाय, और सेल करना पड़ेगा 58, बाय सेल स्वैप, और SWAP LOSS होता है तो किससे वसूल करेंगे, कस्टमर से, स्वैप गेन होता है तो कस्टमर को पे कर देंगे। सेलिंग रेट कितना है 58.64, बाइंग रेट कितना है 58.48, मतलब गेन हो गया, गेन हो गया तो कौन इतना रुपया 3,20,000, ये हमारा क्या हो गया स्वैप गेन। अब और एक चीज क्या बचा, इंटरेस्ट ऑन आउटफ्लो फंड की इनफ्लो फंड, जरा देखते हैं।
आया, कितने के हिसाब से खरीदा, 58.48, और कितने के हिसाब से बेच दिया, 59। तो ये तो इनफ्लो दिख रहा है, ये वाला रेट, ये वाला रेट, इनफ्लो, इनफ्लो है तो इस पे इंटरेस्ट भी तो देखना पड़ेगा एक महीने का, वही बात किया। कैश इनफ्लो 59 इंटू 2 लाख ये हो गया, 58 पॉइंट इंटू 2 लाख ये हो गया, तो इतना मेरा इनफ्लो है, इसका 8% एक महीने का इंटरेस्ट 7060, ये भी इनफ्लो फंड पे। तो भाई कस्टमर से कितना, एक तो इतना मुझे वसूल करना था पर गेन हो गया तो ये माइनस कर दीजिए, और इंटरेस्ट है तो ये भी माइनस कर दीजिए, इतना वसूल करना पड़ेगा मुझे कस्टमर से। इसका पता नहीं, मुझे नहीं मालूम अर्ली डिलीवरी का मैंने वीडियो अपलोड किया है कि नहीं किया चैनल पे, अगर नहीं किया होगा तो कमेंट्स में लिख दीजिए ना, मैं अपलोड कर दूँगा। ओके सर, अब हम लोग आगे चल रहे हैं, अब नोस्ट्रो अकाउंट वोस्ट्रो अकाउंट पे आ गए हम लोग, ठीक है। हाँ जी, अब बात कर रहे हैं हम foreign currency account. Foreign currency account क्या है? एक होता है nostro account, vostro account, लोरो अकाउंट, सब कुछ तो आता नहीं नोस्ट्रो अकाउंट पर। सुनो, हम लोगों को फॉरेन में बैंक को, स्पेशली बैंक को फॉरेन में, फॉरेन बैंक के पास अपना अकाउंट मेंटेन करना पड़ता है, जिसको बोलते हैं नोस्ट्रो अकाउंट। एग्जाम में क्या दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं, एक तो पूछता है कैश पोजीशन, कैश बैलेंस, और एक होता है पोजीशन लॉन्ग या शॉर्ट। जब जब भी खरीद रहे हो आप, स्पॉट बाय कर रहे हो, सेल कर रहे हो, तो आपके कैश बैलेंस पे तो फर्क पड़ता है, इस पे भी फर्क पड़ता है। लेकिन अगर आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट मतलब फ्यूचर में, तो इस पे फर्क नहीं पड़ेगा, इस पे फर्क पड़ेगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा तो डिस्कशन कर नहीं सकता, क्या इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है? यस, सिर्फ रिवीजन चल रहा है। तो बोले कुछ पोजीशन है, बैलेंस है नोस्ट्रो अकाउंट में, क्रेडिट बैलेंस है, तो ठीक है भाई, कैश बैलेंस है nostro account. Opening position overbought है, ओवरबॉट मतलब आपका लॉन्ग, लॉन्ग पोजीशन है 50,000, ये पोजीशन स्टेटमेंट बनता है, और एक कौन सा बनता है, कैश बैलेंस। अब सुना, परचेस किया बिल 80,000, बिल मतलब सर तो इसका मतलब परचेस मतलब लॉन्ग पोजीशन, क्या कैश बैलेंस में फर्क पड़ेगा? नहीं, ठीक। सोल्ड किया फॉरवर्ड, फॉरवर्ड मार्केट में मतलब शॉर्ट पोजीशन, क्या कैश बैलेंस में फर्क पड़ेगा? नहीं। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में कैश बैलेंस में कैसे फर्क? फॉरवर्ड परचेस कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल किया, परचेस का मतलब लॉन्ग पोजीशन रहा होगा पर कैंसिल हो गया तो शॉर्ट पोजीशन। तीसरा, हाँ, रेमिटेड बाय टीटी मतलब सोल्ड किया, पहुँचाया, भेजा, तो 75,000 आपका शॉर्ट पोजीशन हो जाएगा और यहाँ आपका डेबिट हो जाएगा क्योंकि आपके अकाउंट से कम हो गया वो। <clears throat> ठीक है sir. Draft on Zurich cancelled 30,000, sir ये क्या चीज़ है?
मैं बैंक, मेरे पास कोई पर्सन आया होगा कि ड्राफ्ट इश्यू करवा दूं सामने वाले को, मैंने ड्राफ्ट लिख कर भेज दिया, ड्राफ्ट दे दिया सामने वाले को। इट मीन्स सर आपने क्या किया, शॉर्ट पोजीशन था पर उसको आपने क्या कर दिया, कैंसिल कर दिया, तो वापस क्या हो जाएगा आपका, लॉन्ग पोजीशन हो जाएगा। अगर देखा जाए तो नोस्ट्रो अकाउंट में मेरा अभी पच्चीस हज़ार बैलेंस है क्रेडिट, और यहाँ मेरा ओवर सोल्ड पोजीशन आ गया, मतलब शॉर्ट पोजीशन कितना आ गया, पाँच हज़ार। अब बोले क्या स्टेप लिया जाए कि क्रेडिट बैलेंस आपको तीस हज़ार मेंटेन करना है और आपका कितना है पच्चीस, तो पाँच हज़ार खरीदना पड़ेगा बाय। अगर मैं पाँच हज़ार खरीदता हूँ तो मेरा ये वाला बैलेंस है ये जीरो हो जाएगा, सोल्ड है, शॉर्ट पोजीशन है, और खरीदता हूँ तो लॉन्ग हो जाएगा पाँच हज़ार से, तो ये जीरो हो जाएगा। और फिर इसको मुझे कितना मेंटेन करना है, दस हज़ार, तो मुझे फॉरवर्ड बाई करना पड़ेगा, क्योंकि फॉरवर्ड बाई करने से इस पर असर तो पड़ेगा पर इस पर असर नहीं पड़ेगा, वही मैंने लिखा। In order to maintain credit balance in nostro account SF thirty thousand, we have to buy SF five thousand at spot, spot buy करेंगे, but due to this transaction position is zero, we have to maintain overbought position SF ten thousand, hence we buy forward SF ten thousand. खत्म। अब कुछ स्पेशल क्वेश्चन है जो मुझको करवाना है, जितना हो सकता है मैं करवा देता हूँ, कुछ अच्छे क्वेश्चन है। ये वाला क्वेश्चन जैसे सत्ताईस दिसंबर 2001 को कस्टमर ने रिक्वेस्ट किया कि रेमिट करे डीजी दो लाख पचास हज़ार टू हॉलैंड, दो लाख पचास हज़ार चाहिए, क्या चाहिए, डीजी। ठीक है, कहानी है, स्ट्राइक हो गई और जो डिलीवरी जो 27 दिसंबर को मिलना चाहिए था वो 3 जनवरी को मिलेगा, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं। और कहाँ के रहने वाले कुछ दिया नहीं, तो मैं मान के चल रहा हूँ इंडिया के, तो मुझे रुपीस पर डीजी का रेट निकालना है, रुपीस पर डीजी का रेट निकालना है, रुपीस पर डीजी का रेट निकालना है। अगर यहाँ डीजी महंगा हुआ तो मुझे लॉस हो गया, अगर डीजी सस्ता मिल गया डिले की वजह से तो मुझे गेन हो गया, बस रुपीस पर डीजी। और तीन रेट दिए हैं तो हम तो एक्सपर्ट हैं, मुझे क्रॉस रेट से काम करना पड़ेगा। कैसे, ऊपर रुपीस होना चाहिए याद रखना, तो रुपीस पर डॉलर, डॉलर से डॉलर कटेगा, डॉलर पर पाउंड, पाउंड से डीजी। बस याद रखना कि यहाँ बिडना गलती से उसने इधर दे दिया है, ठीक है। क्या काम हो सकता है, ये रेट मैंने अच्छे से लिख के रखा है, इस तरह से डॉलर पर रुपये लिख दिया था, तो अब इसी को देखकर कर लो। पहला क्या चाहिए, रुपीस पर डॉलर, डॉलर मतलब वन से डिवाइड करना पड़ेगा, ओके सर।
अच्छा मैंने एक ही रेट निकाला, इसका मतलब अब आपको सोचना पड़ेगा। मैंने बिड आस्क नहीं निकाला, मैंने एक ही रेट निकाल लिया। तो चलो सोचते हैं हमारे पास कौन सी, हमें रुपया देकर क्या खरीदना पड़ेगा, डीजी। तो सोचते क्या क्या रेट आएगा। सबसे पहले रुपया से क्या खरीदोगे, डॉलर। बैंक रुपया का रेट दिया, बैंक रुपया खरीदेगा, ये वाला रेट यहाँ पहुँच गए। बैंक क्या करेगा, बैंक पाउंड बेचेगा, ये वाला रेट। फिर बैंक पाउंड खरीदेगा, ये वाला रेट। दैट्स इट। इसलिए फाइनल कर लेते हैं, एक ये कर लिया, एक ये कर लिया और एक ये कर लिया, आंसर आ गया 14.07। और 14.07 में मार्जिन ऐड करोगे तो 14.09। अगर मैं 27 दिसंबर को डीजी खरीदा, क्रॉस रेट है और कुछ नहीं है तो इतने का पड़ता, पर 3 जनवरी को खरीद रहा हूं तो मुझे 14.23 का पड़ा, तो क्या महँगा पड़ा? यस, कितना? पैंतीस हजार रुपये मुझे ज्यादा लग गए। सर ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन एक्चुअल में क्रॉस रेट का। आगे चल, ये क्वेश्चन भी देख लेते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, Alert Limited planning to import currency of borrowing, कहाँ से उधार लिया जाए, एक्चुअली उसका क्वेश्चन है। तो भाई क्या करना है, मल्टीपर्पज मशीन खरीदना जापान से, कितने का, 3400 लैक्स येन का। लोन मिल सकता है कितने के हिसाब से, 18% के हिसाब से क्वार्टरली रेस्ट। ठीक है, आप कहाँ से, इंडिया से लोन ले सकते हो 18% पर एनम के हिसाब से, क्वार्टरली कंपाउंडेड है। हालाँकि आप टोक्यो ब्रांच से भी ले सकते हो, कितने परसेंट, 2% के हिसाब से मिल सकता है। क्वेश्चन किया हुआ है बहुत अच्छे से हमारा। एक्शन रेट देख रहा है, स्पॉट रेट है और ये फॉरवर्ड रेट है। कमीशन 2% 12 मंथ, ये कमीशन किस पे मिलेगा, जो मैं टोक्यो ब्रांच से पैसा उधार लूँगा तो भाई कैसे लूँगा, कोई ना कोई तो मेरी हेल्प करेगा, इंडियन बैंक करेगी, तो उसको 2% कमीशन देना पड़ेगा। बताइए हमें फॉरेन ब्रांच का एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं। सबसे पहले इंडिया वालों से उधार ले, 3400 लाख के पेमेंट करना है, रेट क्या है, 100 रुपये बराबर 340 येन, तो हमने क्या 1000 लाख हमको उधार लेना पड़ेगा, कहाँ से, इंडिया से, कितने परसेंट के हिसाब से, 18। सवाल बस यही है, इंडिया से उधार ले कि जापान से उधार ले। 18% के हिसाब से ले लिया तो 1000 क्वार्टरली कंपाउंडेड है, क्वार्टरली तो 18% का 3 महीने का रेट निकाला और उसका पावर 2 कर दिया तो ये आ गया, ये 6 महीने बाद पेमेंट होगा क्वार्टरली कंपाउंडेड। अल्टरनेटिव क्या है, अल्टरनेटिव है टोक्यो ब्रांच से उधार लीजिए। टोक्यो ब्रांच से कितने परसेंट पे मिल जाएगा, 2% पे, लेकिन साथ में मुझे कमीशन भी देना पड़ेगा। ठीक है, तो चलो 3400 लाख येन 2% के हिसाब से, तो टोक्यो ब्रांच को 2% मतलब 6 महीने का 1%, three four three four lakhs yen payable है। कब पेबल है, आज के 6 महीने बाद, 6 महीने बाद, तो इसको फॉरवर्ड रेट से आपने डिवाइड करके आंसर निकाल लिया। पर कमीशन भी तो, कमीशन कब पे होगा? कमीशन आज कितना, 1000 लाख का कितना परसेंट, एक परसेंट, तो सौ, एक हजार लाख इंटू एक परसेंट दस लाख। पर आपको फ्यूचर वैल्यू लेना पड़ेगा, कंपैरिजन होना चाहिए ना यार, दोनों छह महीने का। तो कमीशन में भी मैंने अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जोड़ लिया, कहाँ का, इंडिया वाला अठारह परसेंट वाला, ठीक। तो ये आ गया। तो बताइए कौन सा वाला, ये क्वेश्चन का भी डिटेल में अच्छे से, अभी इस क्वेश्चन में आपको आधा घंटा लगाना है, तो आधा घंटा का डला हुआ मेरा लेक्चर, इसी क्वेश्चन पे आधा घंटा लग गया है, ठीक, समझ। कौन सा ज़्यादा अच्छा है सर? जहां हमारा कम है तो हमारे लिए अच्छा है, ठीक। आगे चलिए सर, यस, ये वाला यार इकोनॉमिक एक्सपोजर, ट्रांजैक्शन एक्सपोजर वाला क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। हम्म, चलते हैं। लिखा Messrs Omega Electronics export AC to German, ठीक है, एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो आएगा कितने में एक्सपोर्ट कर रहे हैं, बोले चौबीस सौ यूनिट्स पाँच सौ रुपए के हिसाब से, चौबीस सौ इंटू पाँच सौ मतलब यूरो बारह लाख आने वाला है छह महीने बाद। पर आप इंपोर्ट भी करते हो आठ सौ रुपये पर यूनिट के हिसाब से, ठीक है। इंपोर्ट होता है तो मतलब हमको पेबल है चौबीस सौ इंटू आठ सौ इतना डॉलर उन्नीस लाख बीस हजार। फिक्स एंड वेरिएबल कॉस्ट है एक हज़ार और पंद्रह सौ। Cash flow foreign currency due in six month, the current exchange spot rate दे रखा rupees per euro rupees per dollar, ठीक है। सिक्स मंथ फॉरवर्ड रेट दे रखा, फॉरवर्ड रेट मान के चल रहा हूँ। You are required to calculate loss और gain due to transaction exposure. Transaction exposure receivable है तो उसमें एक्सचेंज रेट के चेंज होने से जो लॉस होगा this is transaction exposure. Payable है तो रेट बढ़ने से जो लॉस है वो दिस ट्रांजैक्शन एक्सपोजर। अब मुझे बताओ क्या यूरो आने वाला है? यस, यूरो आने वाला है। तो जो आने वाला उसको हम बेचते sixty fifty one point five zero. अभी कितने के हिसाब से? फिफ्टी टू के हिसाब से भी क्या हमारा फायदा हो गया है? यस, पचास पैसे का इंटू बारह लाख तो छः लाख रुपए का फायदा। जो जाने वाला है उसको मैं seventy two point two twenty seven point two five के हिसाब से बेच खरीदता, लेकिन अब खरीदना पड़ेगा twenty seven point seven five के हिसाब से, तो मेरा लॉस है। तो अल्टीमेटली मेरा लॉस कितने का है? तीन लाख साठ हजार। क्यों? ड्यू टू ट्रांजैक्शन एक्सपोजर। ये शॉर्टकट है, आप ऐसे भी कर सकते हो, आप ऐसे भी कर सकते हो। पहले इस रेट से पूरा कैलकुलेशन कर लीजिए, फिर इस रेट से पूरा कैलकुलेशन कर लीजिए और दोनों के प्रॉफिट में कंपैरिजन कर लीजिए। सर इसका मतलब सेल्स टाइम पास कर लो, मटेरियल का कॉस्ट, वेरिएबल ओवरहेड, फिक्स ओवरहेड, फिर सेल्स, मटेरियल कॉस्ट। अब पहले ये रेट कौन सा वाला उठाया था, यहाँ वाला उठाया था। अब ये वाला रेट कहाँ से उठाया, यहाँ से उठाया। पर कुछ कुछ है नहीं, पहले इतना प्रॉफिट होता था, अब इतना प्रॉफिट हो रहा, तो लॉस कितने का हो रहा, तीन लाख साठ हजार। कुछ था ही नहीं क्वेश्चन में। तो ये था आपका कैलकुलेट लॉस और gain due to transaction exposure. दूसरा क्या बोल रहा है, देखा, based on the following additional information calculate the loss gain due to transaction and operating exposure. If बोले जो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं इनवॉइसिंग वो रुपीस में हो रहा पच्चीस हजार रुपए के हिसाब से, और जो बोले रेट है करंट एक्सचेंज ये, ये वाले ना लेकर आप ये वाले ले लेना बोला है, ठीक। प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड दिया है 1.5, payment and receipt are to be settle at देना। इट मीन्स जो रेट ये है उसकी जगह अब रेट ये हो जाएंगे। बोले बस मतलब ये वाले रेट को इग्नोर करके ये वाले रेट लेने के लिए बोला है। बेचना कितने में है, पच्चीस हजार। सेल करते समय पच्चीस हजार में ही बिकेगा। तो बताओ ट्रांजैक्शन एक्सपोजर की वजह से और इकोनॉमिक एक्सपोजर की वजह से क्या है। अब सुनना ध्यान से, सबसे पहले मुझे ये देखना पड़ेगा कि पच्चीस हजार रुपए में मैं बेच रहा हूं। अगर मैं पच्चीस हजार रुपये में बेच रहा हूं तो पहले रेट था 51.75 पे, जो कस्टमर है मेरा उसको 51.75 के हिसाब से यूरो देना पड़ रहा था, और अब 52 से अब किसके हिसाब से यूरो देना पड़ेगा, रेट क्या पड़ेगा उसको पर यूनिट ये देखना पड़ेगा बस। अच्छा ये शॉर्टकट मारा है, हाँ बेटे ये लिखा हुआ है किसके हिसाब से, पच्चीस हजार रुपये के हिसाब से पेमेंट कर रहा है। अब सुनना मेरी बात को ठीक से, पहले क्या क्या पूछा है, ट्रांजैक्शन एक्सपोजर और इकोनॉमिक। पहले ट्रांजैक्शन एक्सपोजर की मैं बात कर रहा हूँ फर्स्ट। तो भाई एक ट्रांजैक्शन का मतलब रिसीवेबल है, उसमें तो कोई फ्लक्चुएशन होना नहीं है क्योंकि इनवॉइसिंग किसमें हो रहा है, रुपीस में, जो पेबल है उसी में फ्लक्चुएशन है। पहले कितना था, पहले सर था 27.15, अब इसकी जगह क्या है 27.75, यही फ्लक्चुएशन है। तो loss on dollar payable, this is transaction exposure. सवाल या फिर आप कैसे कर सकते हो, या तो ऐसे कर सकते हो, पर मेरे ख्याल से ये यार इतनी जरूरत ही नहीं है, सीधा सीधा दिख रहा है ट्रांजैक्शन एक्सपोजर। अब बात किसकी हो रही है, इकोनॉमिक एक्सपोजर, बस वही मुझे आपको समझाना है। सुनो ध्यान से, इनवॉइसिंग इन रुपीज, रुपीज में हो रहा है, तो जो जर्मनी कस्टमर है, हमको तो कोई ट्रांजैक्शन एक्सपोजर है नहीं, जो जर्मनी कस्टमर है उसको पहले पड़ता 51.75 के हिसाब से, यहाँ 51.75 के हिसाब से। पर अब कितने के हिसाब से पड़ेगा? 52 के 6 माह बाद। तो उस हिसाब से देखा जाए बेटे, देखो तो जो मुझे 40, जो सामने वाले को 48, 483 के हिसाब से प्रोडक्ट मिल रहा था ना, अब उसको 480, उसको तो फायदा हो गया। कितने परसेंटेज का फायदा हो गया? 0.48%। और प्राइस इलास्टिसिटी 1.5 है तो 0.72%। इसका मतलब क्या प्राइस कम हुआ? यस। तो क्या डिमांड बढ़ा? यस। प्राइस कितने से कम हुआ? 0.48 से। तो डिमांड कितने से बढ़ गया? 0.72। इट मीन्स अब यूनिट्स जो बिक रही थी वो कितना बिक रहा था? 4000। जो यूनिट्स बिक रही थी 2400, अब 2417 यूनिट्स बेची जाएगी। और 2417 यूनिट्स बेचेंगे तो एक्स्ट्रा कितना यूनिट्स बिका हमारा? 17। क्यों 17 यूनिट्स बिका? इकोनॉमिक एक्सपोजर की वजह से डिमांड बढ़ गया। और 17 यूनिट से हमें फायदा कितना का हुआ? बाईस हजार एक सौ रुपए का फायदा हुआ। That's it. This is gain due to economic exposure. और ये क्या आया था? Loss due to transaction exposure. बस इतना ही आपको बताना था इस क्वेश्चन। यही है लॉस ड्यू टू ट्रांजैक्शन ग्यारह लाख बावन हजार, gain due to operating expense बाईस हजार एक सौ। खत्म। अच्छा क्वेश्चन था। ये है आपका करेंसी स्वैप। मैंने टॉपिक वाइज नहीं लिखा है करेंसी स्वैप, करेंसी स्वैप का नहीं, ये इंटरनेशनल कैश मैनेजमेंट। इसमें होता क्या है, एक ही कंपनी उसके अलग-अलग देशों में सब्सिडरी होती होगी। जैसे कोई इंडियन बेस्ड कंपनी है, उसकी सब्सिडरी यूएस में, किसी के पास सरप्लस फंड है और किसी के पास डेफिशिएंसी है। तो एक तरीका यह, यह है कि हम सब मिला ले, जिसके पास डेफिशिएंसी है उसकी डेफिशिएंसी खत्म हो जाएगी और बचा हुआ वो चाहो तो इन्वेस्ट कर दे। दूसरा तरीका है कि सब अपना अपना काम करो, डिसेंट्रलाइज। आपके जिनके पास सरप्लस है वो इन्वेस्ट करो, जिनके पास डेफिशिएंसी है वो बोरो करो, लास्ट में हम मिलाकर देखेंगे कितना बचेगा, बस और कुछ नहीं है। तो सबसे पहले मैं डिसेंट्रलाइज सिस्टम की बात करूंगा। देखो रेट दिया हुआ अच्छे से, 30 दिन के लिए है, दो सब्सिडी यूएस यूके में है, एक्सचेंज रेट दिया, स्पॉट रेट दिया, 30 डेज फॉरवर्ड रेट दिया, और ये डिपॉजिट, सॉरी बोरिंग रेट और डिपॉजिट रेट दिया। सुनो, बोरिंग पहले डिपॉजिट बाद में। इंडियन ऑपरेशन, इंडिया वाले को डेफिशिएंसी है बेटे 500 मिलियन चाहिए, ठीक है, पर इन दोनों के पास सरप्लस रखा, इसके पास इतना, इसके पास इतना। Calculate cash balance at the end of 30 days period in rupees, in rupees लिखा है, for each company under each of the following scenario, ignoring transaction cost and taxes. देखते हैं हर एक कंपनी इन्वेस्ट करेगी on cash balance और डेफिशिएंट लोकल करेंसी इंडिपेंडेंटली। देख लेते हैं यूएस भाई साहब आपके पास है 12.5 मिलियन डॉलर्स, आप अगर इन्वेस्ट करोगे तो आप 1.5 परसेंट के हिसाब से करोगे 30 दिन के लिए, तो आपको इंटरेस्ट मिलेगा इतना, दोनों मिलाकर हो गया इतना। और उसके बाद क्योंकि रुपीज़ में निकालना तो डिवाइड किससे करोगे, फिर से रुपीज़ का रेट दिया, बैंक डॉलर खरीदेगा, मतलब बैंक रुपया, अच्छा इसमें तो है ही नहीं, बिडास का चक्कर है कि हाँ बिडास का ना, बैंक क्या करेगा, बैंक रुपया बेचेगा, बेचेगा तो कितना आएगा, डॉलर पर रुपीस, नहीं दिया ही नहीं, बिडास्क नहीं दिया, एक ही रेट है, ये पाउंड का रेट ही रहा तो zero point zero two seven, बात ही खत्म हो गई फिर तो। ठीक है, ऐसे ही यूके छः मिलियन है तो चलो यूके वाले तुम भी इन्वेस्ट करोगे थ्री पॉइंट सेवन परसेंट के हिसाब से तीस दिन के लिए, तो इतना आ गया है। और फिर आपका तो रेट दिया है छः महीने वाला, ये आ गया है। इंडिया वाले भाई साहब आपके पास तो पैसा है ही नहीं, तो आप उधार लीजिए सिक्स पॉइंट फोर परसेंट के हिसाब से तीस दिन के लिए, तो इतना इंटरेस्ट, तो टोटल इतना, तो नेट कैश बैलेंस आपके पास इतना बचेगा। अगर आप अपने अपने ले अपने अपने देशों में इन्वेस्ट करते हो या फिर बोरिंग करते हो। दूसरा आप पुल कर लीजिए, अभी के अभी पुल कीजिए। किसके पास डेफिशिएंसी चल रही है, इंडिया ना, चलो आने दो पैसा। तो बारह हज़ार पाँच सौ मिलियन, यहाँ बारह हज़ार पाँच सौ डॉलर है और डिवाइड किससे को, स्पॉट रेट जीरो डॉलर है ना, तो zero point zero two one five इतना रुपया मिल गया इंडिया में, इतना यहाँ से मिला, कहाँ से, यूके से, इसे डिवाइड कर लिया, और ये तो था, तो हमारे पास इतना बच गया। पाँच लाख की डेफिशिएंसी पूरी होने के बाद भी आज हमारे पास इतना पैसा बचा, इसको इन्वेस्ट कर दिया 6.2 परसेंट के हिसाब से तीस दिन के लिए, तो हमारे पास इतना पैसा। तो बताओ क्या ज़्यादा अच्छा है सर, क्या ज़्यादा अच्छा है, pull cash immediately is better, that's it. तो ये क्वेश्चन था सर। ठीक है, अगले क्वेश्चन चले। यस, इसको बोला जाता है करेंसी ऑफ इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है, चलो देखते हैं। वाह बेटे आधा क्वेश्चन नहीं है इसमें, ये क्वेश्चन डाला हुआ है। क्वेश्चन ये यहाँ से पढ़ लेता हूँ। कोई लंदन है, लंदन में क्या चलता है, पाउंड। तो कोई लंदन में कोई कंपनी जिनके पास पाउंड सरप्लस नहीं है, डॉलर सरप्लस में है, पाँच लाख तीन महीने के लिए सरप्लस है, ठीक है। और कॉस्ट कितना, चार परसेंट। हो सकता है कोई बैंक वैंक से किसी का पड़ा होगा, चार परसेंट देना पड़ा होगा ब्याज, रखा बोले डॉलर पाँच लाख रुपए, ठीक है। बोले आप इसको इन्वेस्ट कर सकते हो कहाँ, या तो लंदन में इन्वेस्ट कर सकते हो, या तो न्यूयॉर्क में इन्वेस्ट कर सकते हो, और कहाँ, या तो एफएफ में इन्वेस्ट कर सकते हो। ऐसा कुछ यहाँ क्वेश्चन आप पढ़ लोगे। सर हमारे पास क्या है, डॉलर, उसका कॉस्ट कितना है, चार परसेंट।
अब सर उसको इन्वेस्ट करना है, तो सर सबसे पहले अगर मैं लंदन में इन्वेस्ट करूं तो वहां तो पाउंड चलता है, तो ठीक है ना, डॉलर से पाउंड में कन्वर्ट करो। तो ये दिया है डॉलर से पाउंड में, तो रेट किसका दिया, रेट दिया पाउंड का, तो बैंक पाउंड बेचेगा, यही मतलब है, मतलब 1.5390, तो 5 लाख डिवाइडेड बाय 1.5390, तो ये आ गया डॉलर आपके पास, पाउंड आ गया three two four eight eight six point two eight या टू नाइन, इतना पाउंड मिल गया। इसको चलो इन्वेस्ट करते पाउंड में लंदन में पाँच परसेंट के हिसाब से, तो तीन महीने का देख लेना, तो इतना पाउंड मिला, ठीक। अब चूंकि आप लंदन में हो तो पूरा का पूरा आंसर जो है वो पाउंड में निकालना पड़ेगा आपको, ठीक है। अब हमको डॉलर वापस करना पड़ेगा, डॉलर कितना वापस करना पड़ेगा, पाँच लाख था, चार परसेंट पर एनम कॉस्ट है, तो तीन महीने का एक परसेंट, पाँच लाख पाँच हज़ार हमको वापस करना पड़ेगा। तो पाँच लाख पाँच हज़ार हमें क्या खरीदना पड़ेगा, डॉलर खरीदना पड़ेगा। किस रेट पे, तीन महीने बाद बैंक पाउंड खरीदेगा, मतलब ये वाला five three eight zero, five three ये आ गया, eight, five three eight zero नहीं है तो स्वैप पॉइंट्स है, तो ये ऐड हो गया तो one point five three four three. तो सुनना ध्यान से, हमने डॉलर पाँच लाख को कन्वर्ट करके क्या किया, पाउंड में कन्वर्ट किया, उसको इन्वेस्ट कर दिया, और इसमें से हमें खर्च करने पड़ेंगे कुछ डॉलर क्योंकि हमको वापस करना पड़ेगा, कुछ पाउंड्स क्योंकि हमको वापस करना, पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर्स, तो पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर खरीदेंगे, इस रेट पे खरीदेंगे, ठीक है। तो हमें इतने खर्च आ जाएगा, इसमें से इतना खर्च हो गया तो हमारे पास इतना डॉलर तो बच ही गया। दूसरा, इसकी अपेक्षा आप इन्वेस्ट किस में कर दीजिए, न्यूयॉर्क में इन्वेस्ट करो ना यार, कहाँ आठ परसेंट, तो ठीक है, फिर तो चार परसेंट की कमाई हो गई सीधे सीधे, चार परसेंट मतलब पाँच हज़ार डॉलर की कमाई हुई सीधी सीधी, चार परसेंट निकाल लो तो तीन महीने का, तो आपको समझ में आ गया। अब पाँच हज़ार डॉलर जो बचा हमारे पास, क्योंकि हमें आंसर किस में निकालना, पाउंड में, पाँच हज़ार डॉलर हम बेचेंगे, बैंक पाउंड, बैंक हमसे डॉलर खरीदेगा, पाउंड बेचेगा, और बेचने का रेट क्या है one point five four seven five. ये कैसे निकलेगा, ऐसे निकलेगा one point five three nine zero plus point double zero eight five, ठीक। हाँ ये तो लिखा हुआ है। अगर आप न्यूयॉर्क में, अब बात करते एफ एफ, अब एफ एफ में डॉलर है तो डॉलर और एफ एफ का रेट नहीं दिया, डॉलर से पहले पाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, पाउंड से फिर एफ एफ में कन्वर्ट करना पड़ेगा।
तो सबसे पहले डॉलर से पाउंड में, डॉलर से पाउंड में कन्वर्ट किया पाँच lakh divided by one point five three nine zero, ये वाला रेट है। तो इतना आ गया मेरे पास पाउंड। अब पाउंड से हमें पाउंड, तो बैंक यहाँ वाला रेट है, बैंक पाउंड क्या करेगा, बैंक पाउंड खरीदेगा, तो ये आ गया एट टू सिक्स जीरो, तो इतना यूरो आ गया, सॉरी एफ एफ नहीं यूरो। अब इस यूरो को इन्वेस्ट कर दोगे इस रेट पे तीन परसेंट पे, इतना यूरो आ गया। अब इतना यूरो आपको लगाना, खर्च करना पड़ेगा, इतना यूरो, तो इतना यूरो आपको खर्च करना है, बदले में क्या कर, पहले क्या खरीदना पड़ेगा, पाउंड खरीदना पड़ेगा, यूरो। तो चलो पाउंड खरीद लेते हैं, one point eight two nine zero, bank pound बेचेगा, minus zero point zero one four zero, क्योंकि स्वैप पॉइंट डिसेंडिंग ऑर्डर में है, तो बैंक इतना पाउंड आपको मिलेगा, क्योंकि पाउंड में आंसर देना है, उसमें से इतना पाउंड पेमेंट करना पड़ेगा, ये तो यही वाला है, ये वाला पाउंड पेमेंट करना पड़ेगा, डॉलर का पेमेंट, डॉलर खरीदने के लिए इतना पाउंड खर्च हो जाएगा, तो अल्टीमेटली मेरे पास इतना बचेगा। ठीक है, याद आ रहा है, ये क्वेश्चन भी यूट्यूब में डला है, खास बात ये है। किसमें ज़्यादा फायदा है, वन सिक्स सिक्स टू एक आया, थ्री टू थ्री, मेरे ख्याल से इसमें ज़्यादा फायदा दिख रहा है आपको। ठीक है, ओके सर, अगले क्वेश्चन पे चले क्या? यस, ये वाला क्वेश्चन, वैसे ये क्वेश्चन इतना छोटा सा है, बच्चा क्वेश्चन आएगा नहीं, फिर भी देख लेते हैं। एक ये मैं एग्जांपल यहीं के यहीं समझाया था बेटे, मान लो आज रेट है साठ और मुझे ऐसा लग रहा है कि एक साल बाद या जो भी हो रेट जो है वो दो परसेंट से बढ़ जाएगा, साठ प्लस दो परसेंट मतलब से कितना हो गया sixty one point two zero. और मैं ना यूएस में इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, कितना, पाँच सौ डॉलर, ठीक, पाँच सौ डॉलर इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, तो पाँच सौ डॉलर इंटू साठ, आज मेरा तीस हज़ार रुपये खर्च हो जाएगा, लेकिन पाँच सौ और इंटरेस्ट कितना मिलेगा, आठ परसेंट, आठ परसेंट, पाँच सौ प्लस आठ परसेंट, पाँच सौ चालीस डॉलर मिलेगा। और कन्वर्ट मुझे ऐसा लग रहा है कि रेट इतना हो जाएगा सिक्सटीन, मतलब क्या हो रहा, मैं कह रहा हूँ आठ परसेंट की वो कमाई हो रही है और दो परसेंट रेट भी बढ़ जाएगा, आठ परसेंट की ये कमाई और दो परसेंट रेट भी बढ़ेगा। तो अगर इस हिसाब से देखो तो मुझे टोटल कितने की हो रही है, ten point one six percent की कमाई हो रही है। इसको आप कैसे निकाल सकते थे, eight percent one point zero two plus two, बस ये समझाने के लिए किया था। बाकी तो यह है क्वेश्चन, पाँच हज़ार, पाँच हज़ार दो सौ पचास और तीन सौ पचास, पाँच हज़ार डॉलर, पाँच हज़ार दो सौ पचास, तीन सौ पचास, तो पाँच हज़ार दो सौ पचास माइनस पाँच हज़ार प्लस तीन सौ पचास, ये तो ट्वेल्व परसेंट, ये तो आपको आता है चेंज इन ये कैपिटल में चेंज हो रहा प्लस रेवेन्यू, हाँ, पर बोल रहा अगर डॉलर अप्रिशिएट हो रहा तो रिटर्न जो निकालना, रेट ऑफ रिटर्न निकालना, रेट ऑफ रिटर्न डॉलर में निकालना तो ठीक है, पर रुपीज में निकालना तो फिर कैसे निकलेगा? Twelve, one point zero two plus two, answer आ जाएगा fourteen point two four percent. ये पॉइंट अच्छा है, ये पॉइंट समझ में ना आया ना, इसको सोचो थोड़ा सा, ऑटोमेटिक समझ में। ये एग्जाम्पल है, ये इस क्वेश्चन का कोई हिस्सा नहीं है, एक नेटिंग वाला क्वेश्चन डला हुआ है। इंपोर्ट किया सर जी गुड्स, कितने डॉलर का? सात लाख का। अमाउंट कब पे करना? तीन महीने बाद, तीन महीने बाद पे करना। इसके अलावा आपने एक्सपोर्ट किया चार लाख पचास हजार, ये अमाउंट कब रिसीव होने वाला है? दो महीने में। Receivable amount of forward contract already receive जो होने वाला उसका फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बुक है आपका forty eight point nine zero के हिसाब से। रेट दे रखा है स्पॉट टू मंथ थ्री मंथ, ठीक है। Company want to cover the risk and cover payable by to cover payables in the forward contract. कोई नेटिंग वेटिंग वाला काम नहीं, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करो, ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं। डॉलर पेबल आफ्टर थ्री मंथ सात लाख, तो सात लाख पे करना है तो forty eight point seven zero plus point four five, check करो कितना आ रहा, forty nine point one five के हिसाब से यहाँ पेमेंट हो जाएगा। और जो आने वाला उसके लिए तो बुकिंग है forty eight point nine zero के हिसाब से। और तीन महीने बाद का आपको आउटफ्लो दिखाना, इसलिए दिखाना क्योंकि अगला पॉइंट भी ना तीन महीने बाद का, इसलिए मैंने कहा चलो बारह परसेंट है फंड का कॉस्ट रुपीस का, तो उसमें ए, एक महीने का एक परसेंट। मेरी बात समझने की कोशिश करना, मैं कोशिश ये कर रहा हूँ तीन महीने बाद मुझे पे करना है, और जो आने वाला फंड है दो महीने में आने वाला, तो चलो ना उसमें एक महीने का ब्याज भी कमा लेते, तो एक महीने का ब्याज कमा लिया तो इतना, तो net payable after three month इतना दिखा रहा है। दूसरा अल्टरनेटिव क्या बता रखा कि बोले एक काम करो ना, ये जो है ना forty eight point nine zero इसको कैंसिल करो, और जो दो महीने में आने वाला है उसको एक महीने और बढ़ाओ और नेटिंग कर दो। यही था क्वेश्चन, जो दो महीने में आने वाला उसको एक महीने और बढ़ाते और नेटिंग कर देते हैं। चलो करते हैं, पहले कैंसिल करते हैं। Forty eight point nine zero में बैंक खरीदेगा और फोर्टी नाइन में क्या करेगा, बेच देगा। फोर्टी नाइन कैसे आया, forty eight point seven zero plus point three, तो दस रुपए का बैंक को गेन हो गया चार लाख, तो पैंतालीस हजार रुपए बैंक हमसे वसूल करेगा। कब करेगा? आज। कैंसिलेशन कब करेंगे हम लोग? आज करेंगे कि दो महीने बाद? दो महीने बाद कर लेते हैं, दो महीने बाद कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ, यहाँ थोड़ा सा देखिए, यहाँ कैंसिलेशन दो महीने बाद नहीं हो रहा, कैंसिलेशन आज कर रहे हैं, इसलिए तो मैंने दो महीने बाद कर रहे, कैंसिलेशन आज, तो पैंतालीस हजार रुपये कब देना पड़ेगा? आज। तो उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट सीधा तीन महीने बाद। तो मैंने कहा यार पैंतालीस हज़ार रुपये आज खर्च हो गया बेवजह, और उसका क्योंकि मुझे सीधा तीन महीने का कैश फ्लो देखना है, तो यहाँ आ जाएगा four six three five zero. ये क्या आया? ये आएगा cancellation charges with interest.
अब क्या करना है, अब रिसीवेबल को मैंने लैक कर दिया एक माह बाद, तो सात लाख माइनस चार लाख इतना दो लाख पचास हज़ार टोटल मुझे पेमेंट करना पड़ेगा। दो लाख पचास हज़ार कितने, कितने के हिसाब से, forty nine point nine five के हिसाब से, तो इतना पेबल है। कैंसिलेशन चार्ज इतना देना पड़ेगा, तो टोटल ही आ जाएगा। That's it. ऐसे ही डाल दिया था ये क्वेश्चन, प्रैक्टिस मैनुअल का है भाई, जल-, गलती मत करना। ये भी क्वेश्चन अच्छा है और इस साल के आरटीपी में भी था ये क्वेश्चन। तो क्या हो रहा साहब, कोई ए के सी लिमिटेड है और एक्सपोर्ट कर रहा है यूएस को, जापान में और यूरोप में एक्सपोर्ट हो रहा है, तो आने वाला है कितना, कितना आने वाला है जरा देख लो। इधर से येन आने वाला है, इधर से डॉलर आने वाला है, इधर से यूरो आने वाला है, ठीक है। कुछ वेरिएबल कॉस्ट दिया है, एक्सपोर्ट सेलिंग प्राइस दिया है। अब अगर एक्सपोर्ट, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट दिया है तो हमको पर यूनिट दिया है, तो हमें यूनिट तो निकालना पड़ेगा, तो यूनिट निकाल लेते हैं 650 के हिसाब से। यहाँ रिसिप्ट टोटल में दे रखा है तो यूनिट निकल जाएगा। यहाँ 12,000 यूनिट्स, यहाँ 10,000, यहाँ 8,000, तो इसके हिसाब से फिर मैंने वेरिएबल कॉस्ट निकाल लिया, बारह हज़ार इंटू टू ट्वेंटी फाइव, दस हज़ार थ्री नाइन्टी फाइव, आठ हज़ार इंटू पाँच सौ दस, यहाँ तक ठीक है। अब अगर हम हेजिंग कर लेते, अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते तो देखते, अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते तो फॉरवर्ड रेट दिया है ये वाला रेट, क्योंकि कब आने वाला, 3 महीने बाद, तो रुपीस के रेट दिया तो आने वाला है बैंक रुपीस बेचेगा, बेचेगा तो ये वाला फाइनल डिवाइड होगा, कोई शक की बात नहीं, 2.4, तो इतना मिलेगा, ठीक। दिस ये क्या है सेल्स, और ये क्या है वेरिएबल कॉस्ट, और डिवाइडेड बाय सेल्स। सर ये तो जीपी रेशियो निकाल रहा है क्योंकि बोला है उसने कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशियो के हिसाब से आपको बताना है कि हेज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशियो निकाला मैंने इस हेजिंग के, अगर हेजिंग नहीं करता तो फिर ये वाला रेट लेना पड़ता। फिर निकालूँगा कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशियो, ये कितना आ रहा है 19.17% और ये कितना आया था 19.56%। तो क्या ज़्यादा अच्छा, hedging is better due to higher contribution to sales ratio, क्योंकि कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशियो के लिए पूछा था इसलिए मैंने वो बताया। अगर वो नहीं बोलता ना तो मैं तो कैश फ्लो के बेसिस पे डिसीजन ले लेता। Last question DRILLDIP LTD वाला, ये क्वेश्चन सर करवाओगे क्या? बेटे जरूरत नहीं है, ये तो आप देखकर ही समझ लो। क्यों बोल रहा हूँ ऐसा, क्योंकि अब भी 10 दिन पहले यही, यही क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन मैंने यूट्यूब में अपलोड किया, तो अब मेरी हिम्मत बची नहीं है और सफिशियंट है। अगला वीडियो कब आएगा मैं नहीं जानता, और मैं सीरियसली बता रहा हूँ अगला वीडियो आरटीपी का होगा। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के चांसेस थोड़े से कम हैं, सॉरी, पर मैं मजबूर हूँ अभी थोड़ा सा।
तो एक्चुअली क्या है, मेरा ब्रदर जो है उस कोविड पॉजिटिव है, तो अभी बहुत टेंशन चल रहा है, थोड़ा सा एडमिट वगैरह है, तो प्लीज़ थोड़ा सा कॉपरेट करोगे, मैं आपका फ़ोन वगैरह रिसीव नहीं कर पा रहा हूँ। बड़ी मुश्किल से मैंने ये वीडियो लेक्चर तैयार किया। तो मैं आरटीपी अपलोड कर रहा हूँ। आरटीपी अभी नहीं, कुछ समय बाद, कुछ टाइम दीजिए मुझे, कुछ समय बाद मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट अभी पॉसिबल नहीं हो सकता, तो अगले माह हो टाइम मिलता है तो मैं अपलोड करूँगा पक्का। Thank you, thank you so much. थोड़ा सा जल्दी करवाया, मजबूरी थी इसी वजह से। Thank you.